Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर है हमारा Class 9 Civics का Democratic Rights. काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बहुत मजेदार चैप्टर है। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद में आप लोगों को अपने अधिकारों के बारे में पता चलेगा, अपने राइट्स के बारे में पता चलेगा, और जो बहुत जरूरी भी है। जरूरी किस सेंस में है? कल को आप रोड पर जा रहे हैं, आपके किसी राइट का वॉलेशन हो रहा है और आपको अगर उस चीज की जानकारी है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, अपने राइट्स के रिस्टोरेशन के लिए क्लेम कर सकते हो ना। तो उस सेंस में आपके अधिकार क्या हैं, जब तक आपको पता नहीं रहेगा आप कैसे आवाज उठाओगे। यही समस्या होती है। और जैसे कहते हैं ना कि पढ़ा लिखा आदमी जो रहता है, पढ़ा लिखा इंसान जो रहता है, तो उसे क्या पता रहता है, उसे अपने अधिकार पता रहते हैं। और वहीं पर अगर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है कहाँ पे किसी अनएजुकेटेड का, तो उसके पीछे बेसिक रीजन ये होता है कि जो पढ़ नहीं पाया है उसे अपने राइट्स की जानकारी नहीं होती है। तो इस चैप्टर में हम वही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है उस पर्सपेक्टिव से। अब देखिए, ये बेसिकली एक इंट्रोडक्शन वीडियो है। इस इंट्रोडक्शन वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम ये चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं, क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। जैसे कि हर चैप्टर में हम स्टार्ट करते हैं एक इंट्रोडक्शन वीडियो के साथ में, तो ये वैसे ही एक इंट्रोडक्शन वीडियो है। क्लियर? अब देखिए, अभी तक हमने क्या पढ़ा, मतलब अगर आप ऐसे लेफ्ट और राइट करते हैं हम, ठीक है, तो लेफ्ट और राइट में क्या होता है कि हमने एक साइड तो सारी ये चीजें पढ़ी हैं। क्या हमने डेमोक्रेसी को समझा स्टार्टिंग से? अगर 9th class में आपने Civics पढ़ना स्टार्ट करी है तो स्टार्टिंग से ही आप क्या पढ़ रहे हैं, आपने डेमोक्रेसी को समझा, कॉन्स्टिट्यूशन को समझा, इलेक्शन को समझा, ठीक है, कि कॉन्स्टिट्यूशन होता है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सारी चीजें चलती हैं देश में, फिर इलेक्शन कैसे होते हैं, हमने अलग-अलग चैप्टर्स में पढ़ा, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में पढ़ा था, कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन में कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ा था, फिर हमने इंस्टीट्यूशंस को समझा, वो कैसे काम करती हैं, वो सारा सब कुछ समझा, डेमोक्रेसी में इंस्टीट्यूशंस का क्या रोल होता है। तो एक सेंस में हमने क्या देखा, डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी से जुड़े हुए सारे फैक्ट्स देख लिए। लेकिन अब हम जो देखेंगे इस चैप्टर में वो क्या है, वो सिटीजन्स एंड their rights के बारे में कुछ पढ़ेंगे हम, कि हमने अभी तक डेमोक्रेसी को तो समझा, अब डेमोक्रेसी को जो लोग डेमोक्रेसी बनाते हैं, कौन बनाता है डेमोक्रेसी को? डेमोक्रेसी we the citizens, ठीक है, क्योंकि अधिक डेमोक्रेसी क्या है, डेमोक्रेसी कुछ नहीं है, एक पीपल सेंट्रिक सिस्टम है जो लोगों को गवर्न कर रहा है। तो वहीं पर हम, हम यह भी देखें, यह देखना बहुत जरूरी है कि डेमोक्रेसी में जो लोग डेमोक्रेसी को डेमोक्रेसी बना रहे हैं, जो सिटीजन्स हैं, उनके क्या राइट्स हैं, वो राइट्स डेमोक्रेसी से कैसे रिलेट करते हैं हम। क्लियर है? तो उस पर्सपेक्टिव से हम क्या बोलेंगे, true democracy is what? True democracy is a democratic government respecting the rights of individual. मतलब ट्रू, ट्रू डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एक वही गवर्नमेंट होगी जहां पे क्या हो रहा है, इंडिविजुअल्स के राइट्स की रिस्पेक्ट की जा रही है, इंडिविजुअल्स के राइट्स को क्या दी जा रही है, वैल्यू दी जा रही है। तो I hope आपको ये चीजें क्लियर हो गई कि एक साइड अगर आप ये सारी चीजें ले जाएं और दूसरे साइड आपके राइट्स हैं, तो दोनों के बीच में आपस में क्या होना चाहिए, तालमेल होना चाहिए, ठीक है। गवर्नमेंट जो है, डेमोक्रेसी जो भी है, it should respect the rights of individuals. Clear? तो ये सारा सब कुछ हम इस चैप्टर में, मतलब इस चैप्टर का बेसिक क्रक्स जो है वो यही है। इस चैप्टर में हम इस बात को ध्यान रखिएगा, इंट्रोडक्शन वीडियो को हल्के में नहीं लेना आपको, बहुत भारी वीडियो होता है ये, ठीक है, बहुत भारी इस सेंस में कि आपको जो भी इसमें बताया जा रहा है, ये एक बैकग्राउंड बन गया। इस बैकग्राउंड को ध्यान में रखते हुए पूरे चैप्टर को पढ़ना है, समझना है। क्लियर? अब क्या क्या पढ़ने वाले हैं, what we are going to study in this chapter, ठीक है। तो इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे हम। इस चैप्टर में हम केस स्टडीज के बारे में पढ़ेंगे। कौन सी केस स्टडीज, ठीक है, केस स्टडीज अलग अलग कंट्रीज की समझेंगे और देखेंगे कि वहां पे किस तरह से वो कहीं ना कहीं Democratic Rights जो है हमारे उनसे रिलेट होती है। तो केस स्टडीज कहाँ कहाँ की, case studies of Guantanamo Bay. Guantanamo Bay कहाँ है ये भी बताऊंगा मैं, क्या हुआ था, कैसे हुआ था, वो सारी चीजें भी बताऊंगा, ठीक है। तो ग्वांटानामो बे की केस स्टडी पढ़ेंगे हम, सऊदी अरेबिया की केस स्टडी पढ़ेंगे और कोसोवो की एक केस स्टडी पढ़ेंगे। तो ये तीन जगह है, मतलब ये तीन अलग अलग प्लेसेस हैं। इन तीनों प्लेसेस की केस स्टडी से समझेंगे कि कैसे Democratic Rights जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एक डेमोक्रेटिक कंट्री में। क्लियर? फिर और क्या पढ़ने वाले हैं, फिर हम राइट्स के बारे में पढ़ेंगे कि what are rights, rights क्या होते हैं, अधिकार क्या होता है, ठीक है। फिर meaning and need of rights, तो मीनिंग भी समझेंगे राइट्स का कि राइट्स का रियल सेंस में क्या मीनिंग होता है और जरूरत क्यों होती है अधिकार की। अच्छा, ये मुझे, मैं आपसे अभी जैसे पूछता हूं कि आपको अधिकार नहीं होंगे तो क्या होगा, ठीक है। सोचिएगा, एक बैकग्राउंड बनाइएगा इस वीडियो को देखने के बाद में। चैप्टर में एक एक करके हम सारी चीजें क्लियर करते चलेंगे, लेकिन एक आ, आपकी भी तो कुछ सोच होगी ना, देखते हैं आपकी सोच मेरी सोच कितनी मिलती है, कब, जब हम इस टॉपिक को स्पेसिफिकली डिस्कस करेंगे कि अगर अधिकार नहीं होते तो क्या होता, ठीक है। आपको जो आज अधिकार मिले हैं, आप क्या अधिकार मिले, आपको अधिकार मिले कि आप बोल सकते हो कि मुझे आज नौ बजे तक सोना है, ठीक है, वो अधिकार नहीं है। अधिकार मतलब जैसे आपको राइट टू स्पीक है, ठीक है, राइट टू वोट होता है, अभी आपको नहीं है लेकिन आप अठारह के हो जाओगे, उसके बाद में आपको भी राइट टू वोट मिल जाएगा। क्लियर है? तो उस सेंस में क्या है कि जो सारे अधिकार होते हैं, ये अधिकार अगर नहीं हो तो क्या होगा, नीड ऑफ राइट्स, ठीक है, वो भी पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में। फिर और क्या पढ़ने वाले हैं, फिर पढ़ेंगे rights provide to us in Indian constitution, rights provided to us in Indian constitution, मतलब क्योंकि आप इंडिया में रह रहे हो, इंडियन इंडियन पर्सपेक्टिव से सारी चीजों को पढ़ेंगे समझेंगे, तो हम ये भी देखने वाले हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमें कौन कौन से राइट्स दिए हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से मेरा मतलब ये है कि हम राइट जो होते हैं ऐसा हवा में नहीं होते कहीं भी कि ये राइट्स है, राइट टू इक्वालिटी है, राइट टू फ्रीडम है, ठीक है। राइट्स जितने भी आपको जो भी अधिकार दिए हैं तो उसे एक लीगल बैकिंग मिली है, लीगल बैकिंग हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दी है, तो वही देखेंगे हम कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आपको कौन कौन से राइट्स मिले हैं। क्लियर? फिर फंडामेंटल राइट्स कहते हैं, दिखती बात है उन्हें, तो फंडामेंटल राइट्स को डिस्कस करेंगे हम सारे। तो जो एक बचपन से तमन्ना रही होगी ना, मतलब मुझे ऐसा लगता है सिक्स्थ में भी पढ़ा, सेवन्थ में भी पढ़ा, एट्थ में भी पढ़ा, फंडामेंटल राइट्स के बारे में पढ़ाते जरूर थे लेकिन बहुत थोड़ा थोड़ा मतलब टच टच करके जाते थे एकदम। तो अब हम 9th में अल्टीमेटली पढ़ेंगे हर फंडामेंटल राइट को स्पेसिफिकली और काफी अच्छी तरह से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। क्लियर? तो फंडामेंटल राइट्स के बारे में पढ़ेंगे, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के बारे में भी पढ़ेंगे। कमीशन का एक एस गायब है, ठीक, तो national human rights human rights commission के बारे में पढ़ेंगे, एक्सपेंडिंग स्पेस फॉर राइट्स, और राइट्स किस तरह से दिन पे दिन क्या होते जा रहे हैं, इवॉल्व होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, उस पर्सपेक्टिव से राइट्स को भी समझेंगे हम। क्लियर है? तो ये सारा मटेरियल, ये सारी पूरी कहानी हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है। टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारी चीजों का हम कंटिन्यूसली पढ़ेंगे। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है कि अभी जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है वो है case studies of Guantanamo Bay. Guantanamo Bay की केस स्टडीज मैं आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हमारा यही टॉपिक होने वाला है। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रिजन इन ग्वांटानामो बे। देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था कि इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। मैंने प्रॉमिस किया था कुछ केस स्टडीज भी पढ़ेंगे हम। तो केस स्टडीज में से जो हमारी पहली केस स्टडी है वो है ग्वांटानामो बे की। अब ग्वांटानामो बे क्या है? जगह है, ठीक है, जगह है तो वो आइए वो समझाता हूँ क्या है आपको। देखिए वर्ल्ड मैप है आप लोगों के पास में, वर्ल्ड मैप आप लोगों ने देखा है। वर्ल्ड मैप में जो हमारा मतलब इधर वेस्ट, अधिकतर मैप में जो वेस्टर्न साइड होता है तो वहां पे आपको यूएस दिखेगा, ठीक है, मतलब साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका वाले जो कॉन्टिनेंट्स हैं। तो वर्ल्ड मैप में आपने यूनाइटेड स्टेट्स देखा, ठीक है, ये यूनाइटेड स्टेट्स के यहाँ पे एक बे बना हुआ है। बे क्या होता है इस तरह, मतलब गल्फ है, सॉरी, ठीक है, ये जो गल्फ है, गल्फ ऑफ मैक्सिको, फिर उसके बाद में यहाँ पे छोटी छोटी सी आइलैंड कंट्रीज हैं। तो उन आइलैंड कंट्रीज में से एक आइलैंड कंट्री है क्यूबा। अब ये क्यूबा के पास में यहाँ पे, ठीक है, क्यूबा के मतलब ईस्टर्न साइड में ये एक डॉट लगा है जो मैंने लगाया है, ठीक है, यहाँ पे है ग्वांटानामो बे, ठीक। अब ये ग्वांटानामो बे क्या है? तो ये यूएस का, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का क्या है, एक नेवल बेस है, ठीक है। नेवल बेस मतलब क्या होता है कि यहाँ पे उनकी नेवी ने एक बेस बना के रखा है, उनकी शिप्स रहती है, उनके सबमरीन्स वगैरह रहते हैं, ये सारी चीजें। तो ये ग्वांटानामो बे में यूएस का एक नेवल बेस है। अब ये नेवल बेस यहाँ पे जो यूएस का है तो इससे मतलब अब आप यही सोच रहे होंगे why we are studying this, भूगोल की कक्षा है क्या ये, मतलब जियोग्राफी पढ़ रहे हैं, Civics पढ़ रहे हैं, तो यही तो खूबसूरती है इस सब्जेक्ट की, पता है, सोशल साइंस की, कि आप सारी चीजों को आपस में इंटर रिलेट करके पढ़े तो काफी अच्छा लगता है, पढ़ने में मजा आता है और इंटरेस्ट डेवलप होता है अपने आप। ऐसा नहीं सोचना है कि Civics है तो Civics तक ही लिमिटेड रखें उसे, हिस्ट्री है तो सिर्फ हिस्ट्री तक, सारी चीजें आपस में इंटर रिलेटेड रहती है ना। तो अब देखो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो नेवल बेस है तो इस नेवल बेस में प्रिजन भी है। प्रिजन मतलब क्या होता है? जेल, ठीक है। तो यूएस गवर्नमेंट ने एक जेल भी बना के रखी है। अब ये जेल में क्या होता है, जेल में दिखती बात है, लोग पिकनिक बनाने तो जाएंगे नहीं, वहां पे तो कैदियों को रखते हैं ना, तो ये जेल में कैदियों को रखा जाता था। तो what happened here, अब सवाल आपके मन में यही आ रहा होगा कि यहाँ पे हुआ क्या है आखिर, ठीक है। इसी तरह से आप भी अपना सिर खुजा रहे होंगे कि हम ग्वांटानामो बे पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं, यहाँ पे हुआ क्या था। चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखो तो यहाँ पे क्या हुआ था, सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, और कहीं तो नहीं है रेड, ये है, चलो क्या होता है? About 600 people were secretly picked up by the US forces from all over the world were kept in prison Guantanamo Bay. ठीक है, तो लगभग लगभग 600 लोग, ठीक है, एक दो भी नहीं, 600 बहुत होते हैं, 600 लोग में पूरा एक स्टेट, मतलब स्टेडियम तो नहीं, लेकिन आप एक हॉल भर सकते हो एक बड़ा सा, ठीक है। तो अब 600 लोगों को क्या किया गया था, आ, उठाया गया था, उठाया ऐसा गोदी में नहीं उठाया गया था, मतलब अरेस्ट कर लिया गया था, क्लियर है। तो 600 लोगों को अरेस्ट किया गया। अब ये 600 लोगों को अरेस्ट करने के बाद में क्या किया, अरेस्ट किसने किया था, यूएस फोर्स ने। अब यूएस फोर्सेस ने जब अरेस्ट भी किया तो सीक्रेटली किया, ऐसा नहीं कि ढोलबाजी के साथ में गए लोगों को अरेस्ट करके लाए, सीक्रेटली अरेस्ट किया था। सीक्रेटली अरेस्ट करने के बाद में इन लोगों को क्या किया, सारे लोगों को अरेस्ट करके कहां पे डाल दिया, कौन सी प्रिजन में डाल दिया, प्रिजन एट ग्वांटानामो बे। तो ग्वांटानामो वो बे मैंने आपको दिखा दिया अभी। अब ये ग्वांटानामो बे वाली जो जेल थी, इस जेल में इन्होंने लोगों को ले जाके क्या कर दिया, वहां पे बंदी बना दिया, एक तरह से जेल में डाल दिया, बंद कर दिया। अब यूएस गवर्नमेंट ने क्या आर्ग्यूमेंट दिया होगा, आप किसी को अरेस्ट कर रहे हो तो कुछ आर्ग्यूमेंट देना पड़ेगा ना आपको कि आप क्यों अरेस्ट कर रहे हो। तो अरेस्ट करने के पीछे यूएस गवर्नमेंट ने आर्ग्यूमेंट दिया क्या, कि argument of US government was that they were enemies of US. Enemies of US मतलब क्या है कि जितने भी लोगों को अरेस्ट किया गया, they are the enemies of US, US government के एनिमी है। क्यों? Because they were enemies of US and they were linked to the attack on New York on 11 सितंबर 2001। ठीक है, तो 11 सितंबर को जो हमला हुआ था, कहां हमला हुआ था? हमला हुआ था यूएस के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे uh, 2001 में। आपको ध्यान हो तो ओसामा बिन लादेन और ये वाली जो पूरी कहानी आपने अगर सुनी है न्यूज़पेपर में तो ये हुई, ठीक है, फोटोग्राफ दिया जैसे, तो ये अटैक हुआ था जो यूएस पे, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे, तो उसका एक फोटोग्राफ है। और इसी आर्ग्यूमेंट के बेसिस पे कि ये जो अटैक हुआ था, इस अटैक में ये 600 लोग कहीं ना कहीं क्या है जुड़े हुए थे, इन 600 लोगों का कहीं ना कहीं हाथ है, तो यूएस गवर्नमेंट ने इस बिना पे क्या किया, इन लोगों को अरेस्ट कर लिया, अरेस्ट करके जेल में डाल दिया। कहाँ की जेल में डाला? ग्वांटानामो बे की जो प्रिजन थी वहां पे डाला, ठीक है। Arrest was without any information और नोटिस। अब ये जो अरेस्ट हुआ था तो एक बिना किसी इंफॉर्मेशन के, बिना किसी नोटिस के अरेस्ट किया गया था इन लोगों को। Their families were also, their families also did not knew about that. और जब अरेस्ट किया गया तो लोगों को uh, मतलब उन लोगों की फैमिली को भी नहीं बताया गया। उनकी uh, जैसे मान लीजिए किसी ये 600 लोग में से अभी हम एक पढ़ेंगे कि अनस की भी फैमिली थी, वो यूएस यूके से थे, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम से, तो उन लोगों की फैमिली को नहीं पता है, जहां से उठाया जा रहा है वहां की गवर्नमेंट को नहीं पता है, बस यूएस फोर्सेस ने जा जाके लोगों को अरेस्ट कर लिया, अरेस्ट करके ग्वांटानामो बे में डाल दिया। तो इस तरह से आप क्या देख रहे हैं कि अरेस्ट जो हुआ तो ये भी बिल्कुल अब्रप्ट हुआ, एकदम से अचानक से अरेस्ट करके लोगों को जेल में डाल दिया है, ना उनकी फैमिली को पता है, ना उनकी कंट्री को पता है, ना उन्हें पता है कि उन्हें क्यों अरेस्ट किया गया है। No one was allowed to meet the prisoners, there was no trial before any magistrate. मतलब ना फैमिली के लोग मिल पाए, ना यूनाइटेड नेशंस के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे उन्हें मिलने दिया जा रहा था, ना मीडिया जा पा रही थी, और ना ही किसी प्रकार का कोई ट्रायल हुआ था, मतलब उन्हें कोर्ट में भी नहीं लेगा। जैसे अधिकतर आपने सुना होगा, छोटी क्लासेस में पढ़ा भी आपने क्या, कि आप किसी को अरेस्ट करते हो तो विद इन 24 आवर्स इंडियन प्रोविजन क्या है कि आपको उसको मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना होता है, you are required to present him in front of the magistrate. तो ऐसा भी कुछ नहीं हुआ यहाँ पे, इन लोगों को अरेस्ट किया गया, अरेस्ट करके सीधे जेल में डाल दिया है, इनको मतलब कोई ट्रायल भी नहीं दिया गया। आया समझ में?
तो क्या होता है कि इन सारे आर्ग्यूमेंट्स को सुनने के बाद में, पढ़ने के बाद में आपको क्या क्लियर होगा, इन सारे आर्ग्यूमेंट्स को सुनने के बाद में, पढ़ने के बाद आपको ये क्लियर होगा कि this was the clear case of infringement of fundamental rights. Infringement मतलब क्या होता है, उल्लंघन एक तरह से, ठीक। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्लियर केस है इन्फ्रिंजमेंट का, किस चीज के, फंडामेंटल राइट्स के। मतलब ये जो 600 लोगों को आपने अरेस्ट किया है, ये भी ह्यूमन बींग्स हैं, जो अरेस्ट करने गए थे पुलिस वाले और ये लोग, सभी के दो दो हाथ थे, दो दो पैर थे, ठीक, दो आंखें थी, वो भी इंसान की तरह ही दिखते हैं। फिर आप उन्हें फंडामेंटल, उनके भी राइट से अधिकार है ना, तो आपने उस फंडामेंटल राइट्स को क्या किया है, उस फंडामेंटल राइट्स को आपने वायलेट किया है, ना उनकी फैमिली को बताया, ना उनकी कंट्री को बताया, कि, किस बिना पे आप उन्हें अरेस्ट कर रहे हैं ये भी नहीं पता उन्हें। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में अगर हम देखें तो दिस इज द केस या फिर this was the case of infringement of fundamental rights. अब क्या होता है, ये बात धीरे धीरे कैसे लोगों तक पहुंचती है, बात धीरे धीरे लोगों तक पहुंचती है एमनेस्टी इंटरनेशनल के थ्रू। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। तो ये देखो, ये लोगो है एमनेस्टी इंटरनेशनल का। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है, एक एनजीओ है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या करती है, जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन वगैरह इन सारी चीजों के लिए काम करती है। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल ने बाद में स्ट्रिंग ऑपरेशन के थ्रू ये पता लगाया कि जो प्रिजनर्स थे, तो प्रिजनर्स की कंडीशन बहुत बुरी थी, ठीक है, prisoners suffering in Guantanamo Bay, उन्हें बेसिक राइट्स उनके वायलेट किए जाते थे, जो आ, कह सकते हैं कि यूएस स्टैंडर्ड के हिसाब से जिस तरह से उन्हें ट्रीट करना चाहिए दूसरे मुजरिमों को, उससे कहीं बदतर कंडीशन में रखा जा रहा था, ठीक है। और उसके बाद में क्या है कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा था, यहाँ पे पीटा जा रहा था, मारा जा रहा था, वो सारी चीजें भी हो रही थी। और सबसे मेन चीज तो ये कि आप बिना किसी ट्रायल के किसी दूसरी कंट्री के इंसान को कैसे ग्वांटानामो बे में प्रिजन में डाल सकते हैं, ठीक। अब जो मैंने आपको बताया था ना कि अलग अलग देश से लोगों को उठाया गया, तो जैसे एक लेटर ये भी है, लेटर बहुत आपकी बुक में भी दिया गया है, आप वहां से पढ़ लीजिए, मैं आपको यहाँ से पढ़ के बता देता हूँ। डियर मिस्टर टोनी ब्लेयर, ठीक है, तो ये उस समय के प्रेसिडेंट थे यूएस के, उन्हें एक बच्चा, नौ साल का बच्चा, ठीक है, फ्रॉम अनस जमील एल बनान, ठीक है, तो ये नौ साल का एक बच्चा है जो यूएस प्रेसिडेंट को लिखता है एक लेटर, और वो लेटर में बताता है कि आपने मेरे फादर को अरेस्ट किया है। तो वो मतलब उस सिचुएशन में अपने आप को रख के देखो कि एक बच्चा है नौ साल का जिसके पिताजी को ग्वांटानामो बे प्रिजन में डाल दिया है, ठीक है। Firstly how are you, I sent a I sent a letter two years ago, why didn't you reply. मतलब बच्चा बोलता है मैंने आपको दो साल पहले एक लेटर पहुंचाया था, आपने रिप्लाई नहीं दिया अभी तक, ठीक है। I was waiting for long time but you did not reply, please can you give me an answer to my question, why is my dad in prison, ठीक है। बच्चा पूछ रहा है कि मेरे uh, पिताजी को आपने जेल में क्यों बंद करके रखा है, why is he far away in that Guantanamo Bay, I miss my dad so much, I have not seen my dad for three years. पिछले तीन सालों से अरेस्ट करके रखा है, ना बच्चा देख पाया अपने पिता को, क्यों? क्योंकि यूएस गवर्नमेंट ने किसी को अलाउ नहीं किया है ना जाने के लिए। आर्ग्यूमेंट क्या दे रहा है कि they were linked to the attack, ठीक है, जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर अटैक हुआ था उस अटैक में कहीं ना कहीं ये लोग लिंक्ड हैं। बस इस आर्ग्यूमेंट के बेसिस पर उन्होंने अरेस्ट करके रखा है। I have not seen my dad for three years. I know my dad has not done anything because he is a good man. I hear everybody speak about my dad in a nice way. Your children spend Christmas with you, uh, but me and my brothers and sisters uh, have spent Eid alone without our dad uh, for three years. मतलब पिछले तीन सालों से मतलब थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक हो गया बच्चा कि आ, हमारे पिताजी को आपने अरेस्ट करके रखा है, आपकी आप और आपके बच्चे मिलके क्रिसमस मनाते हो, लेकिन मेरे भाई बहन और हम लोगों ने मिलके अभी तक तीन सालों से ईद नहीं मनाई अपने पिता के साथ, ठीक है। What do you think about that? I hope you will answer me this time, thank you. तो इस तरह से ये एक इंसिडेंस uh, बताया जा रहा है कि इन्फ्रिंजमेंट हुआ है, एक साइकोलॉजिकल इंपैक्ट क्या रहा होगा सोसाइटी पे, फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए, लोगों ने कैसे सफर किया था, कहां पर लोगों ने कैसे सफर किया था ग्वांटानामो बे में जब लोगों को अरेस्ट किया गया था। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल इन सारी चीजों को हाईलाइट किया, ठीक है। फिर उसके बाद में यूएन सेक्रेटरी जनरल जो थे said that the prison should be close down. जब बात और मीडिया में पब्लिक में आना स्टार्ट हो गई तो यूएन सेक्रेटरी जनरल जो थे तो उन लोगों ने उन्होंने क्या कहा, उन्होंने इसके अगेंस्ट में एक ऑर्डर दिया कि ये जो प्रिजन है ग्वांटानामो बे में इसे बंद कर देना चाहिए, लेकिन लेकिन US government refuse to accept the pleas, ठीक है। यूएस गवर्नमेंट ने मना बोल दिया हम नहीं बंद करेंगे उस प्रिजन को। अब यूएन कुछ क्यों नहीं कर पाया, क्योंकि देखो पावरफुल कंट्री है, दिखती बात है, पावरफुल कंट्री है, वो अपनी पावर का कहीं ना कहीं आपको एक ऐसा एग्जांपल देखने को मिलता है कि जहां पे पावर टेंड्स टू करप्ट और एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्युटली। तो यहाँ पे ज्यादा पावरफुल था इंसान तो उन्होंने मतलब यूएस एज ए कंट्री ज्यादा पावरफुल थे, उन्होंने मना बोल दिया, ठीक है। यही सारी चीजें रहती है। तो I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ कि ग्वांटानामो बे में हुआ क्या, मैंने आपको पूरी स्टोरी रिलेट करवा दी है। अब इससे हम सीखे क्या है, हम इससे सीखे ये हैं, देखिए कि फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन हुआ है और यहाँ पे क्या देख रहे हो कि एक कंट्री ने दूसरे सिटीजन्स का फंडामेंटल राइट वॉयलेट करा। तो आप बोल दो कि पावरफुल कंट्री था इसलिए फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन हो गया और दूसरे देश के लोगों का हुआ है, कोई अपने देश में अपने लोगों का वॉयलेशन थोड़ी ना होता है फंडामेंटल राइट्स का। यह आपका नोशन होना चाहिए, मतलब हो सकता है, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट केस स्टडी में यही पढ़ेंगे कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ दूसरे देशों के लोगों के ही फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं या फिर प्रिजनर्स के ही फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं, सिटीजन्स के, नॉर्मल सिटीजन्स के भी फंडामेंटल राइट वायलेट होते हैं। तो case study of South Saudi Arabia जो हम पढ़ेंगे तो उसमें यही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे citizens rights in Saudi Arabia. मतलब ये हमारी सेकंड केस स्टडी होने वाली है। इस केस स्टडी में हम सऊदी अरेबिया के पर्सपेक्टिव से देखेंगे कि कैसे वहां पर फंडामेंटल राइट्स लोगों के वायलेट हो रहे हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको ग्वांटानामो बे के बारे में बताया था। ग्वांटानामो बे के बारे में मैंने आपको समझाया कि कैसे वहां पर लोगों के फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट हो रहे थे, जो प्रिजनर्स थे उनके फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहे थे, ठीक है। तो एक सवाल के साथ में छोड़े गए थे हम आपको, वो ये था कि ये तो ऐसा हो रहा है कि फॉरेन सिटीजन्स हैं, इस कारण से उनके फंडामेंटल राइट वॉलेट हो रहे हैं। तो अब इस केस स्टडी के माध्यम से मैं आपको ये बताऊँगा, समझाऊँगा कि कैसे खुद की कंट्री में भी लोगों के फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो जाते हैं। क्लियर है? हमारा चैप्टर वही है Democratic Rights, तो हम राइट्स और राइट्स से रिलेटेड सारे इश्यूज को समझेंगे, अलग-अलग केस स्टडीज के थ्रू समझेंगे। दूसरी केस स्टडी है, क्लियर? देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, citizens rights in Saudi Arabia, ठीक। तो पहले सऊदी अरेबिया को हम समझ लेते हैं, सऊदी अरेबिया कहाँ है। ये वर्ल्ड मैप है, ठीक है। वर्ल्ड मैप में हम यहाँ बैठे हैं, पढ़ रहे हैं, क्लियर है। अब सेंटर में मैं बैठ गया हूँ क्योंकि मैं सेंटर में बैठ के पढ़ा रहा हूँ भोपाल में, आप लोग जहां भी बैठे हो अपने आप को पोजीशन करवा लो। ये इंडिया है, तो इंडिया के वेस्टर्न साइड में अगर देखेंगे आप तो एक कंट्री है सऊदी अरेबिया, ये पूरा सऊदी अरेबिया है, ठीक है। ये रेड कलर से जो मार्क्ड है, आप इतना पूरा अफ्रीका वगैरह मत जोड़ लेना, तो ये सऊदी अरेबिया है, ठीक। अब देखते हैं सऊदी अरेबिया में क्या हो रहा है। तो सऊदी अरेबिया की अगर आप कहानी समझोगे तो सऊदी अरेबिया में ऐसा हो रहा है कि, अ, case of Saudi Arabia in the position of citizen with regard to their government, मतलब गवर्नमेंट और सिटीजन दोनों को हम देखते हैं कि सऊदी अरेबिया में किस तरह से उनके रिलेशन है, वहां पे क्या सिस्टम चला आ रहा है। क्लियर? देखो there is rule of hereditary king. Saudi Arabia में क्या है, rule of hereditary king. Hereditary king मतलब क्या है? हेरिडेटरी किंग मैं आपको समझाता हूं कि मैं राजा हूं तो मेरा बेटा भी क्या होगा, राजा, उसका बेटा राजा, तो एक हेरिडेटरी चली आ रही है, एक हायरार्की चली आ रही है, ठीक है। तो ये हेरिडेटरी रूल है। यहाँ पे people have no rule in electing और चेंजिंग their rulers, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर लोगों की बात की जाए, जैसे हम क्या बात करते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं ना, आप बोल रहे हो कि सर आप चैप्टर वन से यही तो चिल्ला रहे हो कि डेमोक्रेसी, uh, इक्वल टू पीपल, ठीक है, democracy rests on the people. तो उस तरह से यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे लोगों के पास में कोई अधिकार नहीं है। People have no rule, uh, people have no role in electing, ठीक है। यहाँ पे रूल्स की जगह आएगा रोल, तो people have no role in electing और चेंजिंग देयर रूलर्स, मतलब लोगों के पास में कोई अधिकार नहीं है। दिखती बात है कि आज जो राजा कल को उसका बेटा ही राजा बनेगा, आप कितने ही, अ, प्रयास कर लो, क्यों? क्योंकि वहां पे सिस्टम ये चला आ रहा है ना। तो इस सेंस में अगर अब हमारी कंट्री में ऐसा होता है कि, अ, कोई प्राइम मिनिस्टर का बेटा प्राइम मिनिस्टर बनने वाला हो तो अलट पलट कर देंगे दो, अ, पूरे के पूरे देश को लोग, लेकिन, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे राइट टू वोट की कोई वही नहीं है, मतलब एक तरह से राइट टू वोट के लिए कोई डिमांड ही नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि मिलना ही नहीं है यहाँ पे। आया समझ में? तो उस सेंस में यहाँ लोगों के पास में फंडामेंटल राइट है क्या वोटिंग का, चूज करने का राइट है? नहीं है। क्लियर? तो अब आगे देखते हैं, king selects the legislature, executive and judiciary. अब यहाँ पे क्या होता है, राजा जो है तो राजा ही सारी चीजें करते हैं, राजा सारी चीजें करते हैं, मतलब क्या है, king selects the legislature, executive, judiciary, मतलब राजा अपने हिसाब से बता देंगे कि हाँ ये, ये लोग एग्जीक्यूटिव है, ये ऐसा काम करेंगे, जुडिशरी जो है तो बता देंगे कि हाँ ये जज होंगे, ये जज नहीं होंगे। तो अब आप देख रहे हो कि एक इंसान जो है, अब यहाँ पे आप बात वो कर ही नहीं सकते हो जैसा आप डेमोक्रेटिक कंट्री में बात करते हो ना, क्या कि सेपरेशन ऑफ पावर होना चाहिए, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव से इंडिपेंडेंट रहे जुडिशियरी, जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। तो वैसा यहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक। लोग आवाज भी नहीं उठाएंगे और सारी चीजें किसके द्वारा की जाएगी, राजा के द्वारा की जाएगी। Citizens can not form political parties and media is also not free. यहाँ पे लोगों के पास भी कोई अधिकार नहीं है, लोगों के पास कैसा अधिकार नहीं, कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं बना सकते हो आप, आप राजा के अगेंस्ट में नहीं बोल सकते हो, मीडिया भी वही छापेगा जो राजा को पसंद होगा, राजा के अगेंस्ट में कुछ नहीं जाएगा। ऐसा नहीं है, राजा मतलब यहाँ पे शेख रहते हैं, राजा नहीं। तो वो हो गया हमारा। तो citizens cannot form political parties and media is also not free. Clear? There is no freedom of religion. Freedom of religion क्या बोलना चाह रहे हैं यहाँ पे देखिए कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन किस सेंस में अगर देखा जाए कि आ, आपने देखा होगा जैसे इंडिया, इंडिया एक सेकुलर कंट्री है, यहाँ पे सभी धर्म को रहने की आज़ादी है। हर धर्म का इंसान क्या करता है, अपने हिसाब से अपने धर्म को प्रैक्टिस करता है, प्रोपेगेट करता है, अपने रिचुअल्स को परफॉर्म करता है, किसी पे कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। एक इस्लामिक कंट्री है, कौन सा? सऊदी अरेबिया, और यहाँ पे उन्होंने साफ कह दिया है क्या कि जो भी है उन्हें कौन सा रिलीजन फॉलो करना होगा, इस्लाम, ठीक है, इस्लाम फॉलो करना होगा। और अगर कोई दूसरा रिलीजन फॉलो भी है, कोई दूसरे रिलीजन का फॉलोवर भी है, जैसे मान लो सऊदी अरेबिया में दूसरे लोग होंगे, नो डाउट दूसरे रिलीजन के लोग होंगे, लेकिन उनको क्या करना होगा, अपने रिचुअल्स को, अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को प्राइवेटली करना होगा। मतलब अपने घर में अपनी पूजा पाठ करो, जो भी करना है आपको दूसरे रिलीजन में से अगर आप हो तो, ठीक है, पब्लिक प्लेस में आपको इस्लाम को ही एक्सेप्ट करना होगा। आया समझ में? तो उस सेंस में फ्रीडम ऑफ रिलीजन नहीं है यहाँ पे बिल्कुल भी, जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री में मिलती है। अब अगर आप राइट्स की बात करोगे तो आपका right to choose any religion वाला राइट तो यहाँ पे रहा ही नहीं, ठीक है, क्यों? क्योंकि उन्होंने साफ क्लियर कर दिया। अब उसके बाद में अगर कंडीशन ऑफ वुमेन देखी जाए तो इट इज वर्स्ट, ठीक है, इस कंट्री में महिलाओं की जो स्थिति है वो बहुत दयनीय है, बहुत बुरी कंडीशन है। कैसे दयनीय है? देखो, they are subject to many restrictions, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस है, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस में जैसे एक फोटोग्राफ, अब ये स्टेडियम में बैठी है, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें क्या बुर्का, हिजाब, ये सारी चीजों को पहन के रखना पड़ रहा है। अभी आपके लिए एक होमवर्क भी लाया हूं मैं, ठीक, ये है monarch of Saudi Arabia at now, ठीक है। तो अभी इस समय में at present he is the monarch of Saudi Arabia. आपका काम क्या है, नाम पता करना है अंकल का, ठीक है, इनका नाम क्या है वो आप पता करेंगे और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। क्लियर? तो वुमेन की जो कंडीशन है वो बहुत ज्यादा बुरी है, they are subject to many restrictions. उसके बाद में the testimony of one man is considered, देखो यहाँ पे क्लियर कट वायलेशन हो रहा है, हमारी कंट्री में ऐसा हो जाएगा तो लोग भूचाल ला देंगे एक तरह से। The testimony of one man is considered equal to that of two women, मतलब एक मेल की जो पोजीशन है that is equal to two women, ठीक है, मतलब एक मेल के पास में जितने अधिकार है जो भी है, मतलब आप ऐसे सिंपल सिंपल कह सकते हो क्या कि इक्वलिटी की बात करते हैं ना हम, one one person one vote वाली जो बात करते हैं, तो वहां पे उल्टा है पूरा, क्या कि एक मेल के पास जितनी पावर होगी, जितनी आजादी होगी, जितनी सारी स्कोप होगा जो भी राइट्स का, वो दो महिलाओं के बराबर होगा, मतलब दो महिलाएं इक्वल टू वन मैन, ऐसा वाला इक्वेशन चलेगा, two female equal to one man, ठीक है, ये सारी चीजें हैं। तो condition of women in worst मैंने आपको ये समझाया। अब इस केस स्टडी को पढ़ने के बाद में आपको क्या समझ में आया है? आपको ये समझ में आया कि किस लेवल पे सिटीजन्स के फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे हैं। क्लियर है? समझ आ गया आप बोल रहे हो। अब यहाँ पे एक चीज और देखिए, अब आप ये आर्ग्यूमेंट दे सकते हो मुझे कि सर ये यहाँ पे तो क्या है कि मोनार्की चल रही है, इसके लिए ऐसा होता है, अब आ, क्योंकि मोनार्की चल रही है तो कोई राइट्स होंगे ही नहीं है, ठीक है, I agree with your point, monarchy चल रही है तो ऐसा कुछ होगा नहीं कि यहाँ पे लोगों को राइट्स मिले। तो अब हम इस आर्ग्यूमेंट को भी क्या करेंगे, इस आर्ग्यूमेंट को भी गलत ठहराएंगे अपनी तीसरी केस स्टडी से, ठीक है। तो कोसोवो वाली जो केस स्टडी है हमारी, वो उस केस स्टडी में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से कोसोवो में फंडामेंटल राइट्स लोगों के वायलेट हो रहे थे despite the fact that monarchy was not over there, ठीक है। वहां पे मोनार्की नहीं थी, वहां पे तो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी, लेकिन वहां पर भी लोगों के राइट्स, फंडामेंटल राइट्स जो थे, सिटीजन्स के जो राइट्स थे वो वायलेट हो रहे हैं। तो ये सारी चीजें हम थर्ड केस स्टडी में पढ़ेंगे हमारी। क्लियर है? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एथनिक मैसेकर इन कोसोवो। अब देखिए, पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्या पढ़ा है? पिछले वीडियो तक हम लोगों ने दो केस स्टडीज पढ़ चुके हैं। कौन कौन सी थी हमारी दो केस स्टडीज? तो एक केस स्टडीज, एक केस स्टडी में हमने ग्वांटानामो बे के बारे में पढ़ा, देखा किस तरह से वहां पे लोगों के फंडामेंटल राइट्स का इन्फ्रिंजमेंट हो रहा था। फिर दूसरी केस स्टडी हमने क्या देखी? सऊदी अरेबिया की देखी कि जहां पे किस तरह से लोगों को राइट्स थे ही नहीं। ठीक है, अब हमारी तीसरी केस स्टडी जो है वो है एथनिक मैसेकर इन कोसोवो। पहले शब्द समझा देता हूं। एथनिक मैसेकर का मतलब क्या होता है? किसी एक एथनिक ग्रुप के, किसी एक नस्ल के लोगों का आप क्या कर रहे हैं, मैसेकर कर रहे हैं। मैसेकर करना मतलब लार्ज स्केल पे लोगों को मारना। जैसे हमने नाजिज्म वाला जो चैप्टर पढ़ा है तो उसमें हमने आपको समझाया था कि अलग रेस थी, ज्यूज जैसे एक अलग रेस के लोग हो गए, तो उन लोगों को क्या किया जाता था, उन लोगों को मारा गया, ठीक है, लार्ज स्केल पे, तो मैसेकर। तो वैसे ही एक एथनिक मैसेकर कोसोवो में भी हुआ है, ठीक है। कोसोवो क्या है, कोसोवो क्या है वो आपको समझा देते हैं। तो कोसोवो एक प्रोविंस रहा है। कहाँ का प्रोविंस रहा है कोसोवो? युगोस्लाविया का। युगोस्लाविया क्या है, कोसोविया क्या है, समझाता हूं। देखो ये यूरोप का मैप है, ठीक है, मतलब एक छोटा मैप है। यहाँ पे हमने क्या लिखा है, फॉर्मर युगोस्लाविया। फॉर्मर युगोस्लाविया का मतलब ये है कि युगोस्लाविया आज नहीं रह, रह, मतलब है, ठीक है। युगोस्लाविया आज क्यों नहीं है, कहाँ चले गया ये, तो ये डिसइंटीग्रेट हो गया है। अब पहले एक कंट्री था, अब डिसइंटीग्रेट होकर अलग अलग प्रोविंस में बढ़ गया, जैसे क्रोएशिया है, ठीक है, अभी world cup, FIFA world cup में फाइनल में गया था क्रोएशिया, ध्यान है आप लोगों को। तो उस तरह से अलग अलग कंट्रीज में बट गया है। तो जब युगोस्लाविया हुआ करता था तो उस समय पे एक प्रोविंस थी कोसोवो, ये रहा कोसोवो, ठीक है। तो एक कोसोवो प्रोविंस की कहानी हम पढ़ने वाले हैं। एक ऑटोनॉमस प्रोविंस था, कहाँ का, युगोस्लाविया का। चलिए, तो अब देखिए क्या है यहाँ पे हमें पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना है Kosovo was a province of Yugoslavia. Was इसलिए लिखा क्योंकि आज अब वो युगोस्लाविया ही नहीं है। The pop-, uh, the population composition of the province was majority Albanians, but in country Serbs were in majority. अब देखो यहाँ पे दो चीजें कि जैसे हम देखते हैं इंडिया है, इंडिया में अलग अलग स्टेट्स है, महाराष्ट्र है, ठीक है, मान लो। अब महाराष्ट्र का हो सकता है कि पॉपुलेशन कंपोजिशन कुछ और हो, वहां पे किसी और एथनिक ग्रुप के लोग ज्यादा हो, या फिर किसी, जैसे मराठी स्पीकिंग पीपल की अगर बात करें तो मराठी स्पीकिंग पीपल कहाँ का कंपोजिशन अगर देखा जाए तो महाराष्ट्र में क्या है, ज्यादा है, ठीक है। तो महाराष्ट्र में मेजोरिटी में कौन हो गए, अ, मराठी स्पीकिंग पीपल। लेकिन ऑल ओवर द कंट्री अगर बात की जाए तो हिंदी स्पीकिंग पीपल, पीपल जो है वो मेजोरिटी में है। ऐसा नहीं है, तो उस सेंस में यहाँ पे भी ऐसा था कि जो कोसोवो प्रोविंस था, ठीक है। इस कोसोवो प्रोविंस में क्या है, इस कोसोवो प्रोविंस में मेजोरिटी में कौन थे? अल्बेनियंस। अल्बेनियंस एक एथनिक ग्रुप है, इसीलिए हम एथनिक मैसेकर पढ़ रहे हैं। तो Albanians were in majority in Kosovo, but in country Serbs were in majority, ठीक है। पूरी कंट्री की अगर बात की जाए तो पूरी कंट्री में मेजोरिटी में कौन था? सर्ब्स। सर्ब्स कौन है? सर्ब्स एक एथनिक ग्रुप है, क्लियर है। तो कोसोवो, अल्बेनियंस और सर्ब्स, क्लियर हो गई कहानी कि कैसा कंट्री का कंपोजिशन था उनका। अब आगे देखते हैं क्या होते हैं कि हम यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं। हम जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में अगर ध्यान हो आपको तो मैंने बताया था कि आप बोलोगे सऊदी अरेबिया में राइट्स का इन्फ्रिंजमेंट इसलिए हो रहा था क्योंकि वहां पे लोग क्या थे, वहां पे मतलब मोनार्की थी, तो मोनार्की के चलते लोगों को राइट्स तो मिलना ही नहीं है, आपने ये बोला था, ठीक है, मतलब आपने प्रिज्यूम किया था, मैंने बोला था। अब लेकिन यहाँ पे क्या देख रहे हैं हम कि यहाँ पे एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड कंट्री था युगोस्लाविया। युगोस्लाविया में इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन होने के बाद में कौन बनता है वहां का लीडर? तो a narrow minded Serb nationalist leader Milosevic, ठीक है। देखो सर्ब नेशनलिस्ट लीडर मतलब एक नैरो माइंडेड, मतलब उसकी सोच वहीं तक सीमित थी कि वो सिर्फ सर्ब्स के लीडर की तरह काम करता था कि हाँ जो सर्ब एथनिक ग्रुप्स हैं, ठीक है, सर्बिया वाले, तो सर्ब्स का लीडर था मिलोशेविक। और मिलोशेविक क्या बोलता है कि इलेक्शन में मैं अपने आप को कंटेस्ट करवाऊंगा और इलेक्शन जीतता भी है वो इंसान। तो ये फोटो है मिलोशेविक अंकल की, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये इलेक्शन लड़ते हैं कहाँ पे, युगोस्लाविया में इलेक्शन जीतते हैं। और ये कौन है, ये एक तरह से कह सकते हैं कि अल्बेनियंस को पसंद नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि ये सर्ब नेशनलिस्ट लीडर हैं, ये उन्हीं के एथनिक ग्रुप के लोगों की बात करते हैं, उन्हीं के एथनिक ग्रुप के लोगों को आगे ले जाने की बात करते हैं। क्लियर है, ये हो गया। अब फिर आगे क्या होता है कि जब ये इलेक्शन जीत जाते हैं, इलेक्शन जीतने के जीतने के बाद में इनकी इनकी और इनके जो फॉलोअर्स थे, ठीक है, तो उनकी क्या माइंडसेट थी, they had a hostile attitude towards the Albanians of Kosovo. तो they were hostile towards Albanians of Kosovo. आगे समझ में, हॉस्टाइल मतलब वो उनसे एक तरह से दुश्मनी सी रखते थे सर्ब्स, ठीक है, जो अब पावर में है under the leadership of Milosevic, ठीक। और ये किसके टुवर्ड्स हॉस्टाइल है, ये हॉस्टाइल है अल्बेनियंस के टुवर्ड्स। तो I hope आपको कहानी समझ में आ गई कि जो अब एथनिक मैसेकर हम पढ़ने वाले हैं वो किस बेसिस पे हुआ। तो आपको कंट्री का कंपोजिशन समझ में आ गया, दो अलग अलग एथनिक ग्रुप है, एक एथनिक ग्रुप के लोग पावर में आ गए हैं, दूसरे एथनिक ग्रुप के साथ आप वो गलत करेंगे, ठीक है। उनका एक व्यू पॉइंट था, they had a view point that Albanian should either leave the country, उन्होंने बोल दिया अल्बेनियंस को या तो देश छोड़ के चले जाए और accept the dominance of Serbs, या तो वो ये एक्सेप्ट कर ले कि हाँ युगोस्लाविया में सर्ब्स की चलेगी, अल्बेनियंस को झुक के रहना पड़ेगा। तो इस तरह का एटमॉस्फेयर बन गया था, कहां पे इस तरह का एटमॉस्फेयर बन गया था युगोस्लाविया में, ठीक है। अब आगे देखते हैं और क्या होता है। तो अब आगे देखिए एथनिक मैसेकर इन कोसोवो में आगे क्या होता है। तो एक स्टोरी बताई गई है, जैसे बटिस्टा जो नाम लिखा है, ठीक है, तो उस स्टोरी से स्टार्ट करते हैं कि एक फैमिली थी कहाँ पे, कोसोवो में, वो अपने घर में रह रहे थे। पूरी कहानी आप बुक में पढ़ सकते हैं, कहानी है इसलिए मैंने यहाँ पे लिखी नहीं, आपको सुना देता हूँ। फिर अचानक से क्या होता है कि आर्मी आ जाती है, उनको बॉम्बार्डमेंट की आवाज़ सुनाई देती है। आर्मी आती है और देखते हैं कि जो फीमेल रहती है बटिस्टा, उनके घर में घुसते हैं आर्मी वाले, हस्बैंड जो रहते हैं, हस्बैंड को गोली मार दी जाती है, बच्चों के बारे में पूछ रहे हैं बच्चे कहाँ हैं। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि खुलेआम ये तो एक कहानी है कि एक घर में ऐसा हुआ कि जहां पे वो अल्बेनियन थे, इस कारण से उन्हें क्या करना पड़ा, इस कारण से उन्हें जान गंवाना पड़ी। और वैसे ही अब कोसोवो प्रोविंस में क्या है, बहुत सारे लोगों की जाने गई और कोसोवो प्रोविंस में जो कुछ भी हुआ, ठीक है, तो it is an infamous example of massacre, ethnic massacre का एक इनफेमस एग्जांपल है जिसके चलते बहुत सारे एथनिक ग्रुप के लोग, अल्बेनियन एथनिक ग्रुप के लोगों को क्या करना पड़ा, अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। क्लियर है? अब देखिए क्या होता है, तो ये स्टोरी मैंने आपको बता दी। There was a massacre of Albanians carried out by the army of their own country. अब ये जो मैसेकर हुआ है, तो इस मैसेकर में ऐसा नहीं कोई कि हम बाहर से आके, जैसे हमने देखा ग्वांटानामो बे में लोगों के राइट्स वायलेट हुए, तो क्यों? क्योंकि दूसरी कंट्री के लोग थे, उनको दूसरी कंट्री की गवर्नमेंट ने पकड़ के लगी, चलो बात मान ली हमने, ठीक है। फिर आपने बोला सऊदी अरेबिया में तो इसलिए हो रहा शायद मोनार्की थी, लेकिन यहाँ पे तो देखिए सिचुएशन क्या है, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर है और उन्हीं की कंट्री की आर्मी जो है उन्हीं के लोगों के राइट्स को क्या कर रही है, वायलेट कर रही है। तो इस सेंस में आपको क्या समझ में आया? इस सेंस में समझ में आया कि जो वॉलेशन होता है फंडामेंटल राइट्स का या फिर राइट्स की जरूरत, हमें ऐसा नहीं है कि डेमोक्रेटिक कंट्री में राइट्स का वॉलेशन नहीं होता है या फिर आपका लीडर है, आपकी आर्मी तो आपके साथ कुछ नहीं करेंगे। राइट्स का वॉलेशन कहीं भी कैसे भी हो सकता है। All this was happening under the leadership of a democratically elected leader, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर थे। अब मिलोशेविक जो थे तो उन्होंने क्या किया था, डेमो इलेक्शंस के थ्रू इलेक्ट किया ना, लेकिन उन सारी चीजों के बावजूद भी हो गया, इतने सारे लोगों का राइट्स वायलेट हुए। बाद में फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी को जब दिखा ये इशू क्या इशू बहुत बड़ा है, यहाँ तो लार्ज स्केल पे लोगों की जाने जा रही हैं, लोग इंटरवीन करते हैं और फिर इशू को सुलझाया जाता है। लेकिन हमें जो समझना है हमारे इस पर्सपेक्टिव से, मतलब इस स्टोरी से, केस स्टडी से, वो क्या है कि राइट्स का वायलेशन कहीं भी कैसे भी हो सकता है। हमने तीन केस स्टडीज के थ्रू पढ़ा है। क्लियर? तो ये कुछ फोटोग्राफ्स है जो उस समय की एट्रोसिटीज को दिखाता है, बताता है कि कितना ज्यादा आ, सफर कर रहे होंगे लोग ये, ठीक है। खुलेआम लोगों की जानें ली जा रही थी, किसकी, जो अल्बेनियन कम्युनिटी के लोग थे। क्लियर है? तो what lessons do we get from all this? ये जो तीनों केस स्टडीज पढ़ी, ये वाली जो केस स्टडीज पढ़ी, तो इन सारी केस स्टडीज से हमें क्या समझ में आया? Infringement of rights can happen anywhere and by anyone, ठीक है, कहीं पे भी हो सकता है, कोई भी आपके राइट्स को वायलेट कर सकता है, be it you are living in a democratic country या मोनार्कियल फॉर्म ऑफ कंट्री, ठीक है, a country where monarchical form of government is there, तो आप कहीं भी रहें आपके राइट्स वायलेट हो सकते हैं, आपके राइट्स राइट्स का इंफ्रिंजमेंट हो सकता है। आ, तो जैसे वही केस अगर देखो आप ग्वांटानामो बे का, सऊदी अरेबिया का, कोसोवो का, तो हर जगह क्या हुआ, राइट्स का वायलेशन हुआ। तो इस सेंस में क्या है कि हमें राइट्स के, हमारे जो फंडामेंटल राइट्स, हमारे जो बेसिक राइट्स हैं, उनका प्रोटेक्शन बहुत ज्यादा जरूरी है। अब ये तीन केस स्टडीज को आप क्या करना, एक रेफरेंस की तरह रखना, ठीक है, आई रिपीट माई वर्ड्स, एक रेफरेंस की तरह रखना। हम जो पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आप रिकॉल करते रहना कि अच्छा ये वहां पर ऐसा हुआ था, तो इस सेंस में इन राइट्स की जरूरत होती है। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा है। अब हम राइट्स इन डेमोक्रेसी, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है। देखेंगे कि ज, मतलब जो कह सकते हैं कि थ्योरेटिकल एंड पे आपका चैप्टर अब स्टार्ट होगा, ये केस स्टडीज हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website Magnet Brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे राइट्स इन अ डेमोक्रेसी। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने केस स्टडीज कंप्लीट कर चुके हैं, ग्वांटानामो बे की, सऊदी अरेबिया की और कोसोवो की। तो मतलब मैं ये प्रिज्यूम कर सकता हूं कि आप लोगों के पास एक बेसिक फाउंडेशन है। किस चीज का फाउंडेशन है? आपको राइट्स के बारे में कुछ कुछ चीजें पता है, आपने देखा कि कैसे राइट्स का वॉलेशन हुआ इन तीनों कंट्रीज में, इन तीनों एरियाज में। अब हम क्या करते हैं, अब हम हमारे इस टॉपिक को आगे लेकर चलते हैं, आगे लेकर चलते हैं, अलग-अलग डायमेंशन से जोड़ेंगे राइट्स को, देखेंगे राइट्स कौन-कौन से हैं, कैसे हैं। तो बेसिकली यह जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपको राइट्स इन ए डेमोक्रेसी, तो आपको ये राइट्स की डेफिनेशन दूंगा, ऐसी डेफिनेशन दूंगा कि एकदम परफेक्ट डेफिनेशन है वो, ठीक है। उस डेफिनेशन को हम यहीं पे सीखेंगे, अभी इसी वीडियो में सीख लेंगे डेफिनेशन को, और उसी के साथ साथ में क्या होगा कि उसके पीछे रीजन भी समझ जाएंगे कि डेफिनेशन ऐसी है अगर राइट्स की तो क्यों है। काफी इंटरेस्टिंग डेफिनेशन है और बहुत, आ, बोलते हैं ना जिसे कि क्या कहते हैं, बहुत जस्टिफाइड डेफिनेशन है। क्लियर है, वो सीखेंगे। फिर अगली चीज और क्या सीखने वाले हैं हम, फिर अगली चीज और ये सीखने वाले हैं कि कुछ फिलोसॉफिकल बातें जैसे राइट्स, डेमोक्रेसी कैसे जुड़े हुए हैं आपस में, बेसिक स्पिरिट क्या है राइट्स की, इन सारी चीजों को हम समझ लेंगे। स्टार्ट करते हैं। देखिए, relation of the rights and democracy. अब राइट्स और डेमोक्रेसी के बीच में क्या रिलेशन है बताएंगे आप मुझे? जी हाँ, देखो हमने क्या देखा, सऊदी अरेबिया में भी देखा, क्या वहां पे लोगों के पास में अपने हिसाब से, uh, did they had right to choose their own religion, ठीक है, वो मतलब, अ, अपने धर्म को अपने हिसाब से प्रोपेगेट करना, प्रैक्टिस करना, ये कर पाते थे, कर सकते थे क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि वहां पे आपने देखा वहां पे मोनार्की थी, मोनार्की ने ये बोल दिया, मतलब मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चली आ रही थी, उन्होंने बोल दिया कि नहीं, आपको अगर, अ, सऊदी अरेबिया में रहना तो सिर्फ एक ही धर्म को क्या करना होगा, मानना होगा, you are required to follow single religion that was Islam, ठीक है। तो लेकिन ऐसा यहाँ पे डेमोक्रेसी में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हो और आपका कॉन्स्टिट्यूशन आपको बोल रहा है कि you are a secular country, आप धर्मनिरपेक्ष कंट्री है, तो फिर क्या होगा, फिर आपको, अ, आपके पास में एक लेजिटिमेसी आ गई ना कि आप डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं, आपके डेमोक्रेसी है, उस डेमोक्रेसी के चलते जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ये बोल रहा है क्या कि, अ, सेक्युलरिज्म है, सभी धर्मों की, अ, को प्रैक्टिस करने की आजादी है, तो आप क्लेम कर सकते हो। तो अगर आप रिलेशन देखें राइट्स का और डेमोक्रेसी का, तो सिंपल सा सीधा रिलेशन है क्या कि डेमोक्रेसी में you are free to claim rights. क्यों? क्योंकि democracy rests on the rights, एक तरह से अगर कहें तो। क्यों? क्योंकि लोगों की वैल्यू करती है, ठीक है, पीपल सेंट्रिक होती है डेमोक्रेसी और लोगों का अधिकार होना चाहिए, तो उस सेंस में, अ, अगर देखा जाए स्कोप, तो राइट्स का, आपके अधिकारों का स्कोप डेमोक्रेसी में बहुत ज्यादा होता है। क्लियर? तो अगर हम इसकी स्पिरिट समझें, ठीक है, what is the basic spirit of rights, अधिकारों की एक बेसिक मूलभूत भावनाएं क्या होती है, तो कुछ ऐसी है। Assurance not only on paper but in reality. Assurance होना चाहिए राइट्स में। आपको क्या एक थोड़ा सा एक अश्योरेंस मिल गया कि हाँ आपके अधिकार रहेंगे। और अब ये जो अश्योरेंस दी जा रही है तो it should not only on the papers, ठीक है, सिर्फ ऐसा नहीं है कि कागज पे लिख के दे दिया कि हाँ आपको अश्योरेंस है, बाकी क्या होना चाहिए वो आप रियल लाइफ में फील कर पाए उसे कि हाँ आपको अगर अधिकार दिए जा रहे हैं तो वो वास्तव में मिले हैं, ठीक है। Where at least minimum is guaranteed to everyone. अब यहाँ पे क्या है कि जो अश्योरेंस भी दिया जा रहा है, ठीक है, which should be in reality. अब इस अश्योरेंस में क्या दिया जाना चाहिए, where at least minimum is guaranteed to everyone. Everyone मतलब छोटा हो, बड़ा हो, अमीर हो, गरीब हो, कैसा भी इंसान हो, हर इंसान को कम से कम कुछ मिनिमम की तो गारंटी हो, कम से कम कुछ मिनिमम की गारंटी हो। मतलब हर इंसान को ये गारंटी है, आज देश में कोई भी रह रहा हो उसको ये गारंटी कि कोई भी मुझे ऐसे ही मार नहीं सकता है, ऐसे ही मार नहीं सकता मतलब जान नहीं ले सकता। क्यों? क्योंकि राइट टू लाइफ की जो अश्योरेंस है ये सभी को है ना, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, अमीर गरीब हो, कोई भी हो, हर इंसान को ये थोड़ा सा एक अश्योरेंस है कि उसका अधिकार है कि वो जिंदा रहे, ये उसका अधिकार है कि उसे सम्मान मिले। आया समझ में? तो राइट्स वही होते हैं, बेसिक स्पिरिट है कि सबको एक मिनिमम की गारंटी होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर ये तो थोड़ा सा कह सकते हैं कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है, इसकी डेफिनेशन से आप हमें एक्सप्लेन करो, तो डेफिनेशन से समझते हैं हम, ठीक है, how can we define it, ठीक है। तो व्हाट इज राइट्स, उसकी डेफिनेशन देखो, डेफिनेशन बहुत आ, मुझे बहुत अच्छी लगती है, मतलब पूरी नाइन्थ बुक में अगर ये देखा जाए तो ये डेफिनेशन अपने आप में पूरे एक चैप्टर को सम, समराइज कर देती है। क्या है? राइट्स आर रीजनेबल क्लेम्स, ठीक है, of a person recognised by society, ठीक है, इसे भी ध्यान रखना, recognised by society and sanctioned by laws. अब इसमें तीन चीजें हैं, मैंने तीनों चीजों को हाईलाइट कर दिया, ग्रीन है। राइट्स आर रीजनेबल क्लेम्स, ठीक है, फिर दूसरी चीज हाईलाइट क्या करिए, reasonable claims of a person recognised by society and sanctioned by laws. अब जरा एक एक शब्द को लेते हैं हम। देखो क्या है, राइट्स आपके रीजनेबल क्लेम्स होते हैं। रीजनेबल क्लेम्स का मतलब क्या है? अब आप ये बोलोगे कि सर आ, हमें क्या करना है, हमें आ, ये रोड पे से जो बच्चा जा रहा है इससे टॉफी छुड़ाना है, ठीक, वो बोलोगे ये हमारा अधिकार है, तो ये रीजनेबल है क्या? ये रीजनेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि आप किसी और के साथ में क्या कर रहे हो, गलत कर रहे हो, तो रीजनेबल नहीं है। तो आप जो भी क्लेम करोगे, ठीक है, आपका जो भी क्लेम है, आप बोल रहे हो सर मुझे आ, क्या चाहिए, मुझे आ, दस लाख रुपए चाहिए, लेकिन आप बोल रहे हो क्या कि दस लाख रुपए मैं क्या करूंगा, गवर्नमेंट मुझे दस लाख रुपए दे और किसी और से छुड़ा के दे दे, किसी और के बैंक अकाउंट में से मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दे, तो ये क्लेम तो है आपका, लेकिन क्या ये रीजनेबल है? रीजनेबल नहीं है ना। तो राइट्स क्या होते हैं हर इंसान के रीजनेबल क्लेम्स। अगर जैसे आप बोल रहे हो कि मुझे अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस करने की आजादी हो, तो आपके ओपिनियंस को एक्सप्रेस करने से आप किसी को एक तरह से ऐसा तो नहीं है कि किसी का कुछ गलत कर रहे हो, ठीक है। आप गाना गाना चाह रहे हो तो आपको गाना गाने की क्या है, आजादी होना चाहिए, वो आपका क्लेम है।
रीजनेबल क्लेम है, उसमें कोई गलत नहीं है। लेकिन अगर आप ये क्या बोल रहे हो कि government should allow me to sing a song at two P M, ठीक है, मतलब दो टू ए एम, तो दो बजे रात को मुझे गाना गाने की आज़ादी दी जाए छत पे खड़े होके, तो वो रीजनेबल नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि वो रीजनेबल इसलिए रहेगा क्योंकि आप दूसरों को डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो राइट्स आपके क्या होते हैं? Rights are reasonable claims of a person, ठीक है। जो भी आप क्लेम कर रहे हो आपको खुद सोचना चाहिए कि क्या वो आपको दिया जा सकता है, is it possible to provide you without disturbing others, ठीक है। तो वो होते हैं आपके rights, reasonable claims of a person. I hope आपको पहला टर्म समझ में आया, रीजनेबल क्लेम्स मतलब क्या होता है कि आप जिस भी चीज का क्लेम कर रहे हो कि ये मेरा अधिकार होना चाहिए, वो अधिकार ऐसा होना चाहिए कि वो दूसरे को परेशान ना करे, रीजनेबल होना चाहिए, शुड बी जस्टिफाइड। क्लियर? अब ये हो गया। उसके बाद में रिकॉग्नाइज्ड बाय सोसाइटी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आप जिस चीज को बोल रहे हो अधिकार है मेरा, तो इसे सोसाइटी भी रिकॉग्नाइज करें। जैसे आप क्या बोल रहे हो कि आप ये बोल रहे हो कि इस इंसान ने क्या करा, इस इंसान ने मेरे दस रुपए चोरी कर लिए थे तो मैं इस इंसान का मर्डर करना चाह रहा हूं, ठीक है। अब आप बोलोगे रीजनेबल है, मेरे दस रुपए चोरी कर लिए, लेकिन क्या सोसाइटी इस चीज को रिकॉग्नाइज करेगी? सोसाइटी क्या इस चीज को अप्रूव करेगी कि सोसाइटी ऐसा बोल देगी हाँ हाँ मर्डर करना सही है? नहीं बोलेगी ना। सोसाइटी में आपको समाज में रहना है तो थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना होगा। दस रुपए चुराए उससे आप बीस ले सकते हो फाइन के तौर पे, लेकिन आप किसी का मर्डर कर दोगे क्या would it be acceptable by the society? नहीं, सोसाइटी कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो आपके जो रीजनेबल क्लेम्स हैं उन क्लेम्स को सोसाइटी भी एक्सेप्ट करे। इसको और एक और एग्जाम्पल के थ्रू अगर समझे हम, जैसे क्या है कि आपका रीजनेबल क्लेम आपने क्या बोल दिया, आपने रीजनेबल क्लेम ये बोल दिया कि आ, मुझे वही एक्सप्रेस वाला, ठीक है, आपने बोल दिया I should have the freedom to express my opinions, आप अपने ओपिनियंस को एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, और सोसाइटी भी ये बोलती है हाँ कि आप बहुत अच्छे क्या हैं, कवि हैं। कवि मतलब समझते हो ना, जो पोएट्स होते हैं, तो आप बहुत अच्छे पोएट हो और आपको गवर्नमेंट पोइट्री पढ़ने नहीं देती, मतलब आपको आपके शोज करने नहीं देती है, तो आप क्या बोलोगे, ये मेरी फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन के अगेंस्ट जा रहा है, मैं आप कुछ एक्सप्रेस करना चाह रहा हूँ, कुछ बोलना चाह रहा हूँ, ये मेरा रीजनेबल क्लेम है। और सोसाइटी भी उस चीज को एक्सेप्ट रिकॉग्नाइज कर रही है कि हाँ ये अगर अपनी कविता सुना रहे हैं, एक अच्छे कवि है, तो आप गवर्नमेंट क्यों रोक रही है इन्हें? अगर समझ में तो समाज की अगर बात की जाए कि आप ऐसे क्लेम्स को उठाइए, आप ऐसी चीजों को बोलिए जो आप इन जनरल सोसाइटी के साथ इंजॉय कर सकें, ठीक है, सोसाइटी के साथ एंजॉय कर सके, तो वही वाली बात है, रिकॉग्नाइज बाय सोसाइटी। अब जैसे आ, आपको बड़ा अच्छा लगता है क्या कि दो बजे रात को आपको ऊपर छत पे खड़े होकर माइक लगाओ तो बहुत तेज तेज गाना गाना, लेकिन क्या सोसाइटी उस चीज को रिकॉग्नाइज करेगी कि आपका वो राइट्स होना चाहिए? नहीं करेगी ना, क्योंकि सोसाइटी को तो सोना है, आपको जागना है, तो हम क्या करें? सोसाइटी से कंफ्यूज ये मत हो जाना कि आप जिस सोसाइटी में रह रहे हो वाली सोसाइटी, सोसाइटी मतलब इन जनरल समाज उस चीज को अलाउ नहीं करेगा ना। तो it should be recognised by society and sanction by laws, ये इंपॉर्टेंट क्लॉज है। सैंक्शन बाय लॉज का मतलब क्या है कि मान लो आपका क्लेम भी रीजनेबल है, सोसाइटी भी मानती है कि हाँ ये होना चाहिए ऐसा, लेकिन अगर उसको लॉ के फॉर्म में सैंक्शन नहीं किया गया, अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है तो वो आपका राइट रहेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो कोई भी वायलेट कर देगा, लेकिन गवर्नमेंट उसके अगेंस्ट में एक्शन नहीं ले पाएगी। क्यों? क्योंकि वो लॉ में तो दिया ही नहीं है। तो मतलब जिस भी चीज को आप अधिकार बनाना चाह रहे हो उसे आप क्या कर दो, you should encode it into the laws, ठीक है। आप लॉज में जब उसे एनकोड कर दोगे तो उससे क्या होगा कि आप उस, अगर वो वायलेशन हो रहा है उस चीज का तो आप उसके अगेंस्ट में आवाज उठा सकते हो। अगर वो वायलेशन हो रहा है तो क्योंकि वो लॉ है तो जो वायलेट करेगा उसे पनिशमेंट मिल सकती है। आगे समझ में तो ये तीन मेजर कंपोनेंट्स है। क्या? Rights are the reasonable claims of a person recognised by society and sanctioned by laws. तीन चीजें हैं। अब जरा फटाफट मैं छुपा लेता हूं इसे और आप मुझे बताएंगे क्या डेफिनेशन क्या है। तो rights are the reasonable claims, ठीक है, ठीक है, किसके reasonable claims? Reasonable claims of a person. अब इस चीज को वैसे ही जोड़ो आप, आपके क्लेम्स तो है लेकिन it should be recognised by the society and sanctioned by the law. हो गया ना यहीं पे याद? अ, अच्छी डेफिनेशन थी, तो I hope, I hope you got the definition. और इस तरह से आप भी खुश हो रहे होंगे कि हाँ जी बढ़िया डेफिनेशन हमारे को, आ, समझ में आ गई है, याद हो गई है। तो ये डेफिनेशन याद रखना क्योंकि अगर क्वेश्चन आता है तो डायरेक्ट हमको ऐसे ही लिखना है। क्लियर? अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में इसे और आ-, अच्छे से समझेंगे, आगे समझेंगे कि हमें राइट्स की जरूरत होती क्यों है, why do we need rights. Clear है? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet Brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website Magnet Brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे why do we need rights in a democracy. पिछले वीडियो में मैंने आपको कुछ राइट्स के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन बताई थी, बेसिक इंफॉर्मेशन के साथ साथ में एक एक्सपर्ट डेफिनेशन बताई थी। क्लियर है? तो I hope आपने उस वीडियो को फॉलो किया है। अभी अब हमने राइट्स को तो समझ लिया, राइट्स की डेफिनेशन को तो समझ लिया। अब सवाल हमारे सामने ये आता है कि राइट्स की डेफिनेशन जानने के बाद में आप ये पूछोगे कि अधिकार की जरूरत क्यों होती है, why do we need rights, ठीक है, और डेमोक्रेसी में राइट्स की क्यों जरूरत होती है। तो आइए अब हम क्या करेंगे, इस वीडियो में आपको वो सारी चीजें मैं क्लियर कर दूंगा। तीन पॉइंट्स पर डिस्कस करेंगे हम, पांच मार्क्स का क्वेश्चन आएगा आपको डायरेक्ट, क्या कि why do we need rights, what are the, what are the needs of rights, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन अगर आता है तो आपको या मतलब कंटेंट पूरा हम डिस्कस करेंगे कि क्या आंसर में लिखना है। क्लियर है? तो राइट्स इन डेमोक्रेसी, अगर बात की जाए डेमोक्रेसी में राइट्स की, तो राइट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं डेमोक्रेसी में। अब बहुत इंपॉर्टेंट क्यों होते हैं, मैंने जोर दिया बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, देखो कि अगर आप डेमोक्रेसी के सस्टेनेंस की बात करते हैं कि डेमो, डेमोक्रेसी आपकी सस्टेन कर जाएगी आगे, आगे तक, तो sustenance of democracy depends on rights, ठीक है। डिपेंड्स ऑन राइट्स का मतलब क्या है कि आप अगर एक डेमोक्रेसी, मतलब आप ऐसे चिल्ला रहे हो कि हमारी कंट्री डेमोक्रेटिक कंट्री है, हमारी कंट्री में डेमोक्रेसी है, We are living in a democratic country. तो उसके लिए क्या है, उसके लिए आपको कुछ बेसिक राइट्स तो होना ही चाहिए, मतलब वो प्री कंडीशन है, मतलब ये अधिकार अगर नहीं होंगे तो आपकी कंट्री में डेमोक्रेसी कहलाएगी ही नहीं ना। एग्जाम्पल देता हूं, जैसे हमने सऊदी अरेबिया पढ़ा, ठीक है। अब सऊदी अरेबिया में लोगों के पास में वोटिंग राइट होगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि वो डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, वहां पे मोनार्क है, वहां पे मतलब एक तरह से राजा रूल कर रहा है, तो लोग वोट की तो बात ही नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि हमारी कंट्री में वोट मिल भी जाएगा तो रहना तो राजा ही है ना। तो उस सेंस में क्या है, अ, अगर आप डेमोक्रेसी में रह रहे हैं और डेमोक्रेसी में अगर आप बात करेंगे why do we need rights in democracy, तो डेमोक्रेसी की बेसिक स्पिरिट क्या है, कुछ राइट्स, जैसे right to vote, right to vote होगा तभी तो आपकी कंट्री डेमोक्रेटिक कंट्री कहलाएगी। अगर आपकी कंट्री में राइट टू वोट ही नहीं है तो क्या आपकी कंट्री डेमोक्रेटिक कह-, कंट्री कहलाएगी? नहीं कहलाएगी। इसलिए आया समझ में? तो sustenance of democracy depends on rights. तो कौन-कौन से राइट्स, जैसे right to vote, right to express, ठीक है, right to form political parties, these are the basic core ideas of, uh, uh, कह सकते हैं, these are the basic core ideas of democracy. Democracy can not survive without, uh, this rights. तो उस सेंस में हम क्या कहते हैं कि अगर आपको आपकी कंट्री को डेमोक्रेटिक कंट्री बोलना है, then you are obliged to give some rights to the citizens, ठीक है, you are bound to give some rights. तो और ये राइट्स कौन से होंगे वो मैंने आपको बताया, जैसे right to vote, right to express, right to form political parties. Clear है? तो ये पहला पॉइंट हमने समझा कि क्यों हमें राइट्स की जरूरत होती है। क्यों? क्योंकि राइट्स होंगे तभी आपकी कंट्री में डेमोक्रेसी सस्टेन कर पाएगी। सस्टेनेंस की अगर बात की जाए तो डेमोक्रेसी की सस्टेनेंस के लिए आपको अधिकारों की बहुत ज्यादा सख्त जरूरत होती है। क्लियर? दूसरा पॉइंट देखें, rights protect minority from the operation of majority. दो चीजें आ गई यहाँ पे, माइनॉरिटी, मेजोरिटी, और तीसरी मेरी तरफ से ले लो ऑपरेशन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको समझना है कि कंट्री है, जैसे जंगल होता है, ठीक है, अब जंगल में कोई अधिकार नहीं होते, जंगल में कोई अधिकार नहीं होते तो आपको दिखता है कि जो एक हिरण रहता है उस हिरण को शेर के हाथों क्या करना पड़ता है, मरना पड़ता है। मतलब शेर शिकार कर लेता है हिरण का, या फिर हिरण शेर का शिकार करती है, शेर हिरण का शिकार करता है, ठीक है। तो यहाँ पे शिकार होना तो तय है हिरण का, तो हिरण हमें क्या दिख रहा है, एक तरह से देखें हिरण कमजोर है, तो कमजोर होने के कारण हम उसको माइनॉरिटी वाले सेक्शन में डाल देते हैं कि वो कमजोर है। क्लियर? और शेर को मतलब शेर मजबूत है, शक्तिशाली है, तो हमने उसको मेजोरिटी बना दिया। तो हमेशा यह क्या रहता है कि जो ताकतवर होते हैं, अब यहाँ पे ड-, जैसे अगर आप वो तो जंगल की बात करें, कंट्री की बात करें, तो अगर 10 लोग हैं और 10 के सामने एक है तो दिखती बात है कि एक कमजोर कहलाएगा, वो माइनॉरिटी हो गया, और 10 संख्या में ज्यादा इसलिए वो मेजोरिटी हो गए। तो हमेशा ये पॉसिबिलिटी रहती है क्या, जैसे अगर आप बात कर रहे हैं कि जंगल की, तो जंगल में क्या पॉसिबिलिटी, वहां पे कोई राइट्स नहीं है, कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, वहां पे सिर्फ एकमात्र रूल चलता है, क्या, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो फिट है, जो हमने कहां पढ़ा था। देखो चीजें इंटर रिलेट करा करो, ऐसे ही तो यही तो मजा है सोशल साइंस का, हमने हिस्ट्री में भी पढ़ा था ना ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, वही चीज यहाँ पे है कि फिट कौन दिख रहा है ज्यादा, मेजोरिटी, क्यों? क्योंकि उनकी स्ट्रेंथ ज्यादा है। तो इस सेंस, इस सेंस में मेजोरिटी क्या करेगी, मेजोरिटी इस सेंस में अपनी पावर को बढ़ाने के लिए माइनॉरिटीज के ऊपर क्या करेगी, माइनॉरिटीज के ऊपर अत्याचार कर सकती है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें अगर प्रोटेक्ट करना है माइनॉरिटीज को, अब आप डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हो तो आपको सबको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, सबको प्रोटेक्शन देना पड़ेगी, ठीक है। तो minority rights protects minority from the oppression of majority. तो अगर आपको माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट करना है किससे, ऑपरेशन ऑफ मेजोरिटी, मेजोरिटी के अत्याचारों से अगर आपको क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है माइनॉरिटी को, तो उस सेंस में आपको क्या करना होगा, उस सेंस में आपको ये ध्यान रखना होगा कि आप राइट्स दे दें। किसे राइट्स दे दें? राइट्स दोनों को मिलना चाहिए, माइनॉरिटीज को भी मेजोरिटीज को भी, लेकिन राइट्स रहेंगे तो माइनॉरिटीज के लिए ज्यादा फायदा है, ताकि वो क्या हो, ताकि मेजोरिटी के अत्याचारों से बच सके। अगर मेजोरिटी ये सोच ले कि हाँ हमें एक्सप्लॉइट करना है माइनॉरिटीज को, तो वो ये करने से पहले चार बार पहले सोचे। क्यों? क्योंकि माइनॉरिटीज के पास अगर राइट्स होंगे और उनके राइट्स का वायलेशन होगा तो जो वायलेट कर रहा है उसे पनिशमेंट मिलेगी। आया समझ में? वही चीज होती है, जैसे क्या होता है कि एक फैमिली में ऐसा होता है ना कि छोटे भाई बहन जो रहते हैं, तो बड़े भाई बहन बड़े अत्याचारी होते हैं, वो क्या करते हैं, वो एक्सप्लॉइट कर लेते हैं छोटे भाई बहन को, ठीक है, सामान छुड़ा लेते हैं, पैसे छुड़ा लेते हैं, सारी चीजें आपके साथ हुआ है तो बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। तो उस सेंस में क्या होता है, उस सेंस में लेकिन आपके पास पेरेंट्स होते हैं, पेरेंट्स के सामने सारी चीजें न्यूट्रल होती है। अगर आपके साथ अत्याचार हो रहा है तो आप क्या करते हो, अपने राइट्स का वो इस्तेमाल करते हो कि गलत हो रहा है। तो उस सेंस में क्या होता है कि राइट्स आपको हमेशा प्रोटेक्ट करते हैं। Clear? Rights ensure that majority can not do whatever it likes, ठीक है। अब अधिकार होंगे, अधिकारों के लिए आपको क्या होगा, प्रोटेक्शन मिलेगा। तो उसके चलते आप इस चीज को इंश्योर कर सकते हो कि majority can not do whatever it likes, ठीक है। मेजोरिटी को जैसा लग रहा है वो वैसा ना करे, उसे भी डर के रहना पड़े, माइनॉरिटीज की भी क्या करना पड़े, रिस्पेक्ट करना पड़े, ठीक है। तो ये दूसरा कारण हो गया कि हमें क्यों राइट्स की जरूरत होती है। तीसरा कारण समझते हैं। देखिए, rights protect citizens against the government also. अब देखो क्या होता है, आप यहां पे देखोगे कि मेजोरिटी माइनॉरिटी के ऊपर अत्याचार ना करें, इस चीज का, इस चीज को राइट्स इंश्योर करते हैं, और अगर वायलेशन होता है तो कौन रिस्टोर करने में मदद करता है, गवर्नमेंट। मतलब गवर्नमेंट क्या देखती है ये कि कोई भी मेजोरिटी कम्युनिटी माइनॉरिटी कम्युनिटी को डराए धमकाए ना, ठीक है, गवर्नमेंट देखती है। अब सवाल एक ये आता है कि अगर ऐसा हो कि गवर्नमेंट खुद ही लोगों को परेशान कर रही हो, जैसे हुआ था, कहां हुआ था, कोसोवो में देखा था ना हमने, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर था, उन्हीं की गवर्नमेंट थी, उन्हीं की आर्मी थी, और उन्हीं की आर्मी ने उन्हीं की गवर्नमेंट में उन्हीं के देश के लोगों को क्या कर दिया, परेशान किया, मारा, अल्बेनियंस की जान ली गई। तो वो तो भी, वो भी तो यूगोस्लाविया के ही लोग थे, उन, उन्होंने भी कहीं ना कहीं वोट दिया होगा, जब भी जाके तो मिलोशेविक क्या बने होंगे, लीडर बने होंगे। तो इस सेंस में हमने क्या देखा कि यहाँ पे तो गवर्नमेंट खुद एक्सप्लॉइट कर रही है, तो आपको तब भी प्रोटेक्शन की जरूरत होगी। जी हाँ, तो वह काम करते हैं rights. Rights protect citizens against the government also. जैसे गवर्नमेंट आल्सो क्यों प्रोटेक्शन की जरूरत है, तो ये सिंपल सी चीज है। Sometime elected government may also attack the rights of their own citizens. Example Kosovo में जैसा हुआ, ठीक है, जो इलेक्टेड गवर्नमेंट होती है वो भी अपने सिटीजन्स के राइट्स के ऊपर हमला कर सकती है। जैसे एक एग्जांपल देते हैं, क्या आज जैसे इंडियन कंटेक्स्ट में अगर हम देखें, इंडियन कंटेक्स्ट में आप सारी चीजें स्मूथली चल रही है। अब गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट एक लॉ ले आती है क्या कि गवर्नमेंट इस तरह से बोल देती है कि आप कोई भी अपना स्टेट छोड़ के बाहर नहीं जा पाएगा, तो आपका जो कह सकते हैं फ्रीडम ऑफ मूवमेंट जो है, ठीक है, फ्रीडम टू Freely move in the any part of country वाली जो आपकी आज़ादी है, जो फ्रीडम है, आपका जो राइट है, इसके ऊपर क्या कर दिया, गवर्नमेंट ने इंक्रोच कर दिया, गवर्नमेंट ने लॉ लिया ये। अगर मान लो आप मध्य प्रदेश से या फिर कहीं भी जहाँ भी रह रहे हैं, आप वहाँ से बाहर निकल के जाते हैं, आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपका राइट वॉलेट हो रहा है, और वॉलेट करने वाला कौन है, वॉलेट करने वाला गवर्नमेंट है। तो राइट्स हैं अगर आपके पास, आपके कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स दिए तो आप जुडिशरी के पास जाएंगे और आप आवाज उठाएंगे किसके अगेंस्ट में, आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट में भी आवाज उठा सकते हैं। आया समझ में? तो इस सेंस में हमें क्या होना, हमें मतलब हमारे हमारी कंट्री में प्रोविजन है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है क्या कि राइट्स जो हैं वो राइट्स आपको सिर्फ मेजोरिटी से ही प्रोटेक्शन नहीं देते, राइट्स आपको गवर्नमेंट से भी प्रोटेक्शन देते हैं, क्योंकि देश में सबसे ज्यादा पावरफुल कौन होता है पता है? देश में सबसे ज्यादा पावरफुल गवर्नमेंट ही होती है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास सारी चीजें, सारे रिसोर्सेज, सारा मैकेनिज्म, सारी इंस्टीट्यूशंस होती है। तो उस सेंस में हमें गवर्नमेंट से भी प्रोटेक्शन की जरूरत है। एक इंडिविजुअल तो बहुत छोटा रहता है गवर्नमेंट के सामने, तो राइट्स हैं तो राइट्स इंडिविजुअल को क्या करते हैं, एम्पावर करते हैं। फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं तो they are really empowering empowering the individuals. Clear? तो therefore some rights need to be placed higher than the government. तो जो आपके अधिकार है वो गवर्नमेंट से भी ऊपर होते हैं, जिन्हें गवर्नमेंट भी वायलेट नहीं कर सकती है। क्लियर? तो I hope आपको ये समझ में आया why do we need rights in a democracy. एक अच्छा सा सुंदर सा आंसर लिख सकते हैं अब आप इस चीज पे अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो। क्लियर है? अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, तो मैंने आपको why do we need rights बता दिया है, राइट्स की बेसिक डेफिनेशन बता दी है। तो अब हम देखेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन कौन से राइट्स हैं। आप भी सोचिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास कौन कौन से राइट्स हमें दिए गए हैं। क्लियर? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे rights in the Indian constitution. Heading को समझिए आप, rights in the Indian constitution, मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमें कौन कौन से अधिकार दिए हैं वो पढ़ने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? इससे पहले वाले वीडियो में हमने पढ़ा था why do we need rights in a democracy. तो हमने वहां पे ये सीखा था हमें जरूरत क्या होती है। अब जरूरत तो हमने समझ ली है, अब हम देखेंगे हमें दिए कौन कौन से अधिकार गए हैं। ठीक है, what are the rights given to us in our constitution. Our constitution मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडिया में ही रह रहे हो ना आप, ठीक है। अगर कोई पाकिस्तान से या फिर नेपाल, भूटान, आजू बाजू की कंट्री से हो, वीडियो देख रहा हो तो बता दीजिएगा। क्लियर? अब देखते हैं हम आगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स की क्या जरूरत है। तो if we go by the definition, जो डेफिनेशन हमने क्या करा था पिछले कुछ वीडियोस में हमने डिस्कस करी थी, उस डेफिनेशन को एक बार जरा फिर से रिकॉल कीजिए तो इसी बहाने आपका टेस्ट भी हो जाएगा। आपने डेफिनेशन देखी है, मैंने आपको वीडियो में ही याद करवाई थी। Rights are the reasonable claims of a person फिर क्या है, accepted by the, recognised by the society and sanctioned by the law. तो हमारी डेफिनेशन में एक शब्द क्या आया था, सैंक्शन बाय लॉ। तो अब सैंक्शन बाय लॉ का मतलब क्या होता है कि उसे लॉ ने गारंटीड करा है कि हाँ आपको ये जो अधिकार हैं, आपके अधिकार कब बनेंगे, जब आपको वो लॉ गारंटी करेगा उस चीज की। मतलब आपका, आपके देश का जो कानून है वो आपको ये अलाउ कर रहा है कि हाँ ये आपके अधिकार है, अगर इसका वॉयलेशन होगा तो आपको रिस्टोर करके देंगे, जो वॉयलेट कर रहा है उसे पनिशमेंट देंगे, तभी तो वो आपके अधिकार कहलाएंगे ना। तो उस सेंस में क्या है, हमने डेफिनेशन में समझा था चीजों को कि rights are the reasonable claims of a person, ठीक है, recognised by the society and sanctioned by the law. मतलब इसे क्या मिलती है, एक लीगल बैकिंग मिलती है आपके राइट्स को। अब लीगल बैकिंग मिलती है and rights are mentioned in our constitution and therefore we respect them, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए उन्हें एक लीगल बैकिंग मिली हुई है और इन्हीं सभी कारणों से हम क्या करते हैं, राइट्स को रिस्पेक्ट करते हैं। ये भी कह सकते हो हम डरते भी हैं लोगों राइट्स को वायलेट करने से, क्यों? क्योंकि राइट्स वायलेट करेंगे तो पनिशमेंट मिलेगी, तो उसके चलते आप मतलब जैसा समझना चाहो, ठीक है, सोफिस्टिकेटेड टर्म में अगर सुनना चाहते हो तो बोल दो कॉन्स्टिट्यूशन में दिए इसलिए हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, और रियलिटी क्या है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में दिए वायलेट करोगे तो पनिशमेंट मिलेगी, इसलिए हम भी क्या करते हैं, लोगों के राइट्स की, दूसरों के राइट्स की रिस्पेक्ट करते हैं। क्लियर है? तो ये हमने देखा कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरह से कुछ राइट्स को मेंशन किया गया है। ये कुछ एक कह सकते हैं एक डायमेंशन, एक पर्सपेक्टिव है कि हमें राइट्स की रिस्पेक्ट क्यों करना पड़ती है और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में राइट्स हैं तो वह कैसे हैं। अब देखते हैं कौन से राइट्स हैं जो हमारे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Some rights are fundamental to our life and are given life are given special status, they are called fundamental rights. अब देखो क्या है fundamental to our life. Fundamental to our life का मतलब क्या होता है, सिंपल सी चीज है, बहुत सिंपल सी है कि कुछ अधिकार ऐसे होते हैं जो आपके सस्टेनेंस के लिए, आपका जीवन यापन करने के लिए आपको बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, जैसे राइट टू लाइफ, ठीक है। अगर आपको जिंदा रहना है तो आपको अधिकार होना चाहिए रहेगा कि आपकी लाइफ कोई भी ऐसे ही यूं ही ना छीन सके आपसे। क्यों? क्योंकि अगर आपको कोई भी मार देगा तो फिर आ, ऐसे मतलब आपकी अगर लाइफ की वैल्यू नहीं होगी तो आपको तो कोई भी यूं ही मार सकता है, आया समझ में? तो उस सेंस में क्या है कि कुछ अधिकार ऐसे होते हैं जो आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा फंडामेंटल होते हैं, बहुत ज़्यादा फंडामेंटल होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, बेसिक होते हैं, उनके बिना आप जिंदा नहीं रह सकते हो। तो ऐसे राइट्स जो होते हैं, अच्छा आप मुझे बताइएगा, चलो एक मतलब एक तरह से अपन करते हैं कि इंटरेस्टिंग कमेंट सेक्शन में आपसे आंसर देखना चाहूंगा कि आपको क्या लगता है आपके लिए सबसे ज्यादा फंडामेंटल राइट क्या है, ठीक है। मतलब आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए, आपके सस्टेनेंस के लिए कौन सा राइट सबसे बेसिक राइट्स की कैटेगरी में आता है, आप सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मतलब क्या आपको ऐसा लगता है कि यह अधिकार तो होना ही चाहिए, यह अधिकार अगर मुझसे कोई छीन लेगा तो मैं इस अधिकार के बिना जी नहीं पाऊंगा। आ, तो इसमें एक एक्सेप्शन क्या छोड़ना है आपको, राइट टू लाइफ छोड़ के। क्यों? क्योंकि राइट टू लाइफ सभी लिखेंगे वैसे तो। राइट टू लाइफ के अलावा मतलब सेकंड नंबर पे आपका कौन सा राइट है जिसे आप बहुत एसेंशियल समझते हैं अपने जीवन को जीने के लिए। क्लियर है आपका होमवर्क है, आप बताएंगे सभी लोग। तो Some rights are fundamental to our life, are given special status and they are called as fundamental rights. और ऐसे अधिकार जो आपकी लाइफ के लिए बहुत बेसिक होते हैं, फंडामेंटल होते हैं, इन्हें स्पेशल स्टेटस दिया जाता है और इन राइट्स को क्या कहा जाता है? फंडामेंटल राइट्स कहा जाता है। सिक्स्थ, सेवन्थ, एट्थ पढ़ते पढ़ते आए हैं, 9th में पढ़ेंगे हम फंडामेंटल राइट्स को, ठीक है। हर class में कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट्स मिल ही जाते हैं Civics में। तो ये फंडामेंटल राइट्स कौन-कौन से हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात की जाए कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन-कौन से फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, तो राइट टू इक्वालिटी, मतलब देखो क्या है, एक पूरी सीरीज है कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 13 से लगा के 32 तक, ठीक है। तो अब उस पूरी सीरीज में आपको बहुत सारे एक एक आर्टिकल का एक एक वो है, लेकिन अगर बेसिकली देखें तो वो सारे आर्टिकल्स इन छह राइट्स की बात करते हैं। तो हमने क्या एक ब्रॉड कैटेगरी बना दी है छह राइट्स की। उन छह राइट्स में हमारे पूरे आर्टिकल आते हैं और उन आर्टिकल के हिसाब से आपको अधिकार दिए गए हैं। तो जैसे राइट टू इक्वालिटी की बात करते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, 14, 15, 16 ऐसा कुछ, तो वो राइट टू इक्वालिटी आ गया। फिर राइट टू फ्रीडम आ गया, फिर राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। तो हम एक एक करके स्पेसिफिक डिस्कस करेंगे सारे राइट्स को, स्पेसिफिक सब हेड्स, हेडिंग सब डिस्कस करेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैं आपको इस वीडियो में सिर्फ एक आउटलाइन बता रहा हूं कि कौन-कौन से राइट्स दिए हैं। तो राइट टू इक्वालिटी दिया है, राइट टू फ्रीडम दिया है, ठीक है। राइट टू फ्रीडम समझते हैं ना, आजादी, आजादी का अधिकार। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन मतलब आपको कोई लूट नहीं सकता, आपको कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता है। फिर right to freedom of religion, right to freedom of religion मतलब धर्म की आजादी दी है, उसे भी हम डिस्कस करेंगे। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, आपके कल्चर को प्रिजर्व करने की, आपके education सिस्टम को प्रिजर्व करने की आजादी दी है, कैसे दी है वो मैं आपको बताऊंगा स्पेसिफिक वीडियो में, ठीक है। अब राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज सबसे इंपॉर्टेंट ये है। सबसे इंपॉर्टेंट क्यों है, मैंने ऐसा क्यों कहा सबसे इंपॉर्टेंट ये है, क्योंकि ये सारे राइट्स अगर आपके वॉयलेट होते हैं तो इनके वॉयलेशन के अगेंस्ट में आपको क्या रिस्टोरेशन मिले, मतलब आपको जस्टिस मिले, वो भी आपका फंडामेंटल राइट है। मतलब वो भी अपने आप में एक अधिकार है, एक, एक, अ, मौलिक अधिकार है कि अगर आपके इन राइट्स को वॉयलेट किया जाता है तो आपको उसके अगेंस्ट में जस्टिस मिले, ये भी आपका फंडामेंटल राइट है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वो वाला राइट है, ठीक है। तो इन छह राइट्स को हम डिस्कस करने वाले हैं हम हमारे पूरे चैप्टर में। क्लियर? तो मैंने आपको अभी तक अगर एक रिकैप करें तो कुछ केस स्टडीज पढ़ी है, राइट्स का बेसिक मीनिंग डेफिनेशन समझाया है, क्यों जरूरत होती वो समझाया है। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन-कौन से राइट्स हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम एक राइट से स्टार्ट करेंगे, राइट टू इक्वालिटी से, एक एक करके सारे राइट्स को हम समझते जाएंगे। क्लियर है? Right to equality is going to be our next topic. इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे राइट टू इक्वालिटी के बारे में। पिछले video में मैंने आपको क्या बताया था? पिछले video में मैंने आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दी थी किस चीज के बारे में कि हमें जरूरत क्यों होती है राइट्स की, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन-कौन से राइट्स दिए गए हैं, राइट्स क्या होते हैं। तो पिछले कुछ वीडियोस में हमने ये सारी चीजें डिस्कस कर चुके थे। अब हम पढ़ेंगे एक एक राइट्स को अलग-अलग करके पढ़ने वाले थे। तो अब हमारा जो पहला राइट है वो है राइट टू इक्वालिटी, ठीक है, यहां से स्टार्ट करते हैं। राइट टू इक्वालिटी आपको क्या समझ में आता है? I hope 9th class में आ गए, अब तक पढ़ते पढ़ते इतना समझ में आ गया, इक्वालिटी यानी समानता, कि सबको इक्वली ट्रीट किया जाए, ठीक है, बहुत अच्छी चीज है। अब सबको इक्वली ट्रीट किया जाए तो वहां पे एक इंपॉर्टेंट, अ, अ, वहां पर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट किस चीज का है? वहां पे एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है रूल ऑफ लॉ का। ये रूल ऑफ लॉ क्या होता है? ये लॉ मैंने जैसे ऊपर लिख दिया है, अब ऊपर लिखा है इस चीज को, अ, दोनों एंड पे समझना, ऊपर लिखा है और लॉ सबसे ऊपर भी होता है। रूल ऑफ लॉ का मतलब ही यह होता है, क्या होता है देखो मैं समझाता हूं। देखिए क्या होता है कि आप एक देश में अगर जी रहे हैं तो अब उस देश में क्या होता है कि सरकारें आती हैं चले जाती हैं, ठीक है, अ, हर बार, अ, मतलब हर बार इलेक्शन में जैसे लोग कंटेस्ट करते हैं, कोई प्राइम मिनिस्टर बनता है कोई नहीं बनता है, वो प्राइम मिनिस्टर कुछ समय रहता है चेंज हो जाता है, प्रेसिडेंट कुछ समय के लिए बनते हैं चेंज हो जाते हैं। तो हम क्या देखते हैं कि प्रेसिडेंट कल कोई और था, आज कोई और है, कल कोई और होगा, ठीक है। लेकिन प्रेसिडेंट की जो पोस्ट थी, जो पावर थी, जो पोजीशन थी, वो कल भी वही थी, आज भी वही है, आगे भी वही रहेगी। तो सेंस में हम क्या देखते हैं कि राइट टू इक्वालिटी और रूल ऑफ लॉ में एक बहुत गहरा कनेक्शन है। अभी तक समझ नहीं आया है, अब मैं समझाता हूं। रूल ऑफ लॉ मतलब सिंपल सी चीज है कि आप क्या कर रहे हो, आप, आ, सारी चीजें जो है वो इंसान के द्वारा नहीं की जा रही है, सारी चीजें जो होगी वो किसके द्वारा होगी, लॉ के द्वारा होगी, ठीक है। Law should be the superior, सबसे ऊपर क्या होना चाहिए, सबसे ऊपर होना चाहिए लॉ। क्यों? क्योंकि आप इंसान तो बदल जाएगा और इंसान को अगर सारी पावर दे दोगे आप तो इंसान अपने मोटिव के हिसाब से चीजें नहीं करने लगेगा, वो ये नहीं देखने लगेगा कि क्या उसे फेवर दे रहा है, वो वैसा करेगा, वो अपने अगेंस्ट में जाके क्यों करेगा कुछ भी। लेकिन कानून है और कानून सबको अगर कानून का मतलब रूल ऑफ लॉ है, अगर कानून के हिसाब से सारी चीजें गवर्न होगी तो उसके चलते क्या होगा, लॉ ये थोड़ी ना देखेगा कि कौन प्राइम मिनिस्टर है, कौन पावर में है, कौन पावर में नहीं है, वो तो सबको इक्वली ट्रीट करेगा ना। इस सेंस में क्या होना चाहिए, कोई पर्सन सबसे ऊपर नहीं होना चाहिए, पर्सन की पोजीशन सबसे ऊपर नहीं होना चाहिए, all thing should be govern by the law, law सबसे ऊपर होना चाहिए। यही होता है रूल ऑफ लॉ। दो चीजें होती है, देखो क्या होता है कि अभी आप 9th में 10th में और आगे पढ़ोगे चीजों को, 11th में आप ह्यूमैनिटीज अगर लेते हो तो और पढ़ोगे, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, आपकी फाउंडेशन जो है ना, फाउंडेशन यहीं से बनती चलती है और आपको इन चीजों को बहुत अच्छे से समझ लेना चाहिए। कल को जब आप पढ़ें तो आप एक फाउंडेशन के साथ में पढ़ें, आपको ज्यादा मजा आएगा, ज्यादा चीजें अच्छी बेहतर तरीके से समझ में आएगी और मैं वही कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो अब देखो क्या होता है, दो चीजें होती है, रूल ऑफ लॉ होता है, एक रूल बाय लॉ होता है। रूल ऑफ लॉ का मतलब क्या होता है कि आप जो भी कर रहे हैं वो एक पहले से प्रीडिफाइंड सेट ऑफ लॉज है, कानून है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके हिसाब से हो रहा है, तो वो सबको इक्वली ट्रीट करेगा। अब अगर रूल बाय लॉ होता, ठीक है, रूल ऑफ लॉ यहां पे लिखा है, मैं बोल रहा हूं रूल बाय लॉ होता अगर, तो उसमें क्या होता है कि एक इंसान लॉ बना देता और बोलता है I am ruling by the law, वो गलत होता है। क्यों? क्योंकि इंसान फिर वही लॉ बनाएगा जो उसको फेवर दे रहे होंगे ना। तो उस सेंस में क्या सही है, रूल ऑफ लॉ सही है। क्यों? क्योंकि ये सबको इक्वली ट्रीट करता है। तो right to equality is derived from the concept of rule of law. Rule of law रहेगा तभी राइट टू इक्वलिटी हम एक्सरसाइज कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि कानून सबको क्या करेगा, इक्वली ट्रीट करेगा। आया समझ में? अच्छी चीज है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये वही सारा सबको समझा रहा है। Law applies in the same manner to all. It means that no person is above the law. Law जो है वो सबके ऊपर सेम मैनर में अप्लाई होता है। मतलब ऐसा नहीं कि आप किसी को क्या बोल रहे हैं, फेवर दे रहे हैं, किसी को फेवर नहीं दे रहे हैं। ठीक है, जो भी इंसान है, हर इंसान को क्या होगा, हर इंसान के ऊपर लॉ सेम मैनर में अप्लाई होना है। जैसे कि एग्जांपल देता हूं कि एक बहुत करोड़पति इंसान है, उसने एक मर्डर किया और एक गरीब इंसान ने मर्डर किया, तो दोनों को सेम लॉ के थ्रू प्रोसिक्यूट किया जाएगा, दोनों को सेम कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू, दोनों के ऊपर सेम मुकदमा चलेगा। ये मतलब ये थियोरेटिकल बातें हैं। और अब आप बहुत सारे बच्चे जो अभी बोलते हैं जैसे युवा जोश है, तो आप लोग क्या बोलोगे, सर ऐसा कहाँ होता है, ग्राउंड रियलिटी तो अलग है, जिसके पास पैसे होते हैं वो बच के निकल जाता है। तो प्रैक्टिकली क्या हो रहा है वो एक अलग मैटर ऑफ डिबेट है। बाकी हमें जब समझना है चीजों को, ऐसे समझना है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया है, ठीक है, कि law applies in the same manner to all. और ऐसा होता भी है बहुत बार कि इंसान कितना भी बड़ा हो कितना भी छोटा हो, अगर वो कुछ गलत करता है तो उसे सजा मिलती है, सजा वैसे ही मिलती है जैसे वो एक छोटे इंसान को सजा मिलेगी। आया समझ में? Law applies in the same manner to all, it means that no person is above the law. मतलब सबसे ऊपर कौन है, लिख दिया हमने, सबसे ऊपर लॉ है इस सेंस में। मतलब किसी भी इंसान को हम बड़ा या छोटा कंसीडर नहीं करते हैं, सबसे बड़ा लॉ है और लॉ के हिसाब से जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है। क्लियर? अब देखो क्या है, all citizens are subject to same law. अब इस चीज को समझना क्या है, all citizens are subject to same law का मतलब यह है कि जितने भी लोग हैं, ठीक है, जितने भी लोग हैं उन्हें क्या करना होता है, उन्हें एक ही कानून के दायरे में रहकर चीजों को करना होता है। मतलब आप वॉयलेट करोगे तो आपको भी उतनी फाइन देना पड़ेगी, आप वॉयलेट करोगे आपको भी उतनी फाइन देना पड़ेगी, irrespective of the fact that whether you are rich, whether you are poor, whether you are small, whether you are big. ठीक है, आप कहीं भी हैं, कुछ भी हैं, आपको क्या करना होगा, you are subject to the subjected to the same laws, आपके ऊपर एक ही कानून लागू होने वाला है। क्लियर? एग्जाम्पल गिवन, जैसे प्राइम मिनिस्टर फेसिंग ट्रायल, तो ऐसा हमने देखा है कि अगर लॉ वॉयलेट होते हैं अगर किसी भी तरह से, या फिर जो बात की जाती है लॉज कैसे काम करते हैं, तो हर इंसान को इक्वली ट्रीट करते हैं। हमारी कंट्री में प्राइम मिनिस्टर्स ने भी ट्रायल फेस की है, प्राइम मिनिस्टर्स ने ट्रायल फेस की है। What I mean by this कि जैसे नरसिम्हा राव थे, ठीक है, तो उन्हें क्या हुआ, उनके ऊपर मुकदमा चला, उन्हें आरोपी ठहराया गया, ठीक। वैसे इंदिरा गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थी उस समय पे क्या है, उस समय पे उनके ऊपर मुकदमा चला, उन्हें भी जाना पड़ता था कोर्ट में, अपने मतलब अपनी बेगुनाही का सबूत देना पड़ता था, सारी चीजें करना पड़ती थी। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, यहाँ पे वही बताया जा रहा है, all citizens are subject to same laws, ठीक है। आप ऐसा नहीं बोल सकते हो राइट टू इक्वालिटी के चलते कि यार इक्वालिटी प्राइम मिनिस्टर के लिए कुछ और होना चाहिए और नॉर्मल सिटीजन के लिए कुछ और होना चाहिए, सभी को इक्वली ट्रीट किया जाएगा। क्लियर है? Under right to equality government should not discriminate against any citizen on the ground on the ground only of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। इस चीज को अंडरलाइन कर लो जरा, only of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। ठीक है, आर्टिकल 15 कितने लोगों ने देखी है? आर्टिकल 15 जरूर देखिएगा। उस मूवी को देखने के बाद मतलब ये सारी चीजें पढ़ने में फिर क्या है, बहुत रिलेटेबल लगती है। रिलेटेबल इसलिए लगती है क्योंकि आप चीजों को विजुअलाइज करते हो, उसे एंटरटेनमेंट के पर्पज से देखते हो, लेकिन जब उस चीज को आप पढ़ाई से जोड़ते हो तो आपको पढ़ाई भी एंटरटेनमेंट लगने लगती है, लोड नहीं होता है। ठीक है, रिमेंबर माय वर्ड्स, हमेशा ध्यान रखिएगा इस चीज को। इस पढ़ाई को अगर आप बर्डन की तरह लेकर बैठ जाओगे ना तो फिर मजा नहीं आएगा। लेकिन आप बाहर की लाइफ से जो भी कर रहे हैं, जो भी देख रहे हैं चीजें, उसको सीखो, उसको अपनी पढ़ाई में इंप्लीमेंट करो, फिर देखो पढ़ाई करने में कितना मजा आता है। क्लियर है? तो इस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा। पढ़ाई को हमेशा किताबों के अंदर मत ढूंढते रहना कि किताबों के अंदर ढूंढ रहे हैं, प्रेशर कर लिया, बर्डन बना लिया अपने सिर पे कि यार कैसे करूं कैसे नहीं करूं। उस चीज को एक्सप्लोर करो, बाहर किताबों से बाहर निकल के देखो, किताबों के बाहर भी किताब बहुत है, पार्ले जी का एडवर्टाइजमेंट। ठीक है, तो वो चीज ध्यान रखिएगा। तो अब देखो क्या है, ये आर्टिकल 15 इसी चीज पे बेस्ड है पूरी, क्या कि under right to equality government should not discriminate, government को डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए अपने सिटीजन्स के बीच में। किस बेसिस पे, किस ग्राउंड पे? Only of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। मतलब आप ऐसे नहीं बोल सकते हो कि इस इंसान का धर्म कुछ और है इसलिए इसे हम ये जॉब नहीं देंगे, इस इंसान का धर्म कुछ और है इसलिए इसे जस्टिस नहीं मिलेगा। कास्ट, रेस, कास्ट, ठीक है, कास्ट के बेसिस पे पूरी मूवी बनी हुई थी कि कास्ट अलग है, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसे सब ह्यूमन की तरह कंसीडर करो, आप कुछ भी कर दो, उनके कोई अधिकार नहीं है, तो ये गलत होता है। आया समझ में? और गवर्नमेंट ये नहीं कर सकती है। Government should not discriminate, government भी डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी, कोई और भी डिस्क्रिमिनेट करता तो आप क्या कर सकते हो, उसके अगेंस्ट में ये केस फाइल कर सकते हो। ठीक है, आया समझ में? तो ये सारे कुछ ग्राउंड्स बताएगा जिसके बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। फिर और देखते हैं, every citizen shall have equal access to public places, equal access to public places. अब देखो यहाँ पे क्या है आ, आ, कि आप देखोगे कि बहुत सी बार ऐसा होता है, आज भी हो रहा है, और ये ठीक है, जो क्रूड एरियाज होते हैं, क्रूड रूरल एरियाज होते हैं, मतलब जहां पे आज भी बहुत ज्यादा क्या है, पिछड़ापन है, तो वहां पे हम देखते हैं कि लोअर कास्ट या फिर कह सकते हैं जो पिछड़ा वर्ग के लोग हैं उन लोगों को क्या कंसीडर किया जाता है, सब ह्यूमन की तरह कंसीडर किया जाता है। They are not allowed to fetch water from the common well of the village. ठीक है, जो गांव का एक आ, कह सकते हैं कॉमन सा जो कुआं रहता है जहां से सभी लोग पानी भर रहे हैं, वहां से लोअर कास्ट के लोगों को पानी नहीं भरने देंगे, वो मंदिरों में नहीं जाने देते हैं। तो इस तरह से लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है, तो ये गलत है। Every citizen shall have equal access to public places. Public places मतलब ऐसा आपका घर नहीं, पब्लिक प्लेसेस यानी क्या, वो तो आपकी पर्सनल स्पेस हो गई कि जो सार्वजनिक स्थान है, सार्वजनिक स्थान है जहां पे सभी लोग जा सके आ सके, वो पब्लिक प्लेसेस होती है। तो every citizen shall have equal access to public places like shops, ठीक है, इक्वल एक्सेस होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि अपर कास्ट का है तो उन्हीं के लिए शॉप है, लोअर कास्ट के लोग यहाँ से सामान नहीं ले सकते हैं। Restaurants, hotels and cinema halls and there shall be no restriction with regard to their use. मतलब हर आदमी को वहाँ तक जाने की आजादी हो और इन्हीं चीजों को यूज करने की, पब्लिक प्लेसेस पे जितने भी आ, सारी चीजें दी गई होती है इन सभी चीजों को यूज करने की भी इक्वल अपॉर्चुनिटी होना चाहिए। तो इस सेंस में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। इक्वलिटी प्रमोट हो रही है इस बात से, इस पॉइंट से। अब ये क्या है, ये मैंने आपको एक ब्रॉड हेडिंग के अंदर जैसे आपकी बुक में दिया है राइट टू इक्वलिटी, बाकी कॉन्स्टिट्यूशन में अलग अलग आर्टिकल्स दिए गए हैं, article 13, 14, 15, 13 stand for this, 14 stand for this, इस तरह से अलग अलग आर्टिकल वाइज आपको दिया है। आगे जब बड़ी क्लासेस में आप पढ़ोगे तो आर्टिकल वाइज पढ़ लेना, अभी इन जनरल समझ लेते हैं, ठीक है। तो every citizen shall have equal access to public places, ये हो गया हमारा। अब equality should equality should be there in case of public jobs. Public jobs मतलब क्या है? गवर्नमेंट जॉब्स, ठीक है। तो गवर्नमेंट जॉब्स की अगर बात करते हैं हम, तो गवर्नमेंट जॉब्स के टाइम पीरियड पे क्या होना चाहिए? इक्वालिटी होना चाहिए। अब बहुत बोलते हैं कि तीव्र गति से आपके मन में एक सवाल आया होगा कि जब गवर्नमेंट जॉब्स में आप बोल रहे हो कि इक्वालिटी होना चाहिए, तो फिर then why government gives reservation? आया ना सवाल? पता था मुझे, सभी के मन में आया होगा, ये बहुत जोर से आया होगा। और ठीक, तो वो मैं आपको स्पेसिफिक वीडियो में समझाऊँगा कि रिजर्वेशन की पॉलिसी क्या है, क्या रिजर्वेशन गलत है या फिर सही है, ठीक है। तो उस चीज को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? तो ये भी एक इक्वालिटी है क्या कि equality should be there in case of public jobs, और रिजर्वेशन एक एक्सेप्शन है, वो क्या एक्सेप्शन है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो ये भी ध्यान रखना आपको कि जॉब्स के मामले में भी गवर्नमेंट सबको इक्वली ट्रीट करती है, ऐसा नहीं है। क्लियर? फिर banning the practice of untouchability, untouchability की जो प्रैक्टिस है उसे बैन करना। अब देखो क्या है, अनटचेबिलिटी हमारी सोसाइटी में एक, एक तरह से कह सकते हैं कर्स है, ठीक है, एक श्राप था हमारी सोसाइटी में, आज भी जिसे कहीं कहीं देखा जाता है। तो इसके चलते क्या है कि जो बेसिक डिग्निटी होती है लोगों की उसे खत्म किया जा रहा था। अनटचेबिलिटी क्या है, सिर्फ एक आइडियोलॉजिकल बेसिस पे आप क्या करते आ रहे हो, लोगों को डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो क्योंकि वो लोअर कास्ट के, आप अपर कास्ट के हो, और उसके चलते बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन फेस करते थे। तो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, इसे एक तरह से एक पनिशेबल ऑफेंस बना दिया कि कोई भी अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस करते मिलेगा तो उसे क्या हो जाएगी, उसे सजा दी जाएगी, ठीक है। और गवर्नमेंट ने अनटचेबिलिटी को बैन कर दिया। क्लियर? तो ये सारी पॉइंट जो हमने डिस्कस करे ये हमारे किस अधिकार को बताते हैं, ये हमारे राइट टू इक्वलिटी, समानता के अधिकार को बताते हैं। क्लियर है? तो हमने ये सारा सब कुछ पढ़ लिया है। अब ये सारा पढ़ने के बाद में हम क्या करेंगे, ये सारा पढ़ने के बाद में एक जो आपके मन में क्वेश्चन अभी भी नाच रहा है वो है then why government gives reservation. तो रिजर्वेशन की मतलब रिजर्वेशन का एक्सेप्शन समझेंगे नेक्स्ट वीडियो में, उस पर स्पेसिफिक क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। क्लियर है? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हो, डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे are reservations against the right to equality. Question mark लगा दें यहाँ पे, चलो ठीक है। पिछले video में हमने आपसे यही पूछा था कि सारे राइट टू इक्वालिटी के राइट्स बताए मैंने आपको, और वहां पे एक चीज ये भी बताई है कि equality in terms of providing public jobs, ठीक है। फिर आप बोलोगे पब्लिक जॉब्स में जब इक्वालिटी की बात करते हैं तो फिर रिजर्वेशन क्या है, ये तो अनइक्वालिटी है, ठीक है। तो अब हम वही समझेंगे कि are reservations against the right to equality, ठीक है। तो इस video का कंटेंट पूरा यही होने वाला है, आपको मैं सेटिस्फाई कर दूंगा I hope कि रिजर्वेशन इक्वालिटी का वॉल्यूशन क्यों नहीं है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ही मैं स्टार्ट ऐसे करूंगा कि नो they are not, मतलब आपका अगर क्वेश्चन है कि are reservations against the right to equality, तो मैं कहूंगा no they are not, reservations कभी भी राइट टू इक्वालिटी के अगेंस्ट नहीं गए हैं। अब आप भी कुछ इसी तरह से बोलेंगे कि जस्टिफाई कर दो तो हम मान जाएंगे, ठीक है। अब मैं उसे जस्टिफाई कर देता हूं। जस्टिफिकेशन कुछ ऐसा है, समझिएगा। रिजर्वेशंस होते क्या हैं? रिजर्वेशंस मतलब आप जिन लोगों को थोड़ा सा भी रिजर्वेशन को क्लियर आउट करने में दिक्कत है वो समझा देता हूं। मतलब आप क्या कर रहे हो कि एक कैटेगरी के इंसान को, बीट जनरल, ठीक है, जनरल के इंसान को अगर किसी एग्जाम में आ, मतलब मान लीजिए कोई गवर्नमेंट वैकेंसी निकली है, पटवारी के लिए जॉब निकली है, जनरल कैटेगरी के लोग इंसान को अगर क्या करना पड़ता है, उस जॉब को सिक्योर करने के लिए 80 नंबर लाना पड़ रहा है 100 में से, ठीक है। तो वहीं पे आ, दूसरी कैटेगरीज जो है हमारे कंट्री में, जैसे कह सकते हैं शेड्यूल कास्ट हो गई, तो शेड्यूल कास्ट के इंसान को कितने नंबर लाना होगा, मान लो 60 पे ही हो रहा है, तो जनरल कैटेगरी के इंसान 80 मार्क्स लाएगा तब वो उस जॉब के लिए एलिजिबल होगा, और शेड्यूल कास्ट के इंसान को 60 मार्क्स लाने पर भी उस जॉब को दे दिया जाएगा। तो एक तरह से हमने क्या कर दिया है कि ये सिक्सटी मार्क्स पे भी एलिजिबल हो गया है। तो हम ऐसे देखते हैं रिजर्वेशन को, लेकिन रिजर्वेशन ऐसी मतलब ऐसी कोई चीज नहीं है कि आप कम मार्क्स पे दे रहे हो। वो क्या करा है आपने कि टोटल जॉब्स जितनी है, टोटल जॉब्स मान लीजिए जैसे 100 है, तो 100 जॉब्स में से आपने क्या करा, एक हिस्सा, मतलब एक हिस्सा यानी कह सकते हैं कि 30 जॉब्स, 30 जॉब्स आपने क्या कर दिए, रिजर्व कर दिए, किसके लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए। अब क्योंकि ये 30 जॉब्स में शेड्यूल कास्ट के इंसान ही रहेंगे तो उसके लिए उनका कम मार्क्स पे हो जाता है। तो ये बेसिक फिनोमेना होता है, इस तरह से रिजर्वेशन काम करता है। अभी समस्या ये है कि हमें जस्टिफाई ये करना है कि रिजर्वेशन सही है या नहीं है, तो आइए वो मैं समझाता हूं। देखो क्या होता है, equality doesn't mean giving everyone the same treatment, ठीक है। Giving, giving everyone the same treatment मतलब क्या है कि आप बोल रहे हो कि इक्वालिटी का मतलब सबको सेम ट्रीटमेंट दे दो, सबको क्या होना चाहिए, एक समान देखें, एक नजरों से देखें हम, तो वो इक्वालिटी नहीं होती है। इस स्टेटमेंट को एक्सप्लेन करें हम। जैसे क्या होता है कि मान लीजिए आप बोल रहे हो कि सबको इक्वली ट्रीट करना चाहिए और सबको इक्वली ट्रीट करना चाहिए, इसीलिए रेस होगी, तो रेस में जैसे फोटोग्राफ देखो, बहुत अच्छा एग्जांपल है। इस फोटोग्राफ को आपने अलग अलग जगह अलग अलग कंटेक्स्ट में देखा होगा, मैं आपको इस कंटेक्स्ट में समझाने की कोशिश करता हूँ। ये हाथी है, ये बंदर है, ये पेंगुइन है, ये मछली है, ये पता नहीं क्या क्या है, ठीक है, एक सील दिख रही है और एक डॉग दिख रहा है। तो ये सारे जानवर जो हैं, ये सारे लोगों को क्या बोला जाता है, for a fair selection everybody has to take the same exam, please climb that tree. अब, अब आप यहाँ पे बताइए क्या इक्वलिटी हो रही है क्या? उन्होंने बोल दिया कि सिलेक्शन फेयर होना चाहिए, इक्वल, इक्वलिटी की हम बात करते हैं तो सबको क्या होना चाहिए, सेम ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, तो आपको सेम एग्जाम देना पड़ेगा, और सेम एग्जाम क्या है कि सब पेड़ पे चढ़ के दिखाओ। तो अब देखो बंदर के लिए तो बहुत आसान हो जाएगा, बंदर तो सीधे चढ़ जाएगा पेड़ पे, क्या हाथी और मछली चढ़ पाएंगे? कभी नहीं चढ़ पाएंगे। आया समझ में? तो equality doesn't mean giving everyone the same treatment. आप हर इंसान को एक पैमाने पे नहीं तोल सकते हो ना, हर इंसान को आप क्या कर सकते हो, एक पैमाने पे नहीं तोल सकते हो। जैसे क्या बोल रहे हो कि आप एग्जाम लेना है, अब एग्जाम लेना है तो आप दिखती बात है टेंथ class के बच्चे टेंथ class का एग्जाम देंगे, नाइन्थ class के बच्चे से आप टेंथ class का एग्जाम दिलवा लोगे क्या? अभी बताओ जरा, नहीं दिलवा पाओगे ना। क्यों? क्योंकि नाइन्थ class के बच्चों का सिलेबस अलग है, उन्होंने चीजें अलग करी है, उनका लेवल अलग है। तो उस सेंस में यहाँ पे क्या होता है कि आप इक्वलिटी की बात करते हो, उसका मतलब ये नहीं कि आप हर इंसान को सेम ट्रीटमेंट दो, ठीक है। और वहीं से रिजर्वेशन इवॉल्व होके आए हैं, ठीक है। Sometime it is necessary to give, sometime it is necessary to give special treatment to someone in order to ensure equal opportunity. अब देखो क्या है, स्पेशल ट्रीटमेंट की बात की गई है, special treatment to ensure equal opportunity. जैसे क्या होता है, ये मेरा फेवरेट एग्जांपल है, ठीक है। क्या होता है कि अब रेस हो रही है एक, अब एक रेस में एक साइड उसेन बोल्ट है, एक साइड एक छोटा सा टोडलर है, ठीक है, मतलब जो अभी चलना सीखा ही होगा, मान लो आ, चलना सीखा होगा तो नहीं कह सकते हैं, मान लो कि एक आप हो, ठीक है, आप उसेन बोल्ट को हरा भी सकते हो, क्या भरोसा, आप तेज भी दौड़ सकते हो, लेकिन आपका और उसेन उसेन बोल्ट का क्या करते हैं, रेस करवाते हैं हम। अब जब रेस करवाएंगे तो उस रेस में आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि दोनों को स्टार्टिंग लाइन पर खड़ा किया जाएगा, दोनों को क्या किया जाएगा, एक साथ दौड़ने को कहा जाएगा, और दोनों को एक ही टाइम पीरियड में दौड़ना है, मतलब फेयर कॉम्पिटिशन है एकदम। अब आप बताइए क्या ये इक्वालिटी है? इक्वालिटी नहीं है ये। क्यों नहीं है? आप बोलोगे मैं तो कैपेबल ही नहीं हूं उसेन, उसेन बोल्ट के साथ साथ दौड़ने के लिए, ठीक है। अब उसेन बोल्ट के साथ साथ दौड़ने के लिए आप कैपेबल नहीं हो, आप हार जाओगे, दिख रहा है, फिर भी आपको अगर रेस में दौड़ाया जा रहा तो ये क्या इक्वालिटी कहलाएगी? नहीं कहलाएगी। लेकिन अब हम ये कहते हैं कि आपको क्या दे देते हैं, बाईसाइकिल दे देते हैं, उसेन बोल्ट को पैदल दौड़ना होगा। अब बताइए अब क्या इक्वालिटी कहलाएगी? तो एक हद तक इसे आप इक्वल कहोगे पहले के कंपैरिजन में, ठीक है, पहले के कंपैरिजन में आप इस चीज को ज्यादा इक्वलिटी मानोगे। क्यों? क्योंकि यहां पे आपको एक स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, special treatment to someone in order to ensure equal opportunity, ताकि हमें थोड़ा सा मतलब ये इंश्योर कर सके कि हाँ अपॉर्चुनिटी दोनों के पास रहे। अब उसेन बोल्ट के पास भी अपॉर्चुनिटी है, वो भी जीत सकता है पैदल दौड़ के, और आपके पास भी अपॉर्चुनिटी कि आप साइकिल के थ्रू ज्यादा तेज दौड़ सकते हो, अपेक्षा किसके, पैदल चलने के। आया समझ में? तो वही चीज यहाँ पे है, special treatment to someone in order to ensure equal opportunity. तो ये जो स्पेशल ट्रीटमेंट वाली बात होती है, यही होता है रिजर्वेशन। देखो क्या होता है कि हमारी सोसाइटी में हम देख रहे हैं सारे लोग समान स्तर पे नहीं है। जब कॉन्स्टिट्यूशन बना उस समय पे क्या था, अनटचेबिलिटी की एक बहुत, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया, कर्स था, एक श्राप था, जिसके चलते सोसाइटी का एक पूरा का पूरा सेक्शन क्या था, पिछड़े वर्ग में आता था, जिसे बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता था, जिसे बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता था। अब आप कोशिश, अब मतलब आप ये प्रिज्यूम करो कि फेयर ट्रीटमेंट इक्वलिटी की बात करते हुए क्या कि एक अपर कास्ट के इंसान को और एक लोअर कास्ट के इंसान को, जो जिनके बीच में बहुत जमीन आसमान का फर्क था उस समय पे, उन दोनों को क्या करवा रहे हो आप, एक ही एग्जाम में बैठने को बोल रहे हो और बोल रहे हो कि दोनों सेम मार्क्स लेके आओ, तो क्या ये रिजर्वेशन जस्टिफाइड है?
सॉरी मतलब तो क्या इस तरह की इक्वालिटी जस्टिफाइड है? नहीं। क्यों जस्टिफाइड नहीं है? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि जो लोअर कास्ट का इंसान है वो पीछे रह गया है। अब उस इंसान को पीछे से आपको आगे लाना है तो आपको कुछ क्या देना पड़ेगा? स्पेशल प्रिविलेजेस, स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ेगा ना। वही चीज है, वही प्रिंसिपल पे रिजर्वेशन को जस्टिफाई करते हैं हम कि रिजर्वेशन कुछ नहीं है। रिजर्वेशन क्या है? रिजर्वेशन एक सिंपल सा एक टूल है जिसकी, जिसके थ्रू आप क्या कर रहे हो, जो अनइक्वल्स हैं उन्हें कुछ अनइक्वल ट्रीटमेंट देके बराबर लाने की कोशिश कर रहे हो। कोई पीछे रह गया तो उसे आगे लाके खड़ा कर रहे हो आप, बस और कुछ नहीं है, ठीक है। तो आ, बहुत सारे बुद्धिजीवी होते हैं जो रिजर्वेशन को चैलेंज करते हैं, गलत है ये वो। मैं मानता हूं बिल्कुल कि आज के समय में रिजर्वेशन का कंटेक्स्ट पूरा बदल गया। आज जो वेल ऑफ है वो लोग फायदा उठा रहे हैं, ठीक है। आ, बनाया कि, किस पर्सपेक्टिव से गया था कि जो लोग पीछे रह गए उन्हें आगे लाया जाए। अब क्या हो रहा है, जो आगे आ गए हैं वो रिजर्वेशन का फायदा उठा के और आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बात तो वही हो जाएगी कि डिस्पैरिटी क्रिएट हो गई है कि जो आगे निकल गए वो इतना आगे निकल गए कि जो पहले अपर कास्ट के लोग हुआ करते थे वो पीछे रह गए अब, ठीक है। तो उस चीज पे सोचने की, समझने की, मॉडिफिकेशन की जरूरत है। लेकिन जो बेसिक आइडिया था रिजर्वेशन का, was it against the idea of equality? No, it was not, ठीक है। तो आप जस्टिफाइड मानते हो इस चीज को थोड़ा सा? अगर मानते हो तो कमेंट सेक्शन में एक थम्स अप जरूर बता दीजिएगा। क्लियर है? ये हो गया हमारा। तो इस सेंस में हम क्या बोलते हैं, इस सेंस में हम बोलते हैं कि reservation are not against the right to equality. क्यों? क्योंकि ये लाइन सारी चीजों को समअप करेगी। Equals should be treated equally and unequals should be treated unequally. मतलब जो इक्वल थे, जो अपर कास्ट के लोग थे, तो उन लोगों को इक्वल ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए। बिल्कुल उनके बीच में कोई किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। जैसे हम देखते हैं जनरल कैटेगरी का इंसान, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, हर इंसान को क्या करना पड़ता है, सेम मार्क्स लाना पड़ता है। लेकिन जो अनइक्वल है, जो पीछे रह गए थे, उन्हें क्या देना पड़ रहा है आपको, अनइक्वल ट्रीटमेंट, थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडवांटेजेस, स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ रहा है ताकि वो ऊपर आ सके। क्लियर है? Therefore we can say that reservation of this kind, ठीक है, ये क्या है, इस तरह का जो रिजर्वेशन है, reservation of this kind is not a violation of right to equality. I hope ये क्लियर हो गया। तो अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में, are reservation against the right to equality, तो आपके पास में बहुत सारा कंटेंट है, आप बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हो, पूरे मार्क्स फेच कर सकते हो। क्लियर है? अब हमारा राइट टू इक्वालिटी हो गया, उससे जुड़ी हुई बातें हो गई है। अब आएंगे हम राइट टू फ्रीडम पे। राइट टू फ्रीडम एक बहुत ब्रॉड राइट है, ठीक है, बहुत एक, कह सकते हैं एक बहुत खुला हुआ अधिकार है जिसके बहुत सारे अलग-अलग इंटरप्रिटेशन है। तो राइट टू फ्रीडम को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर है? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हो, डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे right to freedom. Right to freedom क्या होता है? फ्रीडम क्या होता है? सिंपल सी चीज, फ्रीडम मतलब आजादी एक तरह से, ठीक है।
अब देखिए, पहले आपको रिकैप करवा दूं, पिछले वीडियो में हम लोगों ने राइट टू इक्वालिटी कंप्लीट कर चुके हैं, उसे सभी डायमेंशंस पे देख चुके हैं, रिजर्वेशन क्या होता है उसे मतलब रिजर्वेशन कितना जस्टिफाइड है वो भी देख चुके हैं। अब अगला जो राइट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमें दिया है वो है राइट टू फ्रीडम। ठीक है, तो राइट टू फ्रीडम भी कोई एक सिंगल एक्सक्लूजन में राइट नहीं है, राइट टू फ्रीडम के अंदर बहुत सारी चीजें हैं, आपके कॉन्स्टिट्यूशन में आपको क्या क्या दिया है वो सारी चीजें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। राइट टू फ्रीडम क्या है, एकदम कह सकते हैं कि एक्सक्लूसिव है कि आपको हर चीज करने की आजादी है, तो उस इशू पे भी हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ चीजों को। तो ये हमारा पूरा कंटेंट होने वाला है इस वीडियो का। स्टार्ट करते हैं। फ्रीडम होता क्या है? Freedom means absence of constraints. ठीक है, अब देखो एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स का मतलब क्या होता है, कॉन्स्ट्रेंट्स का मतलब क्या होता है कि कोई भी बंदिशें ना हो आपके ऊपर। बंदिशें मतलब क्या होता है, बंदिशें का एग्जांपल जैसे मैं देता हूं कि आप बाहर खेलने जाना चाह रहे हैं लेकिन पेरेंट्स क्या बोल रहे हैं कि चुपचाप बैठ के पढ़ाई करो, ये एक बंदिश है। ठीक है, तो इस तरह से किसी भी प्रकार का कोई कॉन्स्ट्रेंस नहीं होना चाहिए आपके ऊपर, आपको आजाद मतलब बोलते हैं ना कि खुला खुला महसूस करना होगा आपको। तो फ्रीडम का मतलब यही होता है कि आपके ऊपर किसी प्रकार का कोई कॉन्स्टेंट ना डाला जाए। अब किसी प्रकार का कोई कॉन्स्टेंट ना डाला जाए तो उस चीज को कैसे इंश्योर किया जाता है और कौन कॉन्स्टेंट ना डाले, बाय हुम, ये भी तो एक सवाल है कि आपके आपके ऊपर बंदिशें कौन ना डाले, तो बी it by individual और द गवर्नमेंट. ठीक है, मतलब ना तो कोई इंडिविजुअल आपको बंदी बना सके, ना तो कोई इंडिविजुअल आपके ऊपर क्या कर सके, किसी प्रकार के कॉन्स्टेंट्स डाल सके, और ना ही गवर्नमेंट आपके ऊपर किसी प्रकार के कॉन्स्टेंट डाल सके। मतलब आप अपनी आजादी को क्या कर पाओ, अपनी फ्रीडम को क्या कर पाओ, फ्रीली एक्सरसाइज कर पाओ, ये होता है राइट टू फ्रीडम। अभी इसमें बहुत सारे लूप होल्स हैं, मैं आगे चलते चलते आपको समझाते चलूंगा। अब आपके ऊपर कॉन्स्टेंस नहीं होना चाहिए किसी किसके द्वारा, कोई इंडिविजुअल के द्वारा और ना गवर्नमेंट के ऊपर। फिर आप बोलते हो कि गवर्नमेंट कभी कभी हमें आ, बोल सकते हैं कि गवर्नमेंट कभी कभी हमारे ऊपर ये धाराएं लगा देती कि आप जैसे कर्फ्यू लगता है तो गवर्नमेंट ऐसा बोल देती ना कि बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। ठीक है, गवर्नमेंट हमें कुछ आ, कह सकते हैं कि गवर्नमेंट हमें गवर्नमेंट के सारे इंस्टीट्यूशन में हमें जाने की आज़ादी होना चाहिए। फिर गवर्नमेंट हमें आर्मी के बेस कैंप्स में क्यों नहीं जाने देती है, तो गवर्नमेंट आप बोलोगे गवर्नमेंट तो कॉन्स्टेंस डाल देती है हमारे ऊपर, तो इसके पीछे कुछ कारण है, वो कारण अभी हम समझेंगे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में। क्लियर है? तो अभी के लिए आप इतना समझ लो कि फ्रीडम क्या है। Freedom means absence of constraints by individuals और बाय द गवर्नमेंट. मतलब ना इंडिविजुअल्स आपकी आजादी के ऊपर एनक्रोच करें, ना गवर्नमेंट आपकी आजादी के ऊपर एनक्रोच करे। और इसी प्रिंसिपल के ऊपर चलते हुए क्या है, under Indian constitution all citizens have the right to, मतलब इसी चीज को, इसी कंसेप्ट को, इसी फ्रीडम के इसी कंसेप्ट को ध्यान में रखते हुए क्या है, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सिटीजन्स के पास में कुछ राइट्स हैं। क्या राइट्स हैं? देखो, freedom of speech and expression, मतलब आपको बोलने की आजादी है, बोलने की आजादी है, मुझे आजादी है, मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये freedom of speech and expression. आज मैं पढ़ा रहा हूं, कल मैं अपने व्यू पॉइंट आपके साथ शेयर कर सकता हूं, आपको अच्छा लगेगा तो आप फॉलो करेंगे, आपको अच्छा नहीं लगेगा नहीं फॉलो करोगे, लेकिन मुझे एक्सप्रेस करने की क्या है, आजादी है। क्लियर है? तो ये freedom of speech and expression किस चीज का पार्ट हो गया, राइट टू फ्रीडम का। क्लियर? फिर और देखते हो क्या है, Assembly in a peaceful manner. Assembly in a peaceful manner क्या है कि असेंबली जो आप आपकी स्कूल में होती है, बोलते हो पीसफुल मैनर में क्या होती है सर, वो तो गाना गाते हैं, वो वाली असेंबली नहीं है। असेंबली मतलब इकट्ठा होना, ठीक है, इकट्ठा होना मतलब एक साथ लोग जैसे देखते हैं ना आप लंच ब्रेक में हो जाते हो इकट्ठे, आप पीसफुल मैनर में खड़े हो जब तक बहुत अच्छी बात है। पीसफुल मैनर में मतलब कि आप खड़े होकर चुपचाप बात कर रहे हो, फिर पता लग रहा है कि आप स्कूल में एक साथ इकट्ठे हो गए और फिर क्या कर रहे हो, शोर शराबा कर रहे हो, तो देखा आपने प्रिंसिपल आते हैं, टीचर आते हैं, आपको पकड़ के ले जाते हैं फिर प्रिंसिपल ऑफिस के सामने। तो असेंबली मतलब लोगों को इकट्ठा होने की आजादी है, but in a peaceful manner. ऐसा नहीं है कि लोग इकट्ठा हो रहे हैं रोड के रोड उखाड़ के ले जा रहे हैं कि बस अब तो जनता में दम है, तो उस तरह से क्या कर रहे हैं कि संगठन में शक्ति और वो रोड ले जा रहे हैं पूरा का पूरा उठा के, ऐसा नहीं। Assembly in a peaceful manner, इस चीज की आजादी आपको, ये आपके राइट टू फ्रीडम का पार्ट हो गया, ठीक है। To form association and unions, आप ग्रुप्स बना सकते हो, एसोसिएशन बना सकते हो, यूनियंस बना सकते हो, इस चीज की भी आजादी है। Move freely throughout the country, देश हमारा है, हमारा घर है, बोलते हैं ना कि कंट्री क्या है, कंट्री हम लोगों का घर है एक तरह से, तो पूरी कंट्री में घूमने की आजादी है आपको, ठीक है। Reside in any part of the country, ठीक है। तो प्रैक्टिस एनी प्रोफेशंस और to carry on any occupation, trade, business, आपको किसी भी प्रोफेशन को, किसी भी ऑक्यूपेशन को कैरी आउट करने की आजादी है, ठीक है। तो ये कुछ क्या है, ये सारे सिटीजन्स को राइट दिए गए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। अब यहाँ पे सवाल उठे होंगे आपके मन में, हो सकता है नहीं भी उठे हो तो मैं उठा देता हूं। देखो अब आप बोल रहे हैं कि freedom of speech and expression, तो फिर कभी कभी ऐसा होता है कि गवर्नमेंट कुछ राइटर्स को लिख की बुक पब्लिश नहीं होने देती है, कुछ मूवीज को क्या करती है, सेंसर कर देती है, ऐसा क्यों, ये डिस्कस करें हम स्पेसिफिक वीडियोस में, ठीक है। सवाल मैं यहीं पर जनरेट कर देता हूं, आंसर हम स्पेसिफिक वीडियोस में देखते चलेंगे। असेंबली इन पीसफुल मैनर, ठीक है, इस पे भी कुछ लूप होल्स है, वो आपको समझा दूंगा मैं। फॉर्म एसोसिएशंस, ट्रेड यूनियंस, तो फिर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को क्यों नहीं बनाने देती है गवर्नमेंट, ठीक है, ये सवाल उठ गया एक, क्लियर। इन सारी चीजों के सवाल अभी मन में उठा लो, आंसर हम डिस्कस करते चलेंगे। Move freely throughout the country, कहीं भी घूमने की आजादी दी जाती है, तो फिर वही आर्मी बेस कैंप्स में क्यों नहीं जाने देती गवर्नमेंट, ठीक है, अंडमान निकोबार के कुछ पार्ट्स में क्यों नहीं जाने देती गवर्नमेंट घूमने हमें, वो भी एक सवाल है। प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और और to carry on any occupation, trade और बिजनेस, ठीक है। अब मैं डॉक्टर बनना चाह रहा हूं, मैं आपका ऑपरेशन करना चाह रहा हूं, क्या गवर्नमेंट मुझे आपका ऑपरेशन करने देगी? नहीं करने देगी। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये राइट टू फ्रीडम जो है, तो ये बहुत वेग सा नहीं लग रहा है कि कहीं कहीं पे तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन में दे दिया है ऐसा कि you are free free to move in any part of the country, लेकिन फिर रिस्ट्रिक्शंस लगा देती गवर्नमेंट, तो ऐसा क्यों है? तो इसके पीछे क्या है, इसके पीछे कारण है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस का, ठीक है। बाकी सब मिटा देते हैं आपको, I hope इन सवालों को ध्यान रखना क्योंकि हम डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। Right to freedom comes with some reasonable restrictions. Reasonable restrictions क्या होते हैं? रिस्ट्रिक्शंस तो समझते हैं ना आप, रिस्ट्रिक्शंस मतलब वही कि आपको रोक दिया गया किसी चीज के लिए, ठीक है। अब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन का मतलब क्या है कि गवर्नमेंट कभी कभी क्या करती है, कभी कभी गवर्नमेंट किसी चीज को करने से सिटीजन्स को रोकती है। जैसे वही अंडमान निकोबार आइलैंड में यहाँ पे आपको राइट दिया that you are having the right to move freely throughout the country, पूरी कंट्री में घूमने की आजादी है। Andaman Nicobar are the integral part of our country, लेकिन फिर वही अंडमान निकोबार आइलैंड में कुछ पार्ट्स में आपको जाने नहीं देती गवर्नमेंट। तो वहाँ पे क्या है, गवर्नमेंट के पास में रीजन है उस चीज के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाने का। क्या रीजन है? रीजन ये है कि वहाँ पे जो ट्राइबल कम्युनिटीज रह रही है वो मेन वर्ल्ड से एक अलग कटी हुई ट्राइबल कम्युनिटी है। वहाँ के जो आदिवासी है उन लोगों को बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है उसके बारे में कुछ नहीं पता है। वहाँ का उनका एक अलग एटमॉस्फेयर है, उनका एक अलग कल्चर है, और आप वहाँ पे जाओगे उन्हें डिस्टर्ब करोगे, आप अपनी जान से हाथ धो सकते हो, उन्हें भी डिस्टर्ब करोगे अपनी जान से हाथ धो सकते हो। तो सेंस में गवर्नमेंट ने क्या कर दिया है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं। आया समझ में? तो right to freedom comes with some reasonable restriction. अब ये क्या होता है, freedom is not ultimate licence to do what one want, ठीक है। और रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इसलिए लगाना भी जरूरी है कि आप freedom of speech and expression के चलते क्या है, रात में दो बजे अपने घर की छत पे खड़े होकर क्या कर रहे हो, जोर जोर से गाने बजा रहे हो, तो उसमें क्या है, आप बोलोगे ये तो मेरा freedom of speech and expression है, मैं अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा हूं, मैं खुश हूं इसलिए क्या कर रहा हूं, दो बजे रात को छत पे गाने बजा रहा हूं जोर जोर से। लेकिन उससे आप क्या कर रहे हो, उससे आप क्या कर रहे हो, your freedom should not any, your freedom should not cause public nuisance और डिसऑर्डर। आप पब्लिक न्यूसेंस नहीं क्रिएट कर सकते हो, आप जनता को परेशान नहीं कर सकते हो, आप अपनी आजादी को एक्सरसाइज करने के चलते क्या है, लोगों को परेशान नहीं कर सकते हो ना। तो वही चीज बताई गई है, इसी चीज के चलते क्या है, therefore to protect large to protect larger interest of the society, society के लार्जर इंटरेस्ट को, एक आपका इंडिविजुअल इंटरेस्ट है, आप सोच रहे हैं मैं गाना बजाऊं रात में दो बजे, तो वो आपका पर्टिकुलर इंडिविजुअल इंटरेस्ट है, लेकिन सोसाइटी का लार्जर इंटरेस्ट क्या होगा, रात के दो बजे सब सोना चाहेंगे ना, तो to protect larger interest of the society government can impose certain reasonable restrictions. तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, गवर्नमेंट रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस, मतलब ऐसे रिस्ट्रिक्शंस जिनके पीछे कुछ रीजन है, कुछ वैलिड रीजंस है, तो वो आपके राइट टू फ्रीडम के ऊपर लगाए जा सकते हैं। I hope right to freedom, reasonable restrictions क्या होते हैं, क्यों लगाए जा सकते हैं, कैसे लगाए जा सकते हैं, कौन-कौन से राइट्स दिए गए हैं, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई है। अब हमें क्या करने वाले हैं, अब हम एक एक करके मतलब ये जो पॉइंट्स दिए हैं, तो जो जो वैलिड है जो आपकी बुक में दिए हैं, मैं उन चीजों को आपके साथ डिस्कस करते चलूँगा, उनसे जुड़े हुए डायमेंशंस आपके साथ में डिस्कस करते चलूँगा। क्लियर है? तो बड़ा इंटरेस्टिंग राइट है ये हमारा राइट टू फ्रीडम। मतलब क्या है, एक्सक्लूसिव राइट नहीं है ये आपका, ठीक है। इस राइट के ऊपर क्या किया जा सकता है, इस राइट के ऊपर हम कह सकते हैं कि इस राइट के ऊपर बैरियर्स लगाए जा सकते हैं, इस राइट के ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं। क्लियर है? तो अभी ये इतना हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम freedom of speech and expression से जुड़ी हुई कुछ बातें पढ़ेंगे, इस राइट को और अच्छे से समझेंगे। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, myself Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे freedom of speech and expression. देखिए, पिछले वीडियो में हमने क्या स्टार्ट किया था? पिछले वीडियो में हम लोगों ने स्टार्ट किया था राइट टू फ्रीडम के बारे में। राइट टू फ्रीडम में हमने क्या देखा था? राइट टू फ्रीडम में हमने देखा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे तरह तरह के राइट्स दिए गए हैं। उन सारे राइट्स को मैंने आपको एक मतलब कह सकते हैं कि टच किया था, सारे राइट्स को मैंने आपको बताया था कि कौन कौन से राइट्स हैं। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन की कहानी सुना दी थी। अब देखिए क्या है, अब उन राइट्स में से हर राइट की एक अपनी अलग कहानी है। तो हर हर राइट के लिए क्या बनना चाहिए, अलग वीडियो बनना चाहिए, ठीक है। तो हम वो समझते हैं। तो राइट टू फ्रीडम के चलते आपको एक राइट क्या मिलता है, एक अधिकार क्या है, freedom of speech and expression. मतलब आप बोल सकते हैं आप जो चाहते हैं और आप उन्हीं चीजों को एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है, आप अपने तरीके से उन चीजों को एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब right to freedom of speech and expression क्यों चाहिए? देखिए, everyone's idea of thinking is different and he she should have the freedom to express them. मतलब हर आदमी का सोचने का, समझने का तरीका, चीजों को करने का क्या होता है, अलग होता है। होता है नहीं होता है, मानते हो आप, मानते नहीं हो? देखो क्या है, क्योंकि आप जिस तरीके से सोच रहे हो, हो सकता है उस तरीके से मैं ना सोचता हूं, मैं जिस तरीके से सोचता हूं चीजों को, हो सकता है आप ना सोचते हो, ठीक है। आपका किसी चीज को लेकर कुछ और ओपिनियन होगा, मेरा किसी चीज को लेकर कुछ और ओपिनियन होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम ले लें एसएसटी, मुझे पसंद है, हो सकता है आपको पसंद ना हो, आपको भी पसंद है, हो सकता है जैसे आपको मैथ्स पसंद हो सकता है, मुझे मैथ्स पसंद नहीं है। तो क्या है, हर आदमी की अलग अलग चॉइस होती है, हर आदमी के अलग अलग व्यू पॉइंट होते हैं, हर आदमी के अलग अलग क्या होते हैं, ओपिनियंस होते हैं, और उसे उस ओपिनियन को एक्सप्रेस करने की, उस ओपिनियन को कहने की, लोगों को बताने की पूरी आजादी होना चाहिए, और यह आजादी आपको दी गई है, ठीक है। Freedom of speech and expression मतलब आप अपने विचारों को अपनी स्पीच के थ्रू और दूसरे भी मीन्स के थ्रू एक्सप्रेस कर सकते हैं। Clear? You may disagree with a policy of government, ठीक है, और activities of an association and you are free to criticise them. ये चीज समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि जैसे गवर गवर्नमेंट ने कोई पॉलिसी लेके आई है, फॉर एग्जांपल लेते हैं, बहुत क्लासिकल एग्जांपल है डिमोनेटाइजेशन, ठीक है। अब पूरा देश बटा हुआ है डिमोनेटाइजेशन पे। कुछ लोग क्या बोलते हैं डिमोनेटाइजेशन अच्छा है, ठीक है, कुछ लोग क्या बोलते हैं डिमोनेटाइजेशन गलत है, ठीक। तो you may disagree with the policy of government और एक्टिविटी ऑफ एन एसोसिएशन, मतलब कोई एसोसिएशन भी है, मान लो कोई एसोसिएशन जैसे क्या है, बीसीसीआई हो गया, ठीक, बीसीसीआई को समझते हैं ना सब, board of cricket control of India. तो बीसीसीआई की कुछ पॉलिसीज हैं, आप हो सकता है उससे पसंद कर रहे हो उस पॉलिसी को, हो सकता है उस पॉलिसी को पसंद ना कर रहे हो, उन्होंने किसी और को कैप्टन बना दिया तो हो सकता है आप उसे पसंद कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, और मतलब आपके ओपिनियन से। अब क्या है, you are free to criticise them, और अब उन्होंने जो भी किया, गवर्नमेंट ने, किसी एसोसिएशन ने कुछ भी किया है, तो you are free to criticise them, आप उन्हें क्रिटिसाइज करने के लिए free हैं। क्रिटिसाइज क्या होता है, मतलब आप उसके ऊपर क्या कर सकते हैं, कटाक्ष कर सकते हो, उसको आप क्या कर सकते हो, एक आ, कह सकते हैं कि पॉइंट आउट करके बता सकते हो कि हम इस चीज से पसंद नहीं क्योंकि हम हमारे ये व्यू पॉइंट है, ठीक है। ऐसा अधिकतर होता है, कहाँ होता है मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, न्यूज़पेपर में एडिटोरियल सेक्शन होता है। एडिटोरियल सेक्शन में क्या होता है कि अलग अलग लोग, एमिनेंट पर्सनैलिटीज जो रहती हैं, कोई मतलब आ, कह सकते हैं कि कोई प्रोफेसर है, कोई कुछ है, कोई एडिटर है, कोई कुछ है, तो वो सारे लोग क्या करते हैं, अपने व्यू पॉइंट को एक्सप्रेस करते हैं।
आप पढ़ते हैं, आपको अच्छा भी लग सकता है, आपको खराब भी लग सकता है, लेकिन उन्हें आजादी है कि वो अपने व्यू पॉइंट को क्या करें, एक्सप्रेस करें। आया समझ में? तो ये वही बता रहे हैं क्या कि हर आद-, दोनों चीजों को आप रिलेट करो जरा। Freedom of speech and expression की जरूरत क्यों है? हर आदमी का अलग सोचने का, समझने का, चीजों को करने का नजरिया होता है। अब क्या होता है कि वो आदमी अब, अब उस नजरिए के चलते गवर्नमेंट की किसी पॉलिसी के साथ एग्री हो सकता है, डिसएग्री हो सकता है, किसी इंस्टीट्यूशन की किसी काम करने के तरीके के साथ एग्री हो सकता है, डिसएग्री हो सकता है। और अब जब उसका एक अलग तरीका है तो हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं जहां पे राइट टू फ्रीडम है, और उस राइट टू फ्रीडम के चलते he is free to criticise, uh, all such things, ठीक है, जो भी हो रहा है उस चीज को क्रिटिसाइज करने की उसे पूरी पूरी आजादी है। अब आप बोलोगे क्रिटिसाइज कैसे करेगा, छत पे खड़े हो जाएगा और चिल्लाएगा, ठीक है, तो वो भी है और उसके अलावा दूसरे भी तरीके हैं कैसे क्रिटिसाइज कर सकता है, हाउ। तो वन में publicise, uh, publicise his her views through a pamphlet, magazine और न्यूज़पेपर। मतलब आप ये तो कुछ एग्जाम्पल दिए, जैसे एक पैम्पलेट में लिख के अपनी चीजों को पब्लिसाइज कर सकते हो, ठीक है। जैसे हमने देखा था ना फ्रेंच रेवोल्यूशन वाला जो चैप्टर पढ़ा था, तो उसमें देखा था कि जो फिलोसोफर्स होते थे वो अपने व्यू पॉइंट को कैसे पब्लिसाइज करते थे, ऐसे ही लिख के लोगों तक पहुंचाते थे, मैगजीन्स में लिखते थे, न्यूज़पेपर्स में लिख सकते हो आप, लोगों को बता सकते हो अपने बारे में, अपने व्यू पॉइंट के बारे में। आप, आ, वीडियो लेक्चर्स के थ्रू जैसे हम क्या कर सकते हैं, अपने व्यूज को एक्सप्रेस कर सकते हैं, आप ऑडियोज के थ्रू कर सकते हैं, आप टीवी शो में जाके बोल सकते हो, आया समझ में, आप स्पीच दे सकते हो। तो बहुत सारे मल्टीपल वेज हैं by which you can express your view point, ठीक है, through your speech, speeches and, and through your expressions. Clear, ये हो गया। अब देखो क्या है, ये तो आपने समझा कि freedom of speech and expression क्यों जरूरी होता है, कैसे आप एक्सप्रेस कर सकते हो अपने आप को, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना होता है और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्या, while exercising freedom of speech and expression, you cannot use this freedom to instigate violence against other. Highlight करा मैंने इसे, ठीक है, instigate violence against other. You cannot use it to incite people, incite people to rebel against government, ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद में neither can you use it to defame others by saying false means, ठीक है, to defame others by saying false and mean things that uh, that can cause damage to person's reputation. अब देखो यहाँ पे तीन चीज मैंने अंडरलाइन करी है, इंस्टिगेट वायलेंस अगेंस्ट अदर्स, ठीक है, incite people to rebel against government, और तीसरी चीज क्या है, to defame others by saying false and mean things. अब देखो क्या है, आप अपने freedom of speech and expression का इस्तेमाल करते हुए लोगों के साथ गलत नहीं कर सकते हो। आपका व्यू पॉइंट है, आप एक्सप्रेस करो, लेकिन आपको इन चीजों का ध्यान रखना है। You can not instigate violence against others. मतलब ऐसा नहीं है, अब जैसे आपका व्यू पॉइंट क्या है कि आप पर्टिकुलर किसी भी रिलीजन को बिलोंग करते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, आप किसी भी रिलीजन को बिलोंग करते हैं, आप क्या कर रहे हैं, अपने धर्म को सही बता रहे हैं, दूसरे धर्म को गलत बता रहे हैं, और इससे क्या हो रहा है, हो सकता है कि दो धर्म के लोगों के बीच में लड़ाई हो जाए। तो ऐसा नहीं करोगे आप, ऐसा करोगे तो गवर्नमेंट उठा के जेल में डाल देगी आपको, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है आपकी freedom of speech and expression पे, कि आप जो अपनी freedom of speech and expression का इस्तेमाल करते हुए क्या कर रहे हो, you are instigating violence against each other, ठीक है, you are instigating violence among the two communities which is not good for the country. अब अगर ऐसा करोगे, आप ऐसा करोगे जिससे कंट्री का लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब हो रहा है, तो आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन का आप गलत इस्तेमाल कर रहे हो और रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन चलते हुए गवर्नमेंट आपको रोकेगी, नहीं मानोगे तो जेल में डाल देगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि while exercising freedom of speech and expression you can not use this freedom to, पहला पॉइंट आया समझ में। दूसरा, you can not use it to instigate people to rebel against the government. आप ऐसा देखो, गवर्नमेंट मान अभी जैसे आज का इकोनॉमिक कंडीशन हमारे देश की खराब चल रही है, ठीक है, बिल्कुल सही चल रही है, लेकिन इकोनॉमिक कंडीशन खराब चल रही है तो आप गवर्नमेंट को खूब जम के क्रिटिसाइज करो। वही मैंने बोला ना, you are free to criticise them. आप मैगजीन में लिखो, आर्टिकल में लिखो कि आ, पहले के समय में ऐसी इकोनॉमी परफॉर्म कर रही थी, आज इकोनॉमी का स्तर यहाँ तक गिर चुका है, गवर्नमेंट की पॉलिसी सही चल नहीं रही है, और तरह तरह की चीजें आप गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करिए, और आप नहीं करोगे तो गवर्नमेंट सही काम भी नहीं करेगी, ठीक है। आ, एक बोल सकते हैं, aware, being aware citizen of your country you must take the responsibility to criticise the government where needed, ठीक है। जहां जरूरत होगी आपको वहां पे गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करना चाहिए, तभी तो गवर्नमेंट सही तरीके से काम करेगी। लेकिन आप क्या कर रहे हो, आप एक ग्रुप बना रहे हो कि चलो अपन तो तख्ता पलट कर देंगे, प्राइम मिनिस्टर को उनकी पोजीशन से हटा देंगे और डेमोक्रेसी से डिक्टेटरशिप ले आएंगे, तो वो क्या कर रहे हो आप, वो गलत कर रहे हो। You can not use it to incite people to rebel against the government, ठीक है। हर चीज का सोल्यूशन ये नहीं होता कि आप रेबल करो, बागी बनना मूवी में ही अच्छा लगता है, ठीक है, बागी मतलब रेबल, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हर चीज में रेबल नहीं करना है, rebel mainly against the government. आप क्रिटिसाइज कीजिए, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होना चाहिए जिससे गवर्नमेंट सुधरे, गवर्नमेंट को ये डर रहे कि नहीं लोग जागरूक हैं, लोग हमें सवाल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना होगा while exercising your freedom of speech and expression. अगली चीज, neither can you use it to defame others, ठीक है। डिफेम अदर्स मतलब आप किसी दूसरे की मानहानि नहीं कर सकते हो। मानहानि मतलब क्या होता है, दूसरों का सम्मान होता है, सबका अपना अपना मान होता है ना। तो आप आपकी freedom of speech and expression का इस्तेमाल करते हो, आप क्या बोलोगे कि मेरी मर्जी, मेरी फ्रीडम है, मेरे पास स्पीच के एक्सप्रेशन की, और आप किसी और इंसान के बारे में गलत सलत लिख रहे हो, ठीक है। आप किसी और इंसान के बारे में कुछ भी गलत इंफॉर्मेशन न्यूज़पेपर में प्रिंट कर दे रहे हो, और आ, और ग्राउंड रियलिटी आए तो हम क्या आ, मतलब और ग्राउंड रियलिटी पे अगर देखें एग्जाम्पल, तो आप किसी के घर के सामने जाके आ, उसे गालियां देना चालू कर दो, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो, आप बोलोगे मैं तो मेरी freedom of speech and expression का इस्तेमाल कर रहा हूं, तो वो आदमी गेट खोल के आएगा बाहर और आपके सुंदर से चेहरे को बिगाड़ देगा, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि you can not defame others by saying false and mean things. मतलब आप अपनी freedom of speech and expression का यूज कीजिए बिल्कुल लोगों को क्रिटिसाइज करने के लिए, लेकिन आप किसी को डिफेम नहीं कर सकते हो अगर आपके पास में वैलिड रीजन है। जैसे क्या है, विजय माल्या है, अब वैलिड रीजन यहाँ पे दिख रहा है कि वो भगोड़ा है, देश का पैसा लेके भागा है, ठीक है। तो वहां पे क्या है, आप क्रिटिसाइज कीजिए, खुल के कीजिए, लेकिन अगर उन्होंने पैसे लेके नहीं भागे होते और फिर भी आप क्रिटिसाइज कर रहे होते, डिफेम कर रहे होते एक तरह से, ठीक है, गलत तरीके से क्या कर रहे हो, you are saying false things and mean things, ठीक है, मतलब अपने मतलब के लिए और लोगों को गलत ठहराने के लिए आप अगर कुछ गलत चीजें कह रहे हैं जिससे लोगों की इमेज को क्या कर रहे हैं आप डिस्ट्रक्ट कर रहे हैं, तो उसके चलते भी आप क्या कर रहे हैं, अपनी freedom of speech and expression का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। क्लियर है? तो इन चीजों का ध्यान रखना होगा आपको हमेशा while exercising your freedom of speech and expression. Clear?
तो ये तीन पॉइंट्स मैंने आपको जो बताए तो ये क्या है, ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाने के ग्राउंड्स हैं। Government can put reasonable restrictions on this ground that if while exercising your freedom of speech and expression you are violating this, uh, you are violating these principles, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है। क्लियर है? आई होप आपको ये बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गया कि freedom of speech and expression की जरूरत क्यों होती है, कैसे आप एक्सप्रेस करोगे और किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। क्लियर है? तो जो हमने राइट टू फ्रीडम टॉपिक खोला था, हमारा एक राइट खोला था, उसमें मैंने आपको एक राइट जो आपकी बुक में स्पेसिफिक दिया है उसे समझा दिया। इसी तरह से हम और जितने भी स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं उन्हें अलग-अलग वीडियो में डिस्कस करते चलेंगे ताकि आपको एक इन डेप्थ क्लियरेंस मिल जाए उन सारी चीजों की। क्लियर है? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे freedom to hold meetings, processions, rallies and demonstrations. Right to freedom पढ़ रहे थे हम लोग। राइट टू फ्रीडम में मैंने आपको क्या बताया था? राइट टू फ्रीडम में मैंने आपको एक ब्रॉड आउटलाइन बताया था कि कौन-कौन से अधिकार है हमारे पास, किस किस चीज की आजादी है, ठीक है। फिर मैंने आपको पिछले वीडियो में क्या बताया था? पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि किस तरह से freedom of speech and expression है, उसमें कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं, किन चीजों का ध्यान रखना होगा आपको उस राइट को एक्सरसाइज करते समय, वो सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। अभी अब हम क्या पढ़ेंगे? अभी अब हम पढ़ेंगे freedom to hold meetings, processions, rallies and demonstrations. Important topic है। इंपॉर्टेंट टॉपिक किस सेंस में है कि आपको क्या होता है, एक डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा elaborate the right to freedom. अब elaborate the right to freedom, आपको राइट टू फ्रीडम को पूरा एक्सप्लेन करना है, उसमें आपको कौन-कौन से राइट्स मिलते हैं। तो हमने फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन देखा, अब ये वाला राइट देखते हैं, ठीक है। ये किस तरह की फ्रीडम है? Citizens opt for this mechanism to discuss a problem, exchange ideas, mobilize public support और टू सीक वोट्स। मतलब लोग मीटिंग्स क्यों करते हैं, लोग प्रोसेशंस मतलब धरने क्यों निकालते हैं, ठीक है, रैलियां क्यों निकालते हैं, डेमोन्स्ट्रेशंस प्रदर्शन पे क्यों बैठ जाते हैं, तो इन सारी चीजों के पीछे कारण है। क्या मोटिव होता है? People opt for this mechanism to discuss problem, मतलब किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है? जैसे मान लीजिए कि आपकी कॉलोनी में मच्छर बहुत ज्यादा हो रहे हैं, क्लियर, और नगर पालिका की जो टीम है वो उसका कुछ सोल्यूशन नहीं निकाल रही, तो आपकी कॉलोनी के सारे लोग मिलकर क्या कर रहे हैं, वहां पे डेमोन्स्ट्रेशन, धरने पे बैठ गए, प्रदर्शन पे बैठ गए नगर पालिका में जाके। तो आप एक प्रॉब्लम को एक्सप्रेस करते हो इस आजादी को इस्तेमाल करते हुए, इस राइट को इस्तेमाल करते हो। आप अपने आइडियाज को एक्सचेंज कर सकते हो मीटिंग्स के थ्रू। आप क्या कर रहे हो, लोगों को भाषण के थ्रू, लोगों को स्पीचेस के थ्रू क्या कर रहे हो आप, अपने आइडियाज को बता रहे हो। मोबिलाइज पब्लिक सपोर्ट, उसके बाद में ऑन टू सीक वोट्स, ठीक है, वोट्स चाहिए आपको, पब्लिक सपोर्ट चाहिए, तो इन सारी चीजों के पर्पज से आप क्या करते हैं, या तो आप मीटिंग्स करते हैं, प्रोसेशंस निकालते हैं, रैलियां करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन होता है। क्लियर है? तो ये सारी चीजें हो गई हमारी। अब आगे और देखते हैं कि such meetings demonstration should be peaceful. ठीक है, आपको आजादी तो दी है, लेकिन आपको यहाँ पे किस चीज का ध्यान रखना है, ठीक है, ध्यान किस चीज का रखना है आपको, such meetings demonstration should be peaceful, मतलब बहुत शांतिप्रिय तरीके से करना होगा सारा सब कुछ। अब शांति की क्यों जरूरत है यहाँ पे, देखो आप जो भी कर रहे हैं, आप धरना दे रहे हैं, आप मीटिंग कर रहे हैं किसी प्रकार की, आप किसी प्रकार का प्रदर्शन निकाल रहे हैं, तो वहां पे आपको क्या होता है, आपको सारी चीजें पीसफुली करना होता है। कारण क्या है, वाई, ठीक है, तो कारण उसके पीछे यह है कि law and order should be maintained. Law and order should be maintained मतलब क्या है, देखो आप तो आपका धर, आप प्रदर्शन कर रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, धरना प्रदर्शन में मान लो एक तरीके से जो भी रोड पे गाड़ियां निकल रही हैं उन गाड़ियों वालों को रोक रोक के क्या कर रहे हैं, उनसे पैसे लेना चालू कर दे रहे हैं, या फिर उनको डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, किसी भी प्रकार से आप क्या कर रहे हैं, क्योंकि आप बहुत सारे लोग हो तो आपको एक ग्रुप दिख रहा है, ग्रुप में आप पावरफुल महसूस कर रहे हो, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, लॉ एंड ऑर्डर को डिस्टर्ब कर सकते हो। तो वहां पर एक चीज का ध्यान रखना होगा कि इस प्रकार की जितनी भी मीटिंग्स हो रही हैं, जो भी डेमोन्स्ट्रेशन हो रहे हैं, इस सारी ये सारी चीजें क्या होना चाहिए, पीसफुली होना चाहिए, बहुत शांतिप्रिय तरीके से सारा सब कुछ करना होगा आपको। क्लियर है? People should not carry weapon with them. अब क्या होता है कि इस तरह से आप जब प्रोसेशंस निकालते हैं, डेमोन्स्ट्रेशंस निकालते हैं, तो you are not suppose to carry weapons with you. Weapons मतलब क्या है कि आप हथियार नहीं लेके जा रहे हैं, पता लग रहा है आपने ए के फोर्टी सेवन डाल ली अपने गले में और रैलीज में निकल रहे हैं, तो ये क्या है, ये एक तरीके से एक पब्लिक कह सकते हैं पब्लिक सिक्योरिटी के टुवर्ड्स एक डेंजर रहेगा कि आप मीटिंग में, मतलब आप ग्रुप में हैं, आप अभी सशक्त हैं, दिख रहे हैं, आप पावरफुल दिख रहे हैं, और उसी के साथ साथ में आप हथियार लेके जा रहे हो, तो उससे क्या हो सकते हैं, उससे पब्लिक सिक्योरिटी को एक खतरा हो सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना होता है कि आप जिस तरह से जब अपने इस राइट को एक्सरसाइज कर रहे हो तो आपको वहां पे हथियार ले जाने की आज़ादी नहीं है पब्लिकली। आप सुनो, अब आपके मन में डाउट जरूर आया होगा, नहीं सर ऐसा तो होता है कि अधिकतर हम देखते हैं कुछ रैलीज निकलती है तो लोग तलवारें लेके चलते हैं, कुछ रैलीज निकलती है तो लोग आ, देखा है ना आपने, तो ये कैसे हो सकता है? तो वहां पे with permission it is allowed, आप परमिशन के साथ करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ करते हैं तो वो अलाउड है। लेकिन आपको इस चीज का विशेष ध्यान रखना होता है कि आप आ, अगर मीटिंग्स और इस प्रकार से कोई डेमोन्स्ट्रेशंस कर रहे हैं जहां पे आपके पास वेपन है, तो वहां पर आपको क्या करना होगा, उस कंडीशन में आपको आ, आ, पहले तो प्रायर परमिशन लेना होगी या फिर वेपन्स लेके ही मत जाइए। Clear? Can anyone form organisations? अब देखो क्या है, आपको मीटिंग्स लेना है, प्रोसेशंस लेना है, रैलीज निकालना है, डेमोन्स्ट्रेशन में अपने आप को मतलब अपना प्रोटेस्ट शो करना है अगर, तो उसके लिए आपको क्या हर इंसान बराबर रूप से free है क्या, ये जो आज़ादी है, ठीक है, is this freedom available to all, क्या इस प्रकार की आज़ादी हर इंसान को अवेलेबल है? तो यहाँ पे क्या है, yes yes it is the freedom of every individual to form organisation, मतलब जितने भी इंडिविजुअल्स हैं हर इंडिविजुअल को इस चीज़ की आज़ादी है कि वो क्या करे, uh, वो अपने हिसाब से अपने मतलब uh, जो भी उसका ऑब्जेक्टिव है उस ऑब्जेक्टिव के चलते मीटिंग्स, प्रोसेशन, रैलीज, डेमोन्स्ट्रेशंस कर सकता है। क्लियर है? तो इस सेंस में क्या है, हर इंसान को परमिशन है, हर इंसान को चीज़ें करने की आज़ादी है। जैसे हम देखते हैं वर्कर्स इन फैक्ट्री, तो फैक्ट्री वर्कर्स होते हैं, वो वर्कर्स हैं, लेकिन वर्कर्स होने के बावजूद भी अपने वो यूनियन बना लेते हैं, फैक्ट्री यूनियन वगैरह जो बनती है, ठीक है, वर्कर्स की यूनियन बना लेते हैं। उसी के साथ साथ अगर देखें हम citizens at various level against corruption, pollution, तो अलग अलग लेवल पे आपके सोसाइटी के लोग हो सकते हैं, वो पूरी सिटी के लोग हो सकते हैं, पूरे स्टेट के लोग हो सकते हैं, पूरी कंट्री के लोग हो सकते हैं। अलग अलग लेवल पे लोग क्या करते हैं, जैसे बहुत सारे मुद्दे हैं करप्शन के अगेंस्ट में क्या करते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन शो करते हैं, जैसे अन्ना हजारे ने किया था, अपने साथ लोगों को जोड़ा, ठीक है, और उन्होंने करप्शन के अगेंस्ट में आवाज़ उठाई, पॉल्यूशन के अगेंस्ट में। तो आप कुछ भी एक इशू के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट कर सकते हो, रैलीज निकाल सकते हो, मीटिंग्स ऑर्गेनाइज कर सकते हो, डेमोन्स्ट्रेशन निकाल सकते हो। क्लियर है? तो ये सारी चीजें हमने पढ़ी किसमें, freedom to hold meetings, processions, rallies and demonstration, ये आपका टॉपिक था। मैंने आपको बताया कि राइट टू फ्रीडम के अंदर आपको इस चीज की भी आजादी है। क्या ध्यान रखना होता है कि वो सब कुछ पीसफुल मैनर में हो, और अगली चीज क्या है कि आप हथियार वथियार लेके ना जाओ अपने साथ, क्योंकि आपका कोई भरोसा नहीं है, ठीक है, मतलब वो पब्लिक सिक्योरिटी को देखते हुए। क्लियर है? ये भी मैंने आपको बता दिया कि लॉ एंड ऑर्डर जो है वो मेंटेन रहना चाहिए। तो उस सेंस में क्या है कि जब भी आप इस तरह के पब्लिक प्रोटेस्ट करते हो तो आपको वहां पे लॉ एंड ऑर्डर का विशेष ध्यान रखना होता है। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा इस Video में। अब राइट टू फ्रीडम को और समझेंगे और कौन कौन से पॉइंटर्स हो सकते हैं राइट टू फ्रीडम में, आप और क्या क्या एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो वो सारी चीजें हम नेक्स्ट Video में डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे freedom to travel to any part of the country. पिछले Video में हमने क्या पढ़ा था? पिछले Video में हमारा जो ब्रॉड टॉपिक था वो था राइट टू फ्रीडम। मैं आपको बता रहा था कि आपका एक अधिकार क्या है, आजादी का। अब उस आजादी के अधिकार में कितनी सारी चीजें हैं, ठीक है, जो राइट टू फ्रीडम है उसमें हमने देखा बहुत सारे फ्रीडम है जो हम एक्सरसाइज करते हैं, जैसे freedom of speech and expression, ठीक है, another one is freedom to freedom to organise meetings, demonstrations, rallies, ये सारी चीजें। तो हमारे तरह तरह के आजादी के अधिकार हैं। अब उन्हीं में से एक अधिकार क्या है हमारा कि we are free to travel to any part of the country, मतलब हम कंट्री के किसी भी पार्ट में ट्रैवल करने के लिए free हैं, आजाद हैं, ये हमारा अधिकार है, ठीक है। अब देखिए इस चीज को समझते हैं। Citizens are free to reside and settle in any part of the territory of India. अब देखो यहां पे क्या है, इस चीज को समझिएगा। सिटीजन, सबसे पहली चीज तो सिटीजन मतलब क्या है, इंडियंस को ही ये राइट होगा। ऐसा नहीं है कि कोई भी बाहर से आ गया और वो हमारी पूरी कंट्री में कहीं भी रह सकता है, कहीं भी सेटल हो सकता है। ये सिटीजन्स को, citizens are free to reside and settle in any part of territory of India. अब कहीं भी रहने की आजादी, इसका मतलब ये नहीं कि आप पाकिस्तान में जाके घर बना लोगे अपना, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, territory of India. Territory of India मतलब क्या है कि जो इंडियन टेरिटरी है, ठीक, इंडियन टेरिटरी पे ही आप घर बना सकते हो, रह सकते हो, घूम सकते हो। क्लियर? ये आपका क्या है, अधिकार है। अब मुझे पता है बहुत सारे आप में से समझदार बच्चे हैं, ठीक है, तो उन लोगों के मन में ये सवाल आया होगा। क्या सवाल? Then what's the problem with J and K, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में ये एक्सेप्शन है, क्यों? क्योंकि अब चीजें बदल गई है। तो what's the problem, what's the problem with Jammu and Kashmir, north eastern states, parts of Andaman Nicobar island, ठीक है। तो क्या होता है कि आपको अधिकार ये दिया कि आप कहीं भी घूम सकते हैं, कहीं भी सेटल हो सकते हैं आप पूरी इंडियन टेरिटरी के अंदर। लेकिन फिर हम ऐसा देखते हैं कि जम्मू कश्मीर में पहले आर्टिकल 370 हटने से पहले लोगों को ये राइट नहीं था दूसरे इंडियन सिटीजन्स को कि वो वहां पर जाके प्रॉपर्टी खरीद सके, ठीक है। आज भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में कुछ देखा जाए तो कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में आपको वहां घूमने भी नहीं जाने दिया जाता, वहां पे प्रॉपर्टी भी नहीं खरीदने देते हैं। वही चीज अगर हम देखें कहां पे, अंडमान निकोबार आइलैंड में, तो वहां पे आपको घूमने भी नहीं दिया जाने जाता है और प्रॉपर्टी भी नहीं खरीदने देते हैं। तो ऐसा क्यों है? ऐसा करने के पीछे, ऐसा प्रोविजन के पीछे कारण है। देखो, आप ये नहीं बोल सकते कि हमारे फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहे हैं, क्यों? क्योंकि आप बोल रहे हो we are free to reside and settle in any part of the territory of India, और वहीं पे आप हमें रोक रहे हो। तो रोका जा सकता है। जैसे हमने क्या देखा था, जैसे हमने राइट टू इक्वालिटी वाले फंडामेंटल राइट में देखा था कि reservation are not the violation of right to equality. क्यों? क्योंकि वहां पे आप उस चीज को जस्टिफाई कर पा रहे हो, ठीक है, वो करना जरूरी था। वैसे यहां पे भी ये सारी चीजें या कुछ जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं, these restrictions are the reasonable restrictions. In restrictions के पीछे क्या है? इन रिस्ट्रिक्शंस के पीछे कारण है, वैलिड रीजंस है। क्या वैलिड रीजंस है, क्या कारण है, वो मैं आपको समझाता हूं। तो वैलिड रीजन है जैसे क्या कि आप अगर देखोगे जम्मू कश्मीर में तो अब रहा नहीं वो प्रोविजन, पहले इसलिए था क्योंकि पहले उस पर स्पेशल स्टेटस मिला हुआ था। लेकिन जैसे कुछ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के पार्ट्स हैं, ठीक है, parts of Andaman Nicobar island, तो इन सारी जगह पे क्या है, इन सारी जगह पे सेंसिटिविटी है। यहाँ पे ट्राइबल कल्चर है, कह सकते हैं कि वहाँ का कल्चर अलग है, शायद इस कारण से हमें वहां जाने नहीं दिया जाता है, हमें वहां प्रॉपर्टी नहीं लेने दी जाती है, ठीक है। तो यह कारण है। क्लियर? ये सारा हो गया हमारा। अब हम देखते हैं क्या, अब हम देखते हैं कि इस जो हमारे अधिकार है freedom to travel to any part of the country, इसमें और क्या-क्या चीजें आती है। इस राइट को एंजॉय करते हुए क्या है, सारे सिटीजन्स जो है enjoy this right, enjoying this right, people migrate from village to town, ठीक है, poorer regions to the prosperous region. अब क्या होता है, क्योंकि आपको अधिकार दिया गया है कि आप ट्रैवल कर सकते हो, घूम सकते हो, सेटल अपने आप को दूसरे पार्ट में सेटल करना चाहते हो, तो इसी राइट का एंजॉय, मतलब इसी राइट्स को एंजॉय करते हुए लोग क्या करते हैं, एक रीजन से दूसरे रीजन की तरफ मूव करते हैं। अधिकतर हम देखते हैं लोग शहरों से, सॉरी विलेजेस से शहर की तरफ, टाउन्स की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं, ठीक। और फिर दूसरी चीज़ हम क्या देखते हैं कि जो पुअरर रीजन है वहां से लोग प्रॉस्परस रीजन्स की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा अधिकतर लोग क्या अच्छा education के लिए या फिर कह सकते हैं कि चार पैसे ज़्यादा कमाने के लिए एक जगह छोड़ के दूसरी जगह माइग्रेट कर जाते हैं और इस चीज़ में उन्हें कोई रोक टोक नहीं होती है। क्यों नहीं होती रोक टोक? क्योंकि हमारा एक अधिकार, it is the fundamental right of the citizen of the country, ठीक है। जो जितने भी सिटीजन हैं उन सभी लोगों को ये फंडामेंटल राइट है कि they are free to move to any part of the country, ठीक है। They can reside there, they can settle themselves over there. तो ये एक अधिकार है हमारा, ठीक है। Same freedom extends to the choice of occupation. अब देखो क्या है कि यही इसी प्रकार से जो अब आपको कहीं भी घूमने की, कहीं भी सेटल होने की आज़ादी दी है, वही आज़ादी आपको चॉइस ऑफ ऑक्यूपेशन में भी दी है। मतलब चॉइस ऑफ ऑक्यूपेशन का मतलब क्या है कि आपको कोई रोकेगा नहीं, आपको जो काम करना है आप वो काम कर सकते हैं। जैसे जैसे एक एग्जांपल देता हूं कि आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आप डॉक्टर बनिए, आप लॉयर बनना चाहते हैं लॉयर बनिए, आप टीचर बनना चाहते हैं टीचर बनिए। आपको जो ऑक्यूपेशन चूज करना है आप वो ऑक्यूपेशन चूज करते हो, आपके ऊपर किसी प्रकार का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जैसे हम देखते हैं ना कि हमने एक माइंडसेट बना लिया कि women should be a housewife, तो वो ऐसा कंपल्शन नहीं होना चाहिए। इंसान जो ऑक्यूपेशन चूज करना चाहे वो उसे उस चीज, उस ऑक्यूपेशन को चूज करने की क्या होना चाहिए, आजादी होना चाहिए। आया समझ में? तो ये हमारा एक बेसिक डिस्कशन था किस चीज के ऊपर, वो था freedom to travel to any part of the country. और उसी के साथ साथ एक और जो आपको फंडामेंटल राइट मिलता है वो वो है freedom to choose any occupation of your wish, ठीक है। आप आपकी इच्छा अनुसार कोई भी ऑक्यूपेशन को क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हमने डिस्कस करी है। अब अगर आप देखेंगे तो राइट टू फ्रीडम कितना ब्रॉड राइट है एक तरह से देखा जाए, ठीक है। ये आपका एक ऐसा अधिकार है जिसमें बहुत सारी चीजें आती है। बहुत सारी चीजें क्या क्या आती है, बहुत सारी चीजों में हमने देखा कि इस अधिकार के अंतर्गत आपको क्या क्या मिलता है। इस अधिकार के अंतर्गत आपको मिलता है freedom of speech and expression, ठीक है। इस अधिकार के अंदर आपको क्या मिलता है कि आप मीटिंग्स ऑर्गेनाइज कर सकते हो, आप डेमोन्स्ट्रेशंस, प्रोटेस्ट, ये सारी चीजें कर सकते हो पीसफुली, ठीक है। मैं आपको ये भी बताता जा रहा हूँ कि एक्सेप्शन क्या है, किन चीजों का ध्यान रखना है। इसी अधिकार के अंतर्गत आप क्या है, इसी अधिकार के अंतर्गत आप you are free to travel to any part of the country, आप कहीं भी घूमने जा सकते हैं, कहीं भी आप सेटल हो सकते हैं, क्लियर है। और इसी अधिकार के अंदर और भी चीजें हैं, वो क्या है, वो ये है कि आपकी जो लाइफ है, ठीक है, तो आपकी जो लाइफ है, आपका जो जीवन है, उसको भी प्रोटेक्शन दिया जाता है राइट टू फ्रीडम के अंदर। वो क्या होता है, वो सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले कि आपकी लाइफ को कैसे प्रोटेक्शन दिया जाता है राइट टू फ्रीडम के अंदर, क्लियर। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे freedom of life and personal liberty. Right to freedom broad topic है, उसके अंदर हम अलग अलग तरह के फ्रीडम्स को पढ़ते आए हैं। देखा हमने कि राइट टू फ्रीडम के अंदर what are the variety of rights which we are exercising, ठीक है। अब ये लास्ट राइट जो है राइट टू फ्रीडम के अंदर वो मैं आपको बताने वाला हूं, वो है freedom of life and personal liberty. मतलब आपको आजादी है किस चीज की? अपनी लाइफ की और अपनी पर्सनल लिबर्टी की, आपकी स्वयं की जो लिबर्टी है उस चीज को आपको एंजॉय करने की पूरी आजादी है। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, किस सेंस में, चलिए वो समझते हैं। देखिए, no person can be deprived of his life, his और हर, ठीक है, हिज और हर लाइफ और personal liberty except according to the procedure established by law, ठीक है। अब देखो क्या है, किसी को भी किसी की भी लाइफ से डिप्राइव नहीं किया जाएगा, उसकी पर्सनल लिबर्टी से डिप्राइव नहीं किया जा सकता है। मतलब आपकी जान कोई भी नहीं ले सकता है, निश्चिंत रहिए। आपकी जो पर्सनल लिबर्टी है, मतलब आप खुलेआम घूम सकते हैं, ठीक है, आपके पास में पूरा ये राइट्स होना चाहिए या आपके अधिकार होना चाहिए कि आपको जहां जाना है वहां जा सकते हैं। तो ये पर्सनल लिबर्टी है आपकी, तो आपकी लाइफ, आपकी पर्सनल लिबर्टी को कोई भी इंसान नहीं ले सकता है, ठीक है, ये आपका अधिकार है। आया समझ में कि आपके पास ये अधिकार है कि आपकी, आ, आपका जीवन आपका है, वो आपके हिसाब से चलेगा। आपके हिसाब से चलने में भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन एक प्रोविजन है बस, क्या कि no person can be deprived of his, his or her life और personal liberty except according to the procedure established by law. मतलब अगर कुछ लॉ के द्वारा प्रोसीजर स्टैब्लिश की गई है तो उस हिसाब से आपकी लाइफ आपसे ली जा सकती है। मतलब क्या बोलना चाह रहा हूं मैं, जैसे हम देखते हैं किसी को कैपिटल पनिशमेंट मिलती है, कैपिटल पनिशमेंट मतलब फांसी की सजा मिलती है, तो वो क्या है, वो एक तरीके से प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ है। प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ के चलते आपकी पर्सनल लिबर्टी को हो एनक्रोच किया जा सकता है, जैसे आपको जेल में डाल देते हैं अगर आप क्राइम करते हो तो, ठीक है। तो वो क्या है, वो अगर कोई प्रोसीजर है जो कि लॉ के द्वारा स्टैब्लिश की गई है तो उस प्रोसीजर के थ्रू आपकी लिबर्टी को, आपके राइट्स को, आपकी लाइफ को क्या किया जा सकता है, आपसे लिया जा सकता है, ठीक है। सिर्फ यही एक्सेप्शन है, बाकी उसके अलावा कोई भी आपकी लाइफ आपसे नहीं ले सकता है, ठीक है। ये राइट टू लाइफ का पार्ट है या आपकी फ्रीडम का पार्ट है, क्लियर। तो जैसे प्रोसीजर स्टेब्लिश बाय लॉ में मैंने लिख दिया ऑर्डर, ऑर्डर्स ऑफ कोर्ट, ठीक है। जैसे कोर्ट्स अगर ऑर्डर दे देते हैं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, तो आपको क्या है, मृत्यु की सजा भी हो सकती है, मतलब सजाए मौत जो देखते हैं मूवीज में, फांसी की सजा, ठीक। और उसी के साथ साथ में आपको इम्प्रिजनमेंट भी हो सकता है। तो ये कुछ प्रोविजंस हैं जिसके थ्रू आपकी लाइफ, आपकी पर्सनल लिबर्टी को इंक्रोच किया जा सकता है। बाकी उसके अलावा आपकी लाइफ और आपकी पर्सनल लिबर्टी जो है वो पूरी तरह से आपकी, आपके पास पूरी आजादी से उसे एंजॉय करने का अधिकार है, क्लियर। अब देखो क्या है, इसी राइट में अगर हम देखें कि freedom of life and personal liberty, तो पर्सनल लिबर्टी से जुड़े हुए आपके और भी राइट्स होते हैं। क्या राइट होते हैं और भी, तो rights during the detention और अरेस्ट बाय द पुलिस। अब क्या होता है, पुलिस वाले आपको अरेस्ट करने आएंगे, ठीक है, या फिर आपको बंदी बना के रखना चाहेंगे, मतलब हो सकता है कि वो आपसे कुछ इन्वेस्टिगेट करना चाहें, तो उस समय के लिए भी आपको कुछ अधिकार हैं, उस समय के लिए भी आपको कुछ राइट्स हैं। ये अच्छे से पढ़ लेना, कल को पुलिस पकड़ने आएगी तो आपको आपके अधिकार पता होना चाहिए, क्लियर।
वैसे नौबत नहीं आना चाहिए कि आपको पुलिस पकड़ने आए। तो क्या अधिकार है कि गवर्नमेंट और police officer can not arrest और detain any citizen unless he has a proper legal justification. मतलब कि गवर्नमेंट अगर आपको अरेस्ट करना चाह रही है, आपको डिटेन करके रखना चाह रही है, आपको बंदी बना के रखना चाह रही है, पुलिस ऑफिसर्स अगर आए हैं आपको अरेस्ट करने के लिए, आपको बंदी बना के रखने के लिए, तो वो ऐसा नहीं कर सकते हैं। कब तक नहीं कर सकते हैं? Unless he has proper legal justification. मतलब जो पुलिस ऑफिसर आया उसके पास में अगर कोई प्रॉपर लीगल जस्टिफिकेशन नहीं है, प्रॉपर लीगल जस्टिफिकेशन मतलब क्या है कि लीगल जस्टिफिकेशन मतलब ये कि जैसे हम देखते हैं ना मूवीज में होता है वारंट लेके आओ, तो फिर वो वारंट लेके आते हैं, तो उस तरह से वारंट नहीं है, अगर कोई लीगल जस्टिफिकेशन नहीं है तो आपको अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। आया समझ में? जब तक उनके पास में कोई एक आ, किसी भी चीज को कह सकते हैं कि एक वैलिड वो नहीं है, रीजन नहीं है कि हाँ इस बिना पे हम इस इंसान को अरेस्ट कर रहे हैं, इस इंसान को डिटेन कर रहे हैं, जब तक आपको अरेस्ट नहीं किया किया जा सकता है। क्लियर? तो ये आपका फंडामेंटल राइट है एक तरह से, आपको ध्यान रखना है ये क्या कि you can not be detained और arrested by any police officer और government officer without any legal justification. जब तक वो आपको एक लीगल जस्टिफिकेशन नहीं देंगे आप उनके साथ मत जाइएगा। क्लियर? अब देखो क्या है, और अगर मान लो लीगल जस्टिफिकेशन है भी कि आपको आ, कह सकते हैं सस्पेक्ट के बेसिस पे आपको क्या किया जा रहा है, अरेस्ट किया जा रहा है, डिटेन किया जा रहा है, आपसे कुछ पूछताछ की जा रही है, तो उस समय पे गवर्नमेंट को कुछ आ, कह सकते हैं प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, आ, तो ये ऐसी कंडीशन हो गई कि if they have any legal justification at that time also government is required to follow some procedures. क्या प्रोसीजर्स फॉलो करना होगी? गवर्नमेंट और police has to follow some procedure while arresting someone if they have legal justification. ठीक है, ऐसे तो अरेस्ट कर ही नहीं सकते आपको, लेकिन अगर अरेस्ट करते भी हैं तो उनके पास क्या होना चाहिए, मतलब अरेस्ट करते समय उन्हें कुछ प्रोसीजर्स को फॉलो करना होगी। क्या क्या है प्रोसीजर्स? देखो, they are required to inform the reason for arrest. आपको सबसे पहले तो रीजन बताया जाए कि क्यों अरेस्ट कर रहे हैं। क्लियर है? मतलब यूँ ही किसी को भी गाड़ी में बिठा के नहीं ले जा सकते हैं, आपको पहले क्या बताया जाएगा, कारण बताया जाएगा कि आपको क्यों अरेस्ट किया जा रहा है। Clear? Inform the reason for arrest and detention to a person for that. और मतलब क्यों डिटेन किया जा रहा है, अगर बंदी बना के भी रख रहे हैं पुलिस स्टेशन में, आपको डिटेन करके रखा है, आपसे पूछताछ की जा रही है, तो उसके लिए आपको क्या बताना पड़ेगा, आपको प्रॉपर रीजन बताना पड़ेगा। आपको मतलब पुलिस आपको बताएगी कि आपको क्यों डिटेन किया गया है, क्यों अरेस्ट किया गया है। फिर और क्या प्रोसीजर फॉलो करना होती है, arrested person shall be produced before the magistrate within a period of 24 hours of arrest. मतलब जैसे आपको आज अरेस्ट करके ले गए और आज अरेस्ट करके ले जाने के बाद में क्या है, आज अरेस्ट करके ले जाने के बाद में अगला जो, जैसे आज चार बजे ले गए तो कल के चार बजे के अंदर अंदर आपको you are required to be presented before the magistrate. मतलब जज के सामने आपको क्या करना होगा, प्रेजेंट करना होगा। अब ऐसा नहीं कि आपको थाली पे सजा के प्रेजेंट करेंगे, मतलब आपको क्या है, ये जज को इन्फॉर्म कर देना होगा एक तरीके से कि हाँ हमने इस इंसान को अरेस्ट किया है, डिटेन किया है और ये 24 आवर्स के अंदर अंदर आपके सामने पेश किए जाएँगे। तो ये वो प्रोविजन है। इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि कोई भी इंसान, जज वहाँ पे बता देते हैं, फिर जज के सामने अगर प्रेजेंट किया जाता है, मजिस्ट्रेट के सामने प्रेजेंट किया जाता है, तो मजिस्ट्रेट उस चीज को क्लियर कर देते हैं कि हाँ इस इंसान का आगे क्या करना है, मतलब बंदी बनाए रखना है, अरेस्टेड मतलब अरेस्ट सिनेरियो में रखना है, नहीं रखना है या फिर छोड़ देना है, तो वो सारी चीज़ों को फिर आगे जुडिशियरी संभाल लेती है। पुलिस का काम क्या होता है, सिर्फ अरेस्ट करके लाना और प्रेजेंट कर देना। तो वो आपका एक प्रोविजन है, मतलब ये आपका राइट कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि गवर्नमेंट को एक प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है कि जिस भी इंसान को अरेस्ट किया है तो ऐसा नहीं कि पुलिस स्टेशन में ही एक महीने तक बिठा के रखा है उसे, उन्हें क्या है ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर अंदर उस इंसान को police is required to present that arrested person in front of the magistrate, nearby magistrate, ठीक है, जो भी पास में मजिस्ट्रेट होगा उनके सामने प्रेजेंट करना रहता है। फिर arrested person has a right to consult a lawyer और engage a lawyer for his her defence. अब क्या होता है कि मान लो चलो लीगल जस्टिफिकेशन भी था, उन्होंने क्या किया, मुझे अरेस्ट कर लिया, ठीक है, मैं चले गया उनके साथ में। अब क्या होता है कि उन्होंने मुझे 24 आवर्स के अंदर अंदर क्या है मजिस्ट्रेट के सामने प्रेजेंट भी कर दिया। अब लेकिन मैं इस 24 आवर्स के पहले चाह रहा हूं कि मैं अपने लॉयर के साथ में क्या करूं, मैं अपने लॉयर के साथ में एक तरह से कुछ एडवाइस लेना चाहता हूं, मैं अपने लॉयर, अपने डिफेंस में एक लॉयर को हायर करना चाहता हूं, तो वो भी मेरा एक अधिकार है। और इसीलिए आपने जैसे छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर का कंसेप्ट होता है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर का कंसेप्ट क्या होता है कि मान लो कोई इंसान गरीब है, वो लॉयर की फी नहीं दे सकता है, तो एक गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि गवर्नमेंट उसे लॉयर भी प्रोवाइड करे। आया समझ में? तो these are some of the rights which are given in our constitution. और ये राइट्स किस चीज से रिलेट होते हैं? These are the rights of freedom of life and personal liberty. मतलब हमारी जो, हमारा जो जीवन है, हमारी जो लाइफ है, हमारी जो पर्सनल लिबर्टी है, उस चीज से जुड़े हुए हमारे क्या अधिकार है, उस चीज के ऊपर हमारी कितनी आजादी है, तो उन सभी चीजों के बारे में यहाँ पे बताया गया है। क्लियर है? तो हमने ये सारा सब कुछ पढ़ा किसमें, या ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा राइट टू फ्रीडम के अंडर में। तो अब हमने राइट टू इक्वालिटी पूरा कंप्लीट कर लिया था, राइट टू फ्रीडम भी इन सारे राइट्स के साथ में हमारा कंप्लीट होता है। अब अगला राइट कौन सा है हमारा? अब अगला फंडामेंटल राइट जो हमारा आएगा वो, वो होने वाला है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। ठीक है, आपको कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम यही सारी चीजें डिस्कस करने वाले हैं कि राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन होता क्या है, कैसे काम करता है, ये सारी चीजें। क्लियर? इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। पिछले वीडियो तक हमने राइट टू फ्रीडम कंप्लीट कर चुके हैं। राइट टू फ्रीडम के जो भी अलग-अलग डायमेंशंस थे वो मैंने आपको बता चुका हूं। अब हम पढ़ेंगे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। अब देखिए, अगर इस शब्द को समझते हैं, इस हेडिंग को समझते हैं, इस राइट को समझते हैं, हम इस अधिकार को समझते हैं हमारे, तो इसमें क्या बता रहे हैं, ये एक हमारा अधिकार है किसके विरुद्ध, किसके अगेंस्ट, एक्सप्लॉयटेशन के अगेंस्ट में। एक्सप्लॉयटेशन मतलब क्या है? एक्सप्लॉयटेशन मतलब जैसे अगर आपके बड़े भाई बहन है तो वो आपसे क्या करते हैं, एक्स्ट्रा टॉफीज छुड़ा लेते हैं, तो वो आपका एक्सप्लॉयटेशन हो गया। ठीक है, एक्सप्लॉयटेशन मतलब इसी तरह से क्या है कि जब आपके साथ अन्याय हो रहा है तो वो एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो हमारे साथ अन्याय ना हो, इस चीज के अगेंस्ट में हमारे लिए क्या है, इस चीज के अगेंस्ट में हमारे लिए अधिकार हैं, राइट्स हैं, जो कि हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं।
क्लियर है? तो वही सारी चीजें हम इस video में पढ़ने वाले हैं। इस video को देखने के बाद में आपको ये क्लियर हो जाएगा what are the right against exploitation given in our constitution, given in Indian constitution. Start करते हैं। Right to equality and liberty explains that no one should be exploited. देखो वैसे तो देखा जाए तो जब आपको राइट टू इक्वालिटी दी गई है, समानता का अधिकार दिया गया है, ठीक है, लिबर्टी दी गई है, आजादी दी गई है, तो इन सारी चीजों के चलते अपने आप ही आ जाता है कि जब आपको इक्वालिटी है तो आपको कोई एक्सप्लॉइट कैसे कर सकता है। जब सबको हम एक नजर से देखेंगे तो फिर हम किसी के साथ अन्याय कैसे होने देंगे, ठीक है। तो अगर हम ऐसा कहें कि right to itself is itself coming under the right to equality और राइट टू लिबर्टी, तो वो भी सही है। लेकिन क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स का एक ब्रॉड विजन था, उन्हें समझ में आ रहा था कि लोग इतने समझदार नहीं है, ठीक है, वो एक्सप्लॉइट करेंगे ही करेंगे, तो उसके लिए क्या किया उन्होंने, इस समस्या से ऊपर आने के लिए specifically right against exploitation mention किया गया है। स्पेसिफिकली राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन क्या है देखो, Yet the constitution makers thought it was necessary to write down certain clear provisions to prevent exploitation of the weaker section of the society. आया समझ में कि कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने सोचा कि यह जरूरी है कि हम एक बार स्पेसिफिक तरह से क्लियरली लिख दें राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में क्या क्या है, क्या होता है राइट राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, जिससे हम क्या कर सके, हमारी सोसाइटी का जो वीकर सेक्शन है उसे बचा सके, उसे एक्सप्लॉइट होने से रोक सके। आया समझ में? तो वही सारी चीजें। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ब्रॉडली अगर हम बात करें, if we discuss broadly, तो तीन राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन के प्रोविजंस हैं, या फिर कह सकते हैं कि तीन फ्रंट्स पे बात की गई है। क्या है वो तीन fronts? Prohibition of traffic in human beings. अब ट्रैफिक मतलब वो वाला नहीं, कार गाड़ी वाला, ठीक है। यहाँ पे ट्रैफिक का मतलब क्या होता है? Buying and selling of human beings. Clear? तो सबसे पहला राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में जो आपको प्रोविजन मिलता है, जो अधिकार मिलता है, वो क्या है कि हमारी गवर्नमेंट ने, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या करके रखा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने ट्रैफिक इन ह्यूमन बींग्स को प्रोहिबिट करके रखा है। ट्रैफिक इन ह्यूमन बींग्स मतलब आ, इंसानों में खरीद फरोख्त नहीं हो सकती है। अब आप बोलोगे इंसान कोई लौकी गिलकी थोड़ी ना है जो हम खरीदेंगे बेचेंगे, तो आपका तो एक पर्सपेक्टिव ये रहेगा कि इंसान भी खरीदे बेचे जा सकते हैं क्या? तो जी हाँ, क्या होता है कि पहले के समय में होता था, आज भी चोरी छुपे होता है बहुत सी जगह, ठीक है। आप बहुत सारी स्टोरीज पढ़ते हैं, आप न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स पढ़ते हैं कि इतने लोग खरीदे गए, इतने लोग बेचे गए। तो वो क्या होता है कि ह्यूमन बींग्स को खरीदा जाता था, बेचा जाता था। क्यों खरीदते बेचते होंगे, ठीक है। तो ट्रैफिक का मतलब मैंने बता दिया, traffic means selling and buying of human beings. अब क्यों किया जाता था ऐसा, ठीक है। तो यूजुअली वुमेन, ठीक है, अधिकतर खरीदा बेचा जाता था किसको, महिलाओं को, बच्चों को खरीदा बेचा जाता था, उनके बॉडी ऑर्गन्स निकाल लिए जाते हैं। जैसे आपने शिवाय मूवी देखी है, मैं आपको बताता हूँ ना, हर हर चीज क्या मिल जाती है आपको सोसाइटी में मिल जाती है। सोशल साइंस सिर्फ बुक में मत घूमते रहना। तो उसमें हम देखते हैं कि बच्चों को खरीदा बेचा जा रहा था, क्यों? ताकि वो उनके बॉडी ऑर्गन्स निकाल के बेच सकें। महिलाओं को खरीदा जाता है usually women for immoral purpose, ठीक है। तो इमोरल पर्पस मतलब जैसे आप उन्हें देख सकते हैं प्रोस्टिट्यूशन वाले बिजनेस में धक्का दिया जाता है, ठीक है। तो इन सारे पर्पसेस से क्या होता है, खरीदा जाता था इंसानों को, बेचा जाता था। तो हमारे और ये मतलब जब आप किसी को खरीद रहे हो, बेच रहे हो और उसे सब ह्यूमन की तरह कंसीडर कर रहे हो, तो ये क्या हो गया, ये तो वायलेशन है फंडामेंटल राइट्स का, या आप एक्सप्लॉइट हो रहे हो। तो इस चीज के अगेंस्ट में हमें क्या मिलता है, प्रोटेक्शन मिलता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में। आया समझ में? दूसरा फ्रंट क्या है, दूसरा फ्रंट देख लेते हैं। उसके पहले एक फोटो दिखा देता हूं मैं आपको। देखो जैसे क्या है, ये फोटोग्राफ्स के थ्रू आई होप आप समझ पाएंगे कि क्या होता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन। जैसे I am not for sale, ये फोटोग्राफ जो बोलता है, तो मतलब आप ह्यूमन बींग्स को यूजुअली uh, जैसे हमने देखा वुमेन फॉर इमोरल पर्पस, तो वो खरीदना बेचना जो होता है वो गलत होता है। क्लियर? और देखते हैं तो prohibition of forced labour and begar, forced labour and begar. Forced labour तो आपको समझ आ गया, ठीक है, इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हो तो इतना समझ आ जाता है। मतलब क्या है, जबरदस्ती किसी से लेबर करवाई जा रही है, फोर्स्ड लेबर। एंड बेगार, बेगार क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूं। बेगार भी इसी चीज को कहा गया है। Begar is a practice where the worker is forced to render services for free और एट नॉमिनल रेम्यूनरेशन, ठीक है। अब देखो क्या है, मतलब आपने ये सुना होगा बंधुआ मजदूर वाला, बॉन्डेड लेबर, वो आगे पढ़ेंगे अभी हम, ठीक है। तो फोर्स्ड लेबर में क्या होता है कि आपने किसी इंसान को एक बार खरीद के ले आए हो या फिर एक बार पैसे दे दिए हैं, ठीक है। अब एक बार पैसे दे दिए आपने, मान लो उस इंसान को एक लाख रुपए दे दिए एक बार, अब आप उसको जीवन भर काम करवा रहे हो, ठीक है। A practice where the worker is forced to render services, किसको सर्विसेज देना, टू हिज मास्टर, मतलब जिसने भी उसे खरीदा है या फिर जिसने भी उसे पैसे दिए हैं। तो जब एक वर्कर क्या करता है, लंबे समय तक ही और she is rendering services to his master, ठीक है, फॉर free, या तो वो free में काम कर रहा है और एट नॉमिनल रेम्यूनरेशन, ठीक है, या फिर बहुत कम पैसों में काम करवाया जा रहा है। जैसे आज मैं आपको बताऊं तो आज भी कुछ रूरल एरियाज है, क्रूड एरियाज है, जहां पे आदमी दिन भर पत्थर फोड़ता है, कड़ी मेहनत करता है और कितने पैसे मिलते हैं जितने में आप एक डेयरी मिल्क सिल्क खा जाते हो, पचास रुपए सौ रुपए, ठीक है, बोलो छोटी वाली। अब सोचो पचास सौ रुपए में कहाँ डेयरी मिल्क मिल रही है सर, तो आप मुझसे मांगने आ जाओ, ठीक है। तो उस सेंस में मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं यहाँ पे कि बहुत नॉमिनल रेम्यूनरेशन, बहुत कम पैसों में जहां पे लोगों को काम करवाया जा रहा है या फिर free में काम करवाया जा रहा है, वो होता है बेगार सिस्टम, ठीक है। और यही चीज अगर लाइफ लॉन्ग पीरियड तक चलती है तो ये बॉन्डेड लेबर बन जाती है, बंधुआ मजदूर, मतलब एक बार पैसे दे दिए और जीवन भर उससे काम करवा रहे हैं, ठीक है। तो it bonded labour if performed on life long basis, और अगर यही चीज आप लाइफ लॉन्ग बेसिस पे परफॉर्म कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, बॉन्डेड लेबर कहलाएगा। क्लियर है? तो इस चीज के अगेंस्ट में भी हमें क्या मिलता है, प्रोटेक्शन मिलता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में। Clear? Prohibition of forced labour और एंड बेगार। अब आते हैं किस पे, तीसरी चीज और क्या है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन में, तीसरा पॉइंट क्या है, तो देखो इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे ही बनना है, what are the provisions provided under right against exploitation. तो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन का ये प्रोविजन है आपके पास, प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड लेबर, ठीक है। प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड लेबर मतलब क्या होता है कि चाइल्ड लेबर समझते हैं आप, चाइल्ड लेबर मतलब क्या है कि जो बच्चे होते हैं, बच्चों से काम करवाना लेबर की तरफ, ठीक है। अब बच्चों की डेफिनेशन क्या है, आजकल तो 10 साल का बच्चा भी अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं। तो बच्चों की डेफिनेशन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से 14 साल से नीचे के जो बच्चे हैं, आई होप 9th class शायद आप भी 14-15 के आसपास ही हो, ठीक है। तो प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड लेबर में ये बताया गया है कि 14 साल से नीचे के जो बच्चे हैं, ठीक है, children below the age of 14 can not be employed in a factory, factory में काम पे नहीं रख सकते हो, और माइन और इन एनी हजार्डियस वर्क, ठीक है, मतलब जहां पे हजार्डियस वर्क मतलब जहां पे खतरा हो, खतरा हो, जैसे मैं आपको बताता हूं कि जो फायर क्रैकर्स होते हैं, ठीक है, तो अब वहां पे आप देखते हो छोटे छोटे बच्चे रहते हैं, नाजुक नाजुक से हाथ रहते हैं और डेलिकेटेड काम रहता है कि जो पटाखे होते हैं उसके अंदर बारूद ही भरना रहता है, तो बच्चों को हायर कर लिया जाता है कम पैसे में। इस तरह से क्या किया जाता है कि अधिकतर ऐसी इंडस्ट्रीज कुछ होती है जो अब जैसे आप देखोगे फोटोग्राफ्स दिखाते हैं हम आपको, तो यहाँ पे क्या है छोटे छोटे बच्चे हैं, अब ये देखो छोटा सा बच्चा है काम कर रहा है, तो कम पैसे में भी क्या किया जा सकता है, कम पैसे में लोगों को ऐसा लगता है ठीक है कम पैसे में बच्चे कहाँ मिलेंगे। आप होटल्स पे देखोगे आप तो होटल्स पे क्या होता है कि बर्तन साफ करने के लिए छोटे बच्चों को रख लिया जाता है, तो ये चाइल्ड लेबर होता है सारा, ठीक है। No they won't understand that some toys aren't safe for kids under 14। अब देखो बच्चों की उम्र क्या होती है, 14 साल के छोटे बच्चे हैं, उन्हें uh, खेलना चाहिए, पढ़ना चाहिए, सीखना चाहिए इन चीज़ों को, और उस समय पे आप उन्हें टॉयज के नाम पे क्या दे रहे हो, छेनी हथौड़ा ये सारी चीज़ दे रहे हो और काम करवा रहे हो, तो these are not their toys, ठीक है, वो उनके खेलने का सामान नहीं है और वो उनके लिए खतरनाक हो सकता है, मतलब उस सेंस में एक सटायर के सेंस में बताया गया है इस चीज़ को। फिर ये बॉन्डेड लेबर का, जैसे आप देखिए सारे लोगों को ले जा रहे हैं काम पे, तो इस तरह से ये कुछ फोटोग्राफ्स आपको शायद एक आइडिया क्लियर कर देगी कि हमारे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में हमें क्या क्या चीजें मिली है, क्या क्या मिला है। Prohibition of traffic in human beings वो समझाया मैंने आपको, prohibition of forced labour and बेगार ये समझाया, और prohibition of child labour. I hope सारी चीजें क्लियर है। तो हमारा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन जो एक फंडामेंटल राइट है वो भी कंप्लीट हो गया है, right to equality, right to freedom, right against exploitation हो गया है, ठीक है। अब ऐसे और जो राइट्स बचे हम उन राइट्स को डिस्कस करते चलेंगे। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे right to freedom of religion. पिछले वीडियो तक हमने कौन कौन से राइट्स पढ़ चुके हैं, फंडामेंटल राइट्स पढ़ रहे थे हम, हमने राइट टू इक्वालिटी देखा, राइट टू फ्रीडम देखा, कॉम्प्रिहेंसिव सेंस में देखा, सारे राइट्स, उसके अंदर क्या क्या हमें अधिकार मिले वो सब कुछ देखा। फिर हमने क्या देखा था, फिर हमने देखा था राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, जो हमारा लास्ट वीडियो था। अब राइट्स की कहानी को आगे बढ़ाते हुए अब कौन सा राइट पढ़ने वाले हैं हम, हम पढ़ेंगे right to freedom of religion. मतलब आपको क्या आजादी है, क्या आपके अधिकार है, किस सेंस में, धर्म की अगर बात की जाए, रिलीजन की अगर बात की जाए, ठीक है, तो रिलीजियस फ्रीडम, इन सारी चीजों से आप रिलेट कर सकते हैं। देखो ये बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है, ठीक है, सेंसिटिव टॉपिक इस सेंस में क्योंकि गवर्नमेंट को बहुत ध्यान रखना होता है, क्योंकि रिलीजन के नाम पे आदमी सबसे पहले क्या होता है, आग बबूला होता है। तो उस सेंस में क्या है, गवर्नमेंट को बहुत जुडिशियसली इन चीजों को संभालना होता है। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ही लिबरल राइट्स दिए हैं, जैसे हमने डिस्कस किया था केस स्टडी, अगर आपको ध्यान हो, सऊदी अरेबिया में था क्या कोई राइट टू रिलीजन? नहीं, कोई राइट टू रिलीजन नहीं था, ठीक है। और हमारी कंट्री में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इतना बड़ा स्कोप है इन अधिकारों का कि हमें खुश होना चाहिए उस चीज पे, लड़ना झगड़ना नहीं चाहिए बिल्कुल भी। क्लियर है? आइए इस चीज को समझते हैं। तो right to freedom include right to freedom of religion as well, ठीक है। मतलब जैसे जो राइट टू फ्रीडम हमने डिस्कस किया था, अब आजादी की बात की जा रही है तो उसमें हर चीज की आजादी मिल गई है, इक्वालिटी की बात की जा रही है तो उसमें हर चीज की रिलीजियस इक्वालिटी भी मिल गई है ना। तो ये भी वही वाला सीन है जो हमने पिछले वीडियो में देखा था, क्या कि राइट टू फ्रीडम के अंदर ही right to freedom of religion समाया हुआ है, ठीक है, it is already inside it. लेकिन फिर भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने स्पेसिफिकली क्या करा, उस चीज को क्लियर कर दिया। कैसे क्लियर करा? Constitution says that India is a secular state. ये शब्द, ठीक है, ये शब्द आपको हमेशा ध्यान रखना है, इसका मीनिंग मैं आपको, अब देखो आपने बहुत सारे बच्चे एट्थ class में भी पढ़ा था, आपको ध्यान है, लेकिन इस शब्द को हमेशा ध्यान रखना आगे तक, क्योंकि बार बार ये चीजें आती है और ये चीजें शब्द सुनते समय क्लिक हो जाना चाहिए कि अच्छा इसका मतलब क्या है। सेक्युलर मतलब धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। India is a secular state मतलब इंडिया क्या एक, भारत एक धर्म निरपेक्ष देश है। कैसे, वो मैं समझाता हूं। पहले सेक्युलरिज्म, सेक्युलरिज्म का मतलब ये होता है कि हम क्या करते हैं, लिटरल मीनिंग ये होता है सेक्युलरिज्म का कि अलग अलग कर दो, स्टेट को अलग कर दो और रिलीजन को अलग कर दो। रिलीजन के मैटर में स्टेट इंटरवीन नहीं करेगा, मतलब गवर्नमेंट कंट्री इंटरवीन नहीं करेगी, और कंट्री के स्टेट के मैटर में रिलीजन इंटरवीन नहीं करेगा। दोनों के बीच में क्या कर दो, डिफरेंशिएट कर दो, दोनों के बीच में डिफरेंसेस हैं और दोनों को अलग अलग रहने दो, ये सेक्युलरिज्म होता है, ठीक है। अब इंडियन सेक्युलरिज्म की बात की जाए तो इंडियन सेक्युलरिज्म क्या है कि जी हाँ, हम रिलीजियस प्रैक्टिसेस को बिल्कुल भी परेशान नहीं करते। हर इंसान का अपना एक रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू है, हर रिलीजन का एक अपना स्टाइल है, स्ट्रक्चर है, वो अपने हिसाब से चीजें करता है, ठीक है। और वैसे ही क्या है, गवर्नमेंट अपना काम करती रहेगी, तो दोनों में बिल्कुल अपने अपने काम करने दिया जाता है, कोई छेड़छाड़ नहीं होती है। और इंडियन सेक्युलरिज्म को हमने इसी तरह से डिफाइन करा, Indian secularism practices an attitude of principled and equal distance. Principled मतलब क्या है कि हमने कुछ गाइडलाइंस बना ली, हाँ, कि इन मैटर्स पे हम रिलीजन के साथ बिल्कुल इंटरफेयर नहीं करेंगे। और इक्वल डिस्टेंस मतलब हर धर्म को हमने क्या देखा है, समान नजरों से देखा है। तो ये प्रिंसिपल्ड और इक्वल डिस्टेंस का प्रिंसिपल अडॉप्ट किया इंडियन सेक्युलरिज्म में फ्रॉम ऑल रिलीजन। आया समझ में? अब देखो क्या है कि समय आने पे लेकिन हमारे इंटरवीन करती है गवर्नमेंट। समय आने पे कैसे, तो आपने रिसेंटली जैसे देखा होगा ट्रिपल तलाक वाले इशू में इंटरवीन करा गवर्नमेंट ने, ठीक है, वो भी एक रिलीजियस इशू था लेकिन गवर्नमेंट ने इंटरवीन करा। क्या वही वाली बात है कि यहाँ पे जस्टिफ, जस्टिफाई कर पा रहे हो ना आप, government can justify its action. कैसे जस्टिफाई कर सकती है गवर्नमेंट कि भैया इंटरवीन करना जरूरी है, वुमेन्स के राइट का वॉलेशन हो रहा है, माना रिलीजियस मैटर है। वैसे अनटचेबिलिटी को बैन किया तो वो रिलीजियस वो था कि हाँ हिंदुइज्म में क्या है, वर्ण सिस्टम है और अनटचेबिलिटी तो होना चाहिए क्योंकि रिलीजियस रिलीजियस टेक्स्ट में ऐसा है। लेकिन क्या है, गवर्नमेंट ने इंटरवीन करा। क्या बोला गवर्नमेंट ने, नहीं अनटचेबिलिटी नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि ये क्या कर रही है, ह्यूमन डिग्निटी के अगेंस्ट जा रही है, राइट टू इक्वलिटी के अगेंस्ट जा रही है। पढ़ा था राइट टू इक्वलिटी में, तो वही चीज रहती है कि प्रिंसिपल डिस्टेंस है, हमने कुछ बना लिए हैं, मतलब हमारी गवर्नमेंट का काम करने का एक तरीका है, कुछ प्रिंसिपल्स हैं, उनके बेसिस पर अगर जरूरत पड़ती है तो वो इंटरवीन भी करती है। क्लियर है?
अब देखो क्या है, every citizen has the right to profess, practice and propagate, ठीक है, ये शब्द समझना है। प्रैक्टिस, आप किसी भी तरह का धर्म को क्या कर सकते हो, किसी भी तरह के धर्म को किसी भी तरह से प्रैक्टिस कर सकते हो जो आपका धर्म बोल रहा है। प्रोपेगेट, आप अपने धर्म को फैला सकते हो, ठीक है, लोगों तक बता सकते हो। तो यही प्रोफेस, प्रैक्टिस, प्रोपेगेट का अधिकार है आपको, मतलब ये आपके राइट्स हैं, ठीक है। Every citizen has the right to profess, practice and propagate the religion of his her choice. जरूरी नहीं कि आप जिस धर्म में पैदा हुए हो आप उसी धर्म को फॉलो करते रहो जीवन भर, ठीक है। ऑफ his her choice का मतलब ये आप अपनी इच्छा अनुसार, आप किसी एक धर्म में पैदा हुए, आपको आपका धर्म बदलना है, आपकी इच्छा है, आप जानना चाह रहे हो, दूसरे धर्म को सीखना चाह रहे हो उससे, तो you are free to change your religion. आ गया समझ में? तो ये वही बताया, person is free to change religion on his और हर ओन will. मतलब ये इस शब्द को अंडरलाइन करो, ओन will मतलब आप अपनी इच्छा से जैसा धर्म फॉलो करना चाहो, आप किसी धर्म को फॉलो नहीं करना चाह रहे हो, आप उस चीज के लिए भी अलाउड हो। आया समझ में? तो ये एक तरीका होता है, मतलब कह सकते हैं कि इस तरह से हम सेक्युलर प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट करते हैं कि रिलीजियस बाउंडेशंस नहीं होगी किसी के ऊपर। रिलीजन पहले क्या होता था, पहले सोसाइटी ऐसी थी कि पहले सब कुछ everything was governed according to the religion. Religion जैसा चाह, मतलब रिलीजियस अथॉरिटी जैसा बोल देती थी वैसा होता था। पहले हम देखते थे कि राजा भी जो रहते थे तो राजा को भी कौन गवर्न करता था, मतलब राजा भी, राजा एक तरह से किसके ओपिनियंस के हिसाब से चलते थे, जो हाईएस्ट अथॉरिटीज होती थी वहां पे प्रीस्ट वगैरह जो होते थे उनकी बातें सुन के चीजें करा करते थे। तो पहले सब कुछ रिलीजियस सेंट्रिक होता था, लेकिन जैसे जैसे सेक्युलर स्टेट्स बनते चले गए तो रिलीजन से क्या होने लगा, एक इक्वल डिस्टेंस की बात की जाने लगी, प्रिंसिपल डिस्टेंस की बात की जाने लगी, इक्वलिटी की बात की जाने लगी, ठीक है। तो ये वही हमारी, ये सारी चीजें हमारे इंडिया को एक सेक्युलर स्टेट बनाती है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे मैंने हर हिज और हर ओन will pay बताया, फोकस किया था ना, तो अगली चीज ये ध्यान रखना है, but no one should compel another person to convert, ठीक है। मतलब आप कन्वर्ट होना चाह रहे हो तो खुद से होना चाह रहे हो by your own will, his और हर ओन will, तो तब तक ठीक है, लेकिन no one should compel another person to convert, मतलब आप किसी को जोर जबरदस्ती नहीं चेंज करवा सकते हो लेकिन रिलीजन, ठीक है। ये सेक्युलरिज्म के अंदर आता है क्या कि इंसान अपनी इच्छा से बदलना चाह रहा है, बदलना चाह रहा है धर्म, बहुत बढ़िया है, बदलने दो, लेकिन अगर आप किसी को कंपेल कर रहे हो, if you are forcing somebody, तो वो गलत है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। But no one should compel another person to convert, clear, by force, fraud, inducement और अलार्मेंट, मतलब किसी प्रकार की लालच देके, डरा के, धमका के, किसी के साथ में छल करके, फ्रॉड करके, तो ये सारे तरीकों का इस्तेमाल करके अगर आप किसी का धर्म बदल रहे हो तो फिर पुलिस बहुत मारती है, ठीक है। क्या करती है गवर्नमेंट आपके अगेंस्ट में एक्शन लेती है, क्लियर। अब देखो और क्या है, और भी चीजें इसमें कि हमारा जो right to freedom, right to freedom of religion जो है उसके अंदर में और सारी और भी चीजें आती है, वो क्या क्या है, under the freedom to practice religion one can not do whatever he she want. अब ऐसा भी नहीं है कि आप धर्म के नाम पे कुछ भी करते जाओ, कुछ भी करते जाओ मतलब क्या है कि आप बोल दोगे कि मेरे अंदर तो स्वयं भगवान ने अवतार ले लिया, अब उन्होंने बोला है कि दस लोगों की बलि चाहिए, तो आप बोलोगे कि और गवर्नमेंट को इस मैटर में इंटरवीन नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारा रिलीजियस मैटर है और सेक्युलर स्टेट होने के चलते गवर्नमेंट को इंटरवीन नहीं करना चाहिए। और इस नाम पे आप क्या कर रहे हो, धर्म का सहारा लेके दस लोगों की बलि दे दोगे, तो ये कहां तक जस्टिफाइड है? ये जस्टिफाइड नहीं है, बिल्कुल जस्टिफाइड नहीं है, ठीक है। तो under the freedom to practice religion one can not do whatever he she want, मतलब जो उसे जैसा लगता है वो वैसा नहीं कर सकता, उसे अपने रिलीजियस प्रिंसिपल्स को, अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हुए कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है, ठीक है। तो वो वही बताया गया है, जैसे सेक्रीफाइस, सेक्रीफाइसिंग एनिमल्स और ह्यूमंस, पता लग रहा है आप लोगों की, इंसानों की बलि देना चालू कर दो धर्म के नाम पे, तो वो क्या है, वो जस्टिफाइबल बिल्कुल नहीं है, वो गलत है, सरासर गलत है। आप इस, इस तरह से किसी को क्या सेक्रीफाइस नहीं कर सकते एनिमल्स को, ह्यूमंस को। फिर अगली चीज क्या है, डिस्क्रिमिनेशन विद वुमेन। आप महिलाओं के साथ में क्या है, किसी प्रकार का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो धर्म के नाम पे। जैसे क्या होता है कि विडो का आपने देखा होगा कि अधिकतर जैसे वृंदावन वगैरह में विडोज को क्या कल्चर है कि वो व्हाइट साड़ी पहनेंगी और आ, इस तरह से उनके हेड को शेव कर दिया जाता है, ठीक है। तो their heads are being shaved, तो ये सारी चीजें नहीं होना चाहिए। अगर वो अपनी इच्छा से करना चाह रही हैं तो बिल्कुल सही है, ठीक, लेकिन आप अगर फोर्स करो कि नहीं आप विधवा हो, जैसे सती प्रैक्टिस क्या थी, सती भी तो ये था, दो चीजें वहां पे वुमेन के राइट भी वायलेट हो रहे हैं और उसी के साथ साथ में क्या हो रहा है, वुमेन के राइट के वायलेशन के साथ साथ में एक तरह से कह सकते हैं कि जो वुमेन थी उसको फोर्स किया जा रहा है, वो अपनी इच्छा से नहीं कर रही थी सती, तो वो गलत था। आया समझ, इसी कारण सती बैन किया गया। जैसे विडो को यहाँ पे भी उनके आ, आ, सिर मुंडवा दिए जाते हैं, उन्हें सफेद साड़ी पहनने के लिए मजबूर किया जाता है, तो ये फोर्सफुली ना हो, ठीक है। तो ये वही बताया गया, under the freedom to practice religion one can not do whatever he she wants. आ गया समझ में? और उसके बाद में गवर्नमेंट की भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जब वो अपने आप को सेक्युलर बोलती है, तो government's work on being secular, government को किस तरह से अपने कंडक्ट को कैरी आउट करना होता है, गवर्नमेंट को किस तरह से पब्लिक में अपने एक्टिविटीज को कैरी आउट करना होता है एक सेक्युलर स्टेट में। तो no favour and no discrimination towards any religion, government को इस चीज का विशेष ध्यान रखना होता है कि वो ना किसी को फेवर दें, ना किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन करें। सिंपल सी चीज है, मतलब गवर्नमेंट ना किसी रिलीजन को फेवर दे रही है कि पता लग रहा है मेजोरिटीज को, जो मेजोरिटी रिलीजन है गवर्नमेंट भी उन्हें फेवर देना स्टार्ट कर देती है, या फिर माइनॉरिटीज को फेवर देना स्टार्ट कर देती है। अभी आपके मन में एक डाउट आया होगा कि सर जो माइनॉरिटी रिलीजन्स रहते हैं तो उन्हें कभी कभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में फायदा मिलता है, तो ये कहां तक जस्टिफाइड है? तो इस चीज को वहां देखो, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस या फिर जो हमने रिजर्वेशन वाली पॉइंट में डिस्कस करा था कि वो पीछे रह गए, ठीक है, और अब वो क्या है, एक तरह की इक्वालिटी है, अनइक्वल ट्रीटमेंट टू अनइक्वल, ठीक है, वो पीछे रह गए ना, तो उनको आगे लाने के लिए किया जा रहा है वो, बाकी ऐसा नहीं कि उनके रिलीजन को एक्स्ट्रा फेवर मिल रहा है। आ गया समझ में? तो no favour and no discrimination towards any religion, clear. No religious instructions in government educational institutions, ये चीज देखना है कि रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दिए जाना चाहिए। पता लग रहा है कि आपको किसी गवर्नमेंट स्कूल में या फिर गवर्नमेंट एडेड स्कूल में क्या हो रहा है, आपको एक स्पेसिफिक किसी धर्म के बारे में पढ़ा रहे हैं, किसी धर्म की किताब पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो किताब पढ़ाना भी सही है वहां तक, लेकिन ऐसा नहीं कि आप लोगों को फोर्स कर रहे हो। वही वाली बात है, लोग इच्छा से चाह रहे हैं तो वहां तक ठीक है। अब जैसे हम क्या देखते हैं कि अधिकतर अभी तो आप स्कूल में हैं, फिर आप कॉलेजेस करेंगे, ठीक है, आप और स्कॉलर फील्ड में अगर जाते हैं, आप पीएचडी वगैरह करते हैं, तो वहां पे लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाइयाँ होती है, ठीक है, आप किसी स्पेसिफिक रिलीजन को पढ़ रहे हैं तो वो आप बोलोगे वो कैसे हो रहा है फिर, अगर आप ये बात करते हैं no religious instruction in government educational, तो वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे बाय चॉइस जा रहा है ना इंसान, वो पढ़ना चाह रहा है, ठीक है, मैं हिंदू हूं, मैं अगर क्रिश्चियनिटी को पढ़ना चाह रहा हूं अपनी खुद की इच्छा से, मैं उसमें पीएचडी करना चाह रहा हूं, तो इट इज अलाउड, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट किसी को जबरदस्ती रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकती गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में। आ गया समझ में? अब आप बोलोगे what about private educational institutions, जैसे मिशनरीज होते हैं, ठीक है, बहुत सारी मिशनरी स्कूल्स होती हैं, तो वहां पे क्या है, आप देखते हैं कि एक तरह से रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं कह सकते, बाकी वो रिलीजियस एटमॉस्फेयर क्रिएट किया जाता है। तो वहां पे क्या है, प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एक चीज का ध्यान रखना पड़ता है कि no person shall be compelled, वो अपना बताएंगी लेकिन किसी को कंपेल नहीं करे कि आपको ऐसा ही करना है, ठीक है। तो ये रिलीजियस इश्यूज पे थोड़ा सा क्या होता है, ये बहुत सेंसिटिव मैटर्स होते हैं, तो इन सेंसिटिव मैटर्स पे गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट की सीधी सी पॉलिसी है, क्या पॉलिसी है, प्रिंसिपल्ड और इक्वल डिस्टेंस, सब सबको एक नजर से देखती है गवर्नमेंट, ना किसी को एक्स्ट्रा फेवर देगी ना एक्स्ट्रा फेवर नहीं देगी। बीइंग ए गवर्नमेंट वो किसी को ना प्रमोट करेगी ना किसी को डिनाई करेगी कुछ। जैसे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन जो होते हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, वहां पे रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दिए जाएंगे। आया समझ में? प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में भी क्या है, किसी को कंपेल नहीं किया जाएगा, लोग अपनी इच्छा से करना चाह रहे हैं तो वो वी वेलकम दैट स्टेप, ठीक है। ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा right to freedom of religion में। चार राइट हो गए हमारे, कौन कौन से? फ्रीडम ऑफ रिलीजन हो गया, नहीं चार से ज्यादा हो गया शायद। फ्रीडम ऑफ रिलीजन हम, हमने समझ लिया है, इक्वालिटी समझ लिया है, राइट टू फ्रीडम समझ लिया स्पेसिफिकली, और राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, चार हो गए। तो अब हम और जो बचे हुए हमारे राइट्स हैं, ठीक है, और क्या क्या राइट्स हैं, अब जैसे कल्चरल और एजुकेशनल राइट इसी राइट से जुड़ा हुआ है, वो पढ़ेंगे, और एक कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, दो राइट और बचे हमारे, ठीक है। तो इसके साथ में हमारा फंडामेंटल राइट कॉम्प्रिहेंसिव तरह से कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? तो इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। देखिए, फंडामेंटल राइट्स पढ़ रहे हैं, अभी तक चार फंडामेंटल राइट्स कंप्लीट कर चुके हैं। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था फ्रीडम ऑफ रिलीजन। अब इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, ठीक है। ये भी आपका एक फंडामेंटल राइट है। अब आपको इस राइट का नाम सुनते से क्या समझ में आया, इस अधिकार के बारे में सुनते से क्या समझ में आया? देखिए, कल्चरल एंड एजुकेशनल, कल्चरल मतलब क्या है कि आपकी जो संस्कृति है उसको बचाने का अधिकार, ठीक है। एजुकेशनल मतलब आपका जो एजुकेशनल सिस्टम है, आप उस संस्कृति के बारे में लोगों को पढ़ाना चाह रहे हैं, तो उसको बचाने का अधिकार, ठीक है। तो ये होता है हमारा कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट। अब क्या होता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने ये राइट दिया सभी को है, स्पेसिफिकली माइनॉरिटीज के लिए ज्यादा है ये, ठीक है। समझते हैं इस चीज को। Constitution specifies the cultural and educational rights of the minorities. अभी आप लोगों के मन में सवाल आया होगा, वाई ऑलवेज माइनॉरिटीज, सभी राइट्स जो है वो माइनॉरिटीज को क्यों मिलता है? पहले माइनॉरिटीज समझते हैं। माइनॉरिटीज को अधिकतर बच्चे कंफ्यूज किस चीज, किस चीज से कर लेते हैं। आप ये सोचते हैं माइनॉरिटीज मतलब जिन जो रिलीजियस बेसिस पे जो कम है, जिनकी पॉपुलेशन कम है वो माइनॉरिटीज। तो जी नहीं, वो तो है ही है, उसी के साथ साथ में क्या आप लैंग्वेज के बेसिस पे भी माइनॉरिटीज बन जाती है। लैंग्वेज के बेसिस पे कैसे माइनॉरिटीज बन जाती है कि अगर कोई लैंग्वेज स्पीकिंग ग्रुप क्या है, कम लोग हैं, कि उस लैंग्वेज को कम बोला जाता है बहुत, तो वो माइनॉरिटी हो गई है। जैसे एग्जाम्पल के लेते हैं हम आ, कि आ, आसामी हो गया, आसाम के आसामी बोलने वाले तो फिर भी बहुत सारे लोग हैं, कोई सी मणिपुरी हो गई अगर जैसे लैंग्वेज, ठीक है, जहाँ कम पॉपुलेशन है, तो वो जो लैंग्वेज बोली जाती है, ठीक है, वो लैंग्वेज क्या हो गई, एक तरह से माइनॉरिटी लैंग्वेज होगी। तो वो लैंग्वेज बोलने वाले लोगों को स्पेशल राइट्स होते हैं कि वो अपनी लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करें, ठीक है। तो वो माइनॉरिटीज लैंग्वेज के बेसिस पे हो सकती है, कल्चर के बेसिस पे हो सकती है, रिलीजन के बेसिस पे हो सकती है। तो माइनॉरिटी का जो कंसेप्ट है वो क्या है, सिर्फ रिलीजन तक रिस्ट्रिक्टेड मत रखना, अपने एंटीनास को ऐसे खुला रखना, और बहुत सारे कंसेप्ट हो सकते हैं माइनॉरिटी के, लैंग्वेज, रिलीजन, कल्चर, ठीक है, तो वो क्लियर रखना। अभी आगे देखते हैं और क्या कि हमेशा ये जो प्रोटेक्शन दिया जाता है, अब जैसे हम ये देख रहे हैं कल्चरल एजुकेशनल राइट्स हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलते हैं, constitution specify the cultural and educational right to the minorities specifically. अब क्यों माइनॉरिटीज को हमेशा दिया जाता है, तो उसके पीछे कारण है। कारण क्या है सोचो जरा। देखो क्या है, डेमोक्रेसी में अगर हम बात करें तो मेजोरिटी तो majority is always in power, मतलब जो मेजोरिटी ओपिनियन होगा वो पावर में ही रहेगा ना, तो मेजोरिटी को प्रोटेक्शन की तो जरूरत ही नहीं है एक तरह से। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी मेजोरिटी के हिसाब से चलती है। तो उस सेंस में क्या है कि डेमोक्रेसी में मेजोरिटी की टेरेनी ना हो जाए कहीं, माइनॉरिटीज छूट ना जाए कहीं, तो इस सेंस में हम क्या करते हैं, स्पेशल प्रोटेक्शन देते हैं किसे, माइनॉरिटी को। क्लियर है? क्या प्रोटेक्शन मिलता है माइनॉरिटी को? तो वो अपने education, अपना एजुकेशनल सिस्टम चला सकते हैं, अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने डिस्टिंक्ट लैंग्वेज को, अपने रहन सहन को, अपने तौर तरीके को प्रोटेक्ट करने के लिए वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स खोल सकते हैं, ठीक है। तो क्या क्या राइट्स दिए गए हैं उसके अंदर, कल्चरल एजुकेशनल राइट्स के अंदर माइनॉरिटीज को, हम वो डिस्कस करते हैं। देखो, any citizen of any section of citizens with a distinct language और culture have a right to conserve it. मतलब ये आपको अधिकार दे दिया है कि आप अपने कल्चर को बचाना चाह रहे हैं, आप अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, अपनी लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, तो आपको ये गवर्नमेंट इसमें सपोर्ट करेगी। और अगर कोई इंसान ऐसा है जो आपके कल्चर को खत्म करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, मान लो गवर्नमेंट ने, जैसे आज आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, जिसमें मैंने बोला रिलीजियस माइनॉरिटीज भी होती हैं, वो सॉरी लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज होती हैं जो लैंग्वेज के बेसिस पे होती है। तो हम देखेंगे जैसे जो सेंट्रल गवर्नमेंट की एग्जाम्स होती हैं, जैसे यूपीएससी जो एग्जाम होता है, तो यूपीएससी एग्जाम में क्या होता है कि जो हमारे दूसरे लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, जो 22 लैंग्वेजेस हैं तो वो सारी लैंग्वेजेस में आप दे सकते हैं, जो शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई हैं, तो उन लैंग्वेजेस के हिसाब से शेड्यूल एट में दी गई है, तो उन लैंग्वेजेस के हिसाब से आप क्या कर सकते हो कि किसी भी लैंग्वेज को ऑप्ट कर सकते हो पेपर देने के लिए। तो ये क्या है, ये बताता है कि हाँ जो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज हैं उन लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज को अपनी लैंग्वेज को प्रिजर्व करने का अधिकार है। वो बोल सकते हैं कि मेरी लैंग्वेज ये है, मैं माइनॉरिटी सेक्शन में आता हूं, मैं इसी में एग्जाम दे पाऊंगा। तो ये प्रोविजन होता है, आया समझ में, कि आप उस लैंग्वेज में एग्जाम दें, आपको ये अधिकार होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमने कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स दिए हैं। अब इस बीच में क्या होता है, कोई गवर्नमेंट आती है और कोई गवर्नमेंट बोल देती है कि नहीं बस हिंदी और इंग्लिश ही लैंग्वेज चलेगी, बाकी सारी लैंग्वेज हटा दो। तो इस सेंस में क्या है कि सारे लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट क्यों पहुंच जाएंगे? वो बोलेंगे कि हमारे फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, हमारा cultural and educational right violate हो रहा है, हमारी लिंग्विस्टिक जो हमारी पहचान थी, जो आइडेंटिटी थी, उसे क्या किया जा रहा है, हटाया जा रहा है। आया समझ में? तो इस सेंस में क्या है कि हर सेक्शन, सोसाइटी के हर सेक्शन को, जो माइनॉरिटी सेक्शन है वो किसी भी बेसिस पे हो सकता है, लैंग्वेज पे, कल्चर पे, रिलीजन पे, उन्हें अपने अधिकारों को, अपने कल्चर को, अपनी लैंग्वेज को, अपने रिलीजन को कंजर्व करने के पूरे पूरे अधिकार हैं। आया समझ में? ये हो गया। फिर दूसरा देखते हैं, तो admission to any educational institution maintained by government और receiving government aid can not be denied to any citizen on the ground of religion और लैंग्वेज। बड़ी अच्छी चीज है ये। मतलब आप अगर किसी एक ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाह रहे हैं जहां पे क्या है, जहां पे गवर्नमेंट का एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है या फिर गवर्नमेंट एडेड है, मतलब गवर्नमेंट उसे पैसे देती है। जैसे क्या होता है अधिकतर कॉलेजेस जो होते हैं, तो कॉलेजेस अगर कोई माइनॉरिटी कॉलेज है, ठीक, अब माइनॉरिटी कॉलेज है तो उसमें क्या है कि गवर्नमेंट को बता देता है कि हाँ हम माइनॉरिटी कॉलेज है, हमें आपके पैसों की जरूरत है, मतलब गवर्नमेंट से फंड चाहिए, तो गवर्नमेंट उन्हें पैसे देती है, फंड देती है, और अब इस बेसिस पे वो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज हो गया। क्लियर? तो यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि एडमिशन की अगर बात की जाए कि ऐसा कोई कॉलेज है जो which is being maintained by government और रिसीविंग गवर्नमेंट एड, तो ऐसे कॉलेजेस में आपको admission can not be denied to any citizen on the ground of religion और लैंग्वेज। मतलब आपके धर्म पे, आपके लैंग्वेज के हिसाब से आपको किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होने देंगे, ठीक है। ये आपका कल्चरल और एजुकेशनल राइट है कि आप अलग कल्चर से आते हैं, ठीक है, आपका लैंग्वेज अलग है, आपका रिलीजन अलग है, तो सिर्फ इस बेसिस पे आपको गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स में, गवर्नमेंट एडेड इंस्टीट्यूट्स में किसी भी प्रकार का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होने देंगे, ठीक है। एडमिशन मिल जाएगा, बेफिक्र रहिए। फिर और एक और क्या प्रोविजन है कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स में, तो all minorities in relative terms. अब माइनॉरिटीज मैंने रिलेटिव टर्म्स में क्या लिखा है ये समझाता हूं मैं आपको। देखो क्या होता है, minority is not specific to the area. जैसे तमिलनाडु में Tamil language, Tamil speaking people जो है वो मेजोरिटी में है, ठीक है, क्यों? क्योंकि वो वहां की नेटिव लैंग्वेज है, तो पूरे तमिलनाडु में तमिल लैंग्वेज माइनॉरिटी नहीं होगी, नहीं कहलाएगी। लेकिन वही तमिल लैंग्वेज पंजाब में क्या कहलाएगी, माइनॉरिटी कहलाएगी। आ गया समझ में? तो वैसे ही क्या रहता है कि माइनॉरिटी जो है वो रिलेटिव टर्म में रहती है कि गुजराती जो लैंग्वेज है वो गुजरात में माइनॉरिटी लैंग्वेजेस की कैटेगरी में नहीं आएगी, लेकिन वही गुजराती लैंग्वेज आप अगर असम चले जाओगे तो वो माइनॉरिटी लैंग्वेज में आ जाएगी, ठीक है। और आ, अगर आसाम की बात की जाए, मतलब आसामीज जो बोली जाती है लैंग्वेज, तो वो आसाम में क्या रहेगी, मेजोरिटी में रहेगी, लेकिन वो गुजरात में जाके माइनॉरिटी में आ जाएगी। तो माइनॉरिटी का जो टर्म कंसेप्ट है ये रिलेटिव कंसेप्ट है बहुत ज्यादा, ठीक है।
अभी जो रिलेटिव कंसेप्ट है तो all minorities have the right to establish and administer educational institution of their own choice. तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में माइनॉरिटीज जो हैं तो वो अपनी इच्छा अनुसार क्या कर सकते हैं, अपनी इच्छा अनुसार एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को स्टैब्लिश कर सकते हैं। कैसे स्टैब्लिश कर सकते हैं? जैसे आपने अधिकतर देखा होगा कि मदरसास जो होते हैं, ठीक है, मदरसास जो होते हैं तो वो क्या है, वो रिलीजन के बेसिस पे जो माइनॉरिटी सेक्शन है हमारा, मुस्लिम्स जो हैं, ठीक है, तो मुस्लिम्स ने क्या बोला कि to preserve their culture and their language, या फिर कह सकते हैं जैसे उर्दू में पढ़ाया जाता है, ठीक है, तो अपने कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए, अपनी लैंग्वेज को प्रिजर्व करने के लिए उन लोगों को ये आज़ादी है किस चीज़ की, ये उनको एक्स्ट्रा राइट है कि वो अपने कल्चरल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को ऑपरेट कर सकते हैं, स्टैब्लिश कर सकते हैं, ये उनका कल्चरल और एजुकेशनल राइट है, ठीक है। तो all minorities have the right to establish and administer educational institution of their own choice. वो अपने हिसाब से अपने कल्चर को पढ़ाने के लिए, अपने एजुकेशनल सिस्टम को पढ़ाने के लिए इंस्टीट्यूट्स खोल सकते हैं, पढ़ा सकते हैं बच्चों को, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। आया समझ में? तो हमारा ये वाला फंडामेंटल राइट भी हम कवर कर चुके हैं, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। तो इस सेंस में अगर हम देखें तो कौन कौन से राइट्स कंप्लीट हो गए हमारे, जरा एक बार रिकॉल करते हैं। सारे फंडामेंटल राइट्स कंप्लीट हो गए, एक राइट छूटा है बस हमारा, वो छूटा है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वाला। इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट राइट है हमारा, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज क्या होता है, तो इसे हम नेक्स्ट हेडिंग में डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, how can we secure this rights. मतलब अभी तक जितने भी राइट्स हमने पढ़े, इन राइट्स का अगर वायलेशन होता है तो इन राइट्स के वायलेशन को रिस्टोर करने के लिए, मतलब आपके अधिकारों का अगर हनन होता है, आपके अधिकारों को अगर क्या किया जाता है, वायलेट किया जाता है, तो आप कैसे उसके अगेंस्ट में डिमांड कर सकते हैं, क्या इस चीज के लिए कोई प्रोविजन है। तो वही सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे how can we secure this rights, which rights, कौन से राइट्स, कैसे सिक्योर करने की बात की जा रही है यहाँ पे। देखिए, पिछले वीडियो तक मैंने आपको सारे राइट्स बता चुका हूं कि हमें क्या-क्या अधिकार मिले, what are our fundamental rights, हमारे मौलिक अधिकार क्या-क्या हैं, बता दिए थे। अभी क्या है, अभी हमें यह देखना है कि अगर उन राइट्स का वायलेशन होता है, उन राइट्स का हनन होता है, तो उन्हें हम रिस्टोर कैसे करवाएंगे। क्या गारंटी है कि जो हमें अधिकार दिए गए हैं वो कोई वायलेट नहीं करेगा। सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में लिख देने से कुछ थोड़ी ना होता है, बोल सकते हो आप ऐसा, ठीक है। तो उसी चीज को सिक्योर करने के लिए कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो how can you और how can we, मेरे भी हो सकते हैं, how can we secure this rights, ठीक है। अगर इनका वायलेशन होता तो हम कैसे सिक्योर कर सकते हैं, तो उसका प्रोविजन समझते हैं, आइए, ठीक है। देखो, why fundamental rights are called so, what makes them so important. Fundamental rights को फंडामेंटल राइट्स क्यों बोलते हैं, पहले मुझे ये बताओ आप, ठीक है। राइट्स हैं वो तो, लेकिन उन्हें फंडामेंटल क्यों लगा दिया, क्लियर। और उसके बाद में दूसरी चीज है what makes them so important, तो इसे मैं समझाता हूं, अच्छी चीज है, ठीक है। आपसे कोई पूछ सकता है why fundamental rights are called fundamental rights. They are called fundamental rights because they are fundamental in nature, ठीक है। अब बोलोगे और कंफ्यूज कर दो सर आप तो। देखो सिंपल सी चीजें हैं कि हमारी लाइफ के लिए जो एकदम बेसिक फंडामेंटल राइट्स होते हैं हमारे, मतलब जो हमारे हमें जीने के लिए जो चीजें फंडामेंटल होती है, राइट टू लाइफ, ठीक है, फ्रीडम, इक्वालिटी, फिर हमने क्या देखा है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। तो these all rights are what, these all rights are fundamental for our survival. अगर जिंदा रहना है तो ये बेसिक है हमारे लिए, बहुत ज्यादा जरूरी है, इसीलिए इन्हें फंडामेंटल राइट्स कहा जाता है, ठीक है। You can not survive without these rights, therefore they are known as fundamental rights, clear. तो why fundamental rights are called so, ये बताया मैंने। और इसके पीछे एक और कारण है कि फंडामेंटल इसलिए क्योंकि ये इन्फोर्सिबल नेचर के हैं। अभी समझाता हूं इन्फोर्सिबल नेचर क्या है, what makes them so important, तो वो समझते हैं। देखो, fundamental rights are called so because of the enforceable nature. Enforceable nature क्या होता है, एनफोर्सिबल नेचर मैं समझाता हूं आपको। देखो एनफोर्सिबल नेचर ये होता है, सिंपल सी चीज, वी कैन सीक इंफॉर्मेशन या फिर we can, sorry we can seek enforcement of fundamental rights in case of their violation. देखिए एनफोर्सिबल नेचर सिंपल सी चीज है, जैसे हम बोलते हैं कि police is enforcing this law या फिर government is enforcing this law. Enforce करना मतलब लागू करना किसी भी चीज को, ठीक है। तो ये जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं इनका नेचर कैसा होता है, एनफोर्सिबल होता है, मतलब अगर ये वॉयलेट होते हैं तो इनके अगेंस्ट में कानून लागू हो सकता है, ठीक है। ये आपके ऊपर लागू हो रहे हैं एक तरीके से, एनफोर्सिबल नेचर है इनका। इस सेंस में क्या है, इस सेंस में फंडामेंटल राइट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। इस सेंस में हम यही कहते हैं कि दे आर सो इंपॉर्टेंट। क्या, क्यों? क्योंकि वो हमारी लाइफ के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और उनका अगर वॉयलेशन होता है तो उसके अगेंस्ट में आपको क्या मिलेगा, उसके अगेंस्ट में आपको प्रोटेक्शन मिलेगा। क्यों? क्योंकि उनका नेचर जो है वो एनफोर्सिबल नेचर है, वो कानून अपने साथ लेके चलते हैं। अगर हनन हो रहा है, वॉयलेशन हो रहा है, अगर आपको एक्सप्लॉइट, आपको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है आपका, आपके फंडामेंटल पार्ट्स पे, फंडामेंटल राइट्स पे, तो क्या होगा, आपको उसके अगेंस्ट में रेमेडी मिल सकती है, ठीक है। तो ये रेमेडी वाली जो बात है, तो इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, इस राइट को क्या कहा जाता है, right to seek constitutional remedies. मतलब कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं और क्योंकि वो एनफोर्सिबल नेचर में होते हैं, एनफोर्सिबल नेचर में होते हैं, तो अगर उनका वायलेशन होता है तो उसके अगेंस्ट में, वायलेशन के अगेंस्ट में, मतलब अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए तो उस वायलेशन के अगेंस्ट में you have right to seek constitutional remedy, ठीक है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल आएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल एनएल, ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। अब ये देखो, एक right to seek constitutional remedy है ना, ये भी अपने आप में एक फंडामेंटल राइट है। अभी फंडामेंटल राइट का कुछ स्पेसिफिक फीचर है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो seeking enforcement itself is a fundamental right, मतलब आपके इक्वालिटी, फ्रीडम, ये सारी चीजें तो आपके फंडामेंटल राइट है ही है। और आपका अगर राइट वायलेट होता है तो आप क्या करोगे, गवर्नमेंट के पास में जाओगे, बोलोगे कि एनफोर्सिबल नेचर है फंडामेंटल राइट्स का, आप क्या करो, हमें जस्टिस प्रोवाइड करो। अब ये जस्टिस प्रोवाइड करने की जो डिमांड कर रहे हो आप, ये भी आपका फंडामेंटल है। आया समझ में? मतलब जो आपके फंडामेंटल राइट्स है वो तो फंडामेंटल है, वो जीने के लिए जरूरी है, और अगर उनका वायलेशन होता है तो उसके अगेंस्ट में आपको क्या मिले, प्रोटेक्शन मिले, उसके अगेंस्ट में आपको जस्टिस मिले, ये बात भी, ये राइट भी क्या है, फंडामेंटल है, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। आया समझ में? वो सारी चीजें होती है। अब क्या होता है कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं, ठीक है, आपने बहुत सारी चीजें बता दी सर कि फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं वो एनफोर्सेबल नेचर होता है उसका, जिसके चलते हम उसके अगेंस्ट में अगर वायलेशन होता है तो क्या मांग सकते हैं, एनफोर्समेंट मांग सकते हैं कि भैया हमारा ये, अ, ल-, अ, राइट्स वायलेट हुए हैं तो आप क्या करो, इसे लागू करके दो, इसको फिर से एनफोर्स करो, अ, जस्टिफाई करो सारी चीजों को, जो गलत हुआ हमारे साथ उसको सुधारो, ठीक। और ये सुधारने की जो पावर है आपकी, ये भी आपके लिए क्या है, एक तरह से फंडामेंटल राइट है, ठीक है। तो अब क्या होता है, in case of violation of fundamental rights we can seek remedy through courts. और अगर हमारा वायलेशन होता है फंडामेंटल राइट्स का तो we can seek remedy. Seek remedy, remedy मतलब क्या होता है, जैसे बीमारी हो जाती है तो बोलते हैं ना कि दवाई लगा लो, तो दवाई क्या एक तरह से रेमेडी है आपकी, तो ये भी रेमेडी है कि आपके राइट्स वायलेट होते हैं, फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं, तो यू कैन सीक रेमेडी। अब आपको दवाई कौन देगा, यहाँ पे दवाई देने वाले डॉक्टर कौन है, डॉक्टर है कोर्ट में, ठीक है। कोर्ट में जो रहते हैं जजेस, वो आपका डॉक्टर बन जाते हैं अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो। आया समझ में? क्योंकि दिखती बात है, देखो वायलेट करने वाला कौन हो सकता है, पुलिस आपके फंडामेंटल राइट वायलेट कर सकती है। पुलिस ने मतलब आपको अरेस्ट करके रखा है, और जो हमने देखा था, अ, freedom of, uh, life, freedom of life and personal liberty, तो उसके अंदर आपको 24 घंटों के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना रहता है। लेकिन क्या हो रहा है कि पुलिस वाले ने आपको अरेस्ट करके रखा है और 4 दिन तक मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया, तो आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया, हो गया ना। तो अब आप अगर पुलिस से ही बोलोगे कि हमारा फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया, तो पुलिस 2 डंडे और लगाएगी, बोलेगी 4 दिन रखा था 8 दिन रख लो। क्यों? क्योंकि उन्होंने तो इंटेंशनली वायलेट किया है। तो आपको अगर रेमेडी चाहिए, आपको एनफोर्समेंट चाहिए कि आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए, तो आप कहां जाएंगे? आप जाएंगे कोर्ट्स के पास में, ठीक है। क्योंकि कोर्ट्स हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन में, जुडिशरी क्या काम करती है, guardian of your fundamental rights की तरह काम करती है। रिलेट करो जरा, पीछे जाओ, अपनी मेमोरी को रिवाइंड करो पीछे जल्दी से। हमने पढ़ा था ना, judiciary acts as an guardian of fundamental rights, कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होंगे तो वो कौन उसे सुधारेगा, कौन उसे वापस से, अ, उसके अगेंस्ट में जस्टिस प्रोवाइड करेगा आपको, तो कोर्ट होता है, वो जुडिशियरी होती है, ठीक है। आप कहां कहां जा सकते हो आप, तो we can directly approach to Supreme Court और high court in the case of violation of fundamental rights. वैसे क्या होता है, जैसे कुछ भी अगर आपका केस होता है मान लीजिए, ठीक है, लड़ाई झगड़े कुछ भी हो जाते हैं, तो पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर आप सेटिस्फाइड नहीं हो तो हाई कोर्ट, फिर हाई कोर्ट से फिर सुप्रीम कोर्ट, ऐसा एक प्रोसीजर होता है। लेकिन आपके फंडामेंटल राइट अगर वायलेट हो रहे हैं ना, तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, मतलब आपको वो स्टेप पे नहीं चलना पड़ेगा कि पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट फिर, अ, हाई कोर्ट में जाएँगे, फिर हाई कोर्ट से फिर सुप्रीम कोर्ट में मुद्दा पहुंचेगा, ऐसा होते होते साठ साल लग जाएँगे और आपकी उम्र पूरी निकल जाएगी, ठीक है। तो अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो you have the power, you have the right, ठीक है, ये आपका अधिकार है to directly approach the Supreme Court और हाई कोर्ट। I hope आपको कानून के बारे में बहुत सारी चीजें पता हो गई, खास करके अपने फंडामेंटल राइट तो पता होना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि आपको आगे मदद देंगे। आगे कैसे मदद देंगे कि आपके साथ में अगर कभी भी कहीं गलत होता है तो you should know about your fundamental rights, what are the basic fundamental rights which you have, ठीक है, कौन कौन से कानून कैसे काम करते हैं, इन सारी चीजों के बारे में पढ़ते रहना चाहिए, पता रहना चाहिए आपको। क्लियर है? तो ये हमने ये पढ़ा, how can we secure this rights, direct question ऐसे ही आता है, what would you do if your fundamental rights are violated, how would you secure, secure those fundamental rights। तो उसमें हमने आपको सारी चीजें बताई कि कैसे सिक्योर करेंगे आप आपके फंडामेंटल राइट्स को। फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं एनफोर्सेबल नेचर होता है उनका, एनफोर्समेंट कैसे देख सकते हैं हम, we can seek enforcement through fundamental rights in case of violation, enforcement देख सकते हो, right to constitutional remedy, right to constitutional remedy के बाद में अब अगली चीज क्या देखी हमने कि अगर वायलेशन होता तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जा सकते हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आपको उलझने की जरूरत नहीं होती है। क्लियर है? ये सारा हो गया। और देखते हैं कि इतने इंपॉर्टेंट है तो इतने इंपॉर्टेंट है तो इस सेंस में क्या है कि इंपॉर्टेंस दिखनी भी चाहिए उनकी, तो जी हाँ दिखती है। जैसे जो हमारे फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर को, ठीक है। तो डॉक्टर अंबेडकर क्या कहते हैं, doctor Ambedkar called the right to constitutional remedies, मतलब वो जो हमारे रिस्टोरेशन वाले राइट्स हैं, ठीक है, तो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को क्या बोला है उन्होंने, as the heart and soul of our constitution, मतलब हमारा पूरा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका हार्ट और सोल किसे बताया गया है, पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के हार्ट और सोल को बताया गया है आ, इस आर्टिकल को। आर्टिकल 32 है हमारा, जो आर्टिकल 32 मतलब यही right to seek constitutional remedies कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो आप कोर्ट में जाइए, ये आपका अधिकार है। कोर्ट आपके राइट्स को क्या करेगा, कोर्ट आपके राइट्स को फिर से रिस्टोर करेगा, एनफोर्स करेगा। कैसे करेगा कोर्ट? क्या सारे जज आपके साथ में जाएँगे आपका राइट रिस्टोर करवाने में? वो मैं समझाता हूं, लेकिन ये स्टेटमेंट हमेशा ध्यान रखना, and who said this statement ये भी ध्यान रखना। वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या कहा है कि right to seek constitutional remedy is the heart and soul of Indian constitution. मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से अगर ये राइट हटा लिया जाए तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो अल्टीमेटली इंडिविजुअल्स को प्रोटेक्शन होना चाहिए। इंडिविजुअल्स को प्रोटेक्शन कब मिलेगा? जब कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन होगा। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जान ही इस चीज से आई है कि हाँ इंडिविजुअल्स का अगर कुछ फंडामेंटल राइट्स वॉलेट होते हैं तो उसके पास में ये फंडामेंटल राइट है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज सीक कर सके। आया समझ में? ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, fundamental rights are guaranteed against whom. अब ये फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल राइट चिल्ला तो रहे हैं हम, किसके अगेंस्ट में मिलता है हमें, मतलब आ, किसके अगेंस्ट में हम क्लेम कर सकते हैं कि ही और she had violated my fundamental rights. तो आप किसको पकड़ोगे कि हाँ इस इंसान के ऊपर मुकदमा चलाओ जज साहब, इसने मेरे फंडामेंटल राइट्स को वायलेट किया है। तो ये हम अगर समझें तो एक्शंस ऑफ लेजिस्लेचर, Actions of legislatures मतलब क्या है कि जो लेजिस्लेटिव बॉडी है, जितने एमपीज एमएलएज हैं, उन सारे लोगों ने मान लो ऐसा कोई लॉ लिया है जिस लॉ के चलते उन्होंने क्या बोल दिया, जिस लॉ के चलते उन्होंने बोल दिया कि हाँ इस कास्ट के इंसान को ये जॉब नहीं दी जाएगी। अगर हमारे लेजिस्लेचर ऐसा कुछ लॉ लाते हैं जहां पे राइट टू इक्वलिटी वायलेट हो रही है आपकी, तो अब आपके पास में अधिकार है कि आप अपने फंडामेंटल राइट्स को क्या कर सकते हो, क्लेम कर सकते हो। आया समझ में? तो एक्शंस ऑफ लेजिस्लेचर के अगेंस्ट में the executive and authorities connected with government. अब क्या होता है, एग्जीक्यूटिव और जितनी भी अथॉरिटीज हैं, जैसे मान लो कोई पुलिस वाला है, किसी पुलिस वाले ने क्या किया, आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट करके रखे हैं, वही वाली बात कि आपको अरेस्ट कर लिया और प्रेजेंट नहीं करा है 24 आवर्स तक, तो आप उनके अगेंस्ट में अपने फंडामेंटल राइट्स को सीक कर सकते हो। अब आप देख रहे हैं कि सारे गवर्नमेंट ऑर्गन्स के अगेंस्ट में हमें दिया जा रहा है फंडामेंटल राइट्स, तो जरूरी भी है, क्यों? क्योंकि who is the most powerful person या फिर who is the most powerful institution in the country, तो government itself is the most powerful person and the institution in the country. अब गवर्नमेंट के अगेंस्ट में अगर आपको प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा तो गवर्नमेंट तो आपका एक्सप्लॉइटेशन कर सकती है, ठीक है। तो वो ध्यान रखना है आपको। Actions of legislatures, the executive and the authorities connected with the government, court can also enforce the fundamental rights against the private individuals and bodies. और ऐसा नहीं है कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स कुछ भी खुल के आपके फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करेंगे। गवर्नमेंट मतलब अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हुए आपको लगता है और आप कोर्ट के पास जाते हैं तो court can enforce fundamental rights against the private individuals and bodies also, ठीक है। कि प्राइवेट बॉडी भी अगर कोई है जो आपको क्या करिए, मान लीजिए जैसे राइट टू लाइफ आपका अधिकार है, राइट टू लाइफ आपका अधिकार है, अब आपकी जान ले ली किसी ने, तो अब क्या है, ये आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हुआ है ना, फंडामेंटल राइट वायलेट हुआ है तो आप क्या करेंगे, अब आप सीधे जा सकते हैं उस तरह से, किसी प्राइवेट इंसान ने अगर किया है तो ये clear. Courts issue direction order, ठीक है। अब ये देखो कोर्ट क्या करती है कि आपके फंडामेंटल राइट वायलेट हो गए, पूरे इन्वेस्टिगेशन करती है, सारे लॉयर्स क्या करते हैं, एविडेंसेस प्रेजेंट करते हैं, फिर कोर्ट को जैसा ठीक लगता है, जजेस को जैसा ठीक लगता है, तो they issue a direction order, direction order issue करते हैं। उस डायरेक्शन ऑर्डर को क्या कहा जाता है, रिट्स कहा जाता है, ठीक है। मतलब वो ऑर्डर जो फंडामेंटल राइट के वॉलेशन को रिस्टोर करने के लिए, एनफोर्स करने के लिए कोर्ट के द्वारा इशू किया जाता है, उन ऑर्डर्स को, उन डायरेक्शन ऑर्डर्स को क्या कहा जाता है, रिट्स कहा जाता है। इन रिट्स के अंदर अलग अलग होता है, हेबियस कॉर्पस होता है, मैंडेमस होता है, ठीक है, मैंडेमस होता है। तो ये सारे जो राइट्स होते हैं ना, ये सारे सॉरी ये सारे जो रिट्स होते हैं, ये रिट्स क्या होते हैं, एक तरीके से ये डायरेक्टिंग ऑर्डर होते हैं। वो गवर्नमेंट को कोर्ट ऑर्डर दे सकता है, पुलिस वालों को कोर्ट ऑर्डर दे सकता है कि भैया इस इंसान के ये सारे राइट्स वॉलेट हुए, आपको रिस्टोर करना ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आया समझ में? तो उस सेंस में क्या करता है, कोर्ट इशू डायरेक्शन ऑर्डर्स और रिट्स, रिट्स कहा जाता है जिसे, writs for enforcement of fundamental rights, आपके फंडामेंटल राइट्स का फिर से एनफोर्समेंट हो सके, उन्हें फिर से क्या किया जा सके, एनफोर्स किया जा सके, रिस्टोर किया जा सके, तो उस चीज के लिए रिट्स इशू किए जाते हैं कोर्ट्स के द्वारा, ठीक है। अब ये तो हमने रिट्स तो समझ लिया कि आपके फंडामेंटल राइट्स का अगर वायलेशन होता तो गवर्नमेंट ये इशू करती है। अब मान लीजिए कि एनवायरमेंट जो है, ठीक है, एनवायरमेंट को पॉल्यूट किया जा रहा है। अब आपको ऐसा लगता है कि आपको जीने के लिए सिर्फ खाना पानी थोड़ी ना चाहिए, आपको एक पर्यावरण भी तो चाहिए, साफ शुद्ध पर्यावरण। जैसे आप, आप दिल्ली में केस देख रहे हैं कि कितनी ज्यादा दिक्कतें हैं वहां पे, ठीक है। अब आप किसको पकड़ोगे, किसको पकड़ोगे, और उसी के साथ साथ में कोर्ट में क्या इन्वायरमेंट खुद जा सकता है। इन्वायरमेंट आपने देखा कि अरे ये जा रहा है इन्वायरमेंट, देखो वो तो कोई मतलब एज ए पर्सन नहीं है ना, लेकिन वो जरूरी भी है कि वो बहुत सही रहे इन्वायरमेंट हमारा, ठीक है, उसको हार्म ना किया जाए, ये भी देखना जानना समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो उस केस में क्या है, एक पीआईएल का प्रोविजन होता है। पीआईएल मतलब पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। देखो पब्लिक इंटरेस्ट, पब्लिक इंटरेस्ट मतलब, अ, जो, अ, जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट की बात की जा रही है, तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, उसके अगेंस्ट में आप उस, अगर जनरल पब्लिक के साथ में कुछ गलत हो रहा है या फिर पब्लिक इंटरेस्ट के इश्यूज पे कुछ गलत हो रहा है, जैसे इन्वायरमेंट पॉल्यूट हो रही है, तो आप उसके लिए लिटिगेशन, उसके लिए आप क्या कर सकते हो, एक अर्जी लगा सकते हो कोर्ट में, वो होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। आया समझ में? तो वो सारे इश्यूज, वो सारे एजेंडाज, वो सारे topics which are of core public interest, ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट के इश्यूज हैं जिन पे कोई एक इंडिविजुअल जिस चीज के लिए क्लेम नहीं कर सकता है, या फिर इन्वायरमेंट खुद कभी कोर्ट में नहीं जा सकता, इन्वायरमेंट बेचारा कोई इंसान नहीं है ना, साफ पानी चाहिए आपको तो पानी कोर्ट में थोड़ी नहीं जाएगा अपना केस लेके कि मुझे पॉल्यूट कर रहे हैं बचा लो जज साहब। तो वहां पे क्या है कि ये ऐसे मुद्दे हैं जहां पे क्या होता है कि लोगों को इन्फ्लुएंस किया जा रहा है, मतलब लोगों की लाइफ कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस होगी, पब्लिक इंटरेस्ट इन्फ्लुएंस होता है। तो उस केस में क्या है कि पीआईएल का प्रोविजन है, PIL as a right to constitutional remedy, तो आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन भी लगा सकते हैं कोर्ट में और बोल सकते हो कि मेरा फंडामेंटल राइट तो वॉयलेट नहीं हो रहा, लेकिन पब्लिक इन जनरल जो सोसाइटी है, सोसाइटी के फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट हो रहे हैं ना, आपकी राइट टू लाइफ खत्म हो जाएगी अगर आपको, अ, पॉल्यूटेड इन्वायरमेंट मिलेगी तो, दिन पे दिन इन्वायरमेंट पॉल्यूट होते जाएगा तो एक दिन सब चल बसेंगे, ठीक। तो सेंस में क्या है कि पीआईएल को भी कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज की तरह यूज किया जाता है। समय समय पे ऐसे जो मुद्दे हैं कुछ जो क्या करते हैं, जो जनरल पब्लिक इंटरेस्ट को कहीं ना कहीं एक्सप्रेस करते हैं, उन इश्यूज को प्लेस किया जाता है, उन इश्यूज के थ्रू क्या किया जाता है, ये इंश्योर करने की कोशिश की जाती है कि फंडामेंटल राइट्स हमारे वायलेट ना हो। आया समझ में? तो यही सारा सब कुछ पढ़ा हमने फंडामेंटल राइट्स में। मैंने आपको पांच fundamental rights, broad fundamental rights बताए, पांचों डिस्कस किए। फिर मैंने ये बताया कि अगर उनका वॉयलेशन होता है तो कैसे रिस्टोर किया जाता है। हमारा जो constitutional remedy, right to seek constitutional remedy है, वो एक ऐसा राइट है जिसके चलते आपके अगर फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो आप एनफोर्समेंट सीक कर सकते हो और ये भी आपका फंडामेंटल राइट है। आया समझ में? तो इसी के साथ सारे फंडामेंटल राइट्स कंप्लीट कर लिए। अभी आपको एक जो बॉक्स में, अ, कुछ कंटेंट दिया है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का, जरूरी है वो, उसे डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet Brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हो, डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website Magnet Brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम एक कमीशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, एनएचआरसी। क्या है NHRC? National human rights commission. अब देखिए ये क्या है, ये स्पेसिफिक Video है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को। अब देखेंगे आप अगर तो टॉपिक्स तो हमारे सारे कंप्लीट हो चुके हैं, फिर भी हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि बॉडी को समझना, मतलब इस इंस्टीट्यूशन को, इस कमीशन को समझना जरूरी है आपके लिए। क्योंकि अगर हम फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो हमें यह भी समझना चाहिए कि फंडामेंटल राइट्स के लिए क्या गवर्नमेंट के अलावा भी कोई काम कर रहा है। तो जी हाँ, गवर्नमेंट के अलावा भी इंस्टीट्यूशंस होते हैं, गवर्नमेंट के अलावा भी ऐसे कमीशंस होते हैं जो काम करते हैं। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो एक अपने आप में गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, एक स्टैट्यूटरी लॉ के थ्रू पास किया गया था, आ, मतलब एक लॉ पास किया गया, फिर इस इंस्टीट्यूशन को बनाया गया, और वो इंस्टीट्यूशन क्या काम करता है, कैसे काम करता है, वो सारी चीज़ें आपको इस Video को देखने के बाद में क्लियर हो जाएगी। पिछले Video तक हम लोगों ने फंडामेंटल राइट्स कंप्लीट कर लिए, अब इस Video में मैं आपको पूरी डिटेल्स, क्या है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, कैसे काम करता है, ठीक है, वो सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। क्लियर है? चलिए, तो आप एक काफी अच्छा आंसर लिख सकते हैं इस, इस पूरे कंटेंट को समझने के बाद में, इस पूरे कंटेंट को पढ़ने के बाद में। स्टार्ट करते हैं। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन या फिर एनएचआरसी कह लीजिए, this is the commission which works for the human rights and human dignity. देखो, human rights and human dignity मतलब क्या है कि अगर कहीं पे ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन हो रहा है तो उस, आ, उस सिचुएशन में एक, एक ऐसा कमीशन जो उस चीज के लिए काम करेगा कि ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन नहीं होने दे, या फिर ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन अगर हो गया है तो उस इशू को हाईलाइट करें, लोगों को न्याय दिलवाए, जस्टिस दिलवाए, ठीक है। ह्यूमन डिग्निटी, ह्यूमन डिग्निटी की बात करता है, ऐसा नहीं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो सिर्फ फंडामेंटल राइट्स दिए हैं उन्हीं के लिए काम करेगा ये, उसके अलावा भी ह्यूमन डिग्निटी से जुड़े हुए जो भी मुद्दे हैं, ह्यूमन डिग्निटी से जुड़े हुए अगर कोई मुद्दे हैं तो उन पर क्या करेगा ये, काम करेगा नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, ठीक है। NHRC works along with the media to highlight its objective, it criticize government agencies and force them to work. अब क्या होता है, देखो एनएचआरसी ऐसा नहीं है पुलिस की तरह डंडे लेके चलेगी, मारते पीटते चलेगी जो लोग वायलेट कर रहे हैं फंडामेंटल राइट्स को, लेकिन ये क्या कर सकती है, उस वॉयलेशन को, उस केस को हाईलाइट कर सकती है, उस केस को लोगों तक पहुंचा सकती है, उस केस को लोगों तक बता सकती है इस चीज को कि ये ऐसा हुआ है, ये गलत हुआ है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट जाके हुआ। देखो आ, देखो हम अभी अधिकतर बच्चे जो आप देख रहे हैं Video, आप लोग अर्बन एरियाज से हैं, ठीक है, रूरल एरियाज से भी है बहुत सारे बच्चे। रूरल एरियाज के अलावा बहुत क्रूड रूरल एरिया भी होते हैं। क्रूड रूरल एरियाज मतलब क्या है कि जहां पे आ, कह सकते हैं कि अभी भी वो समय ऐसा चल रहा है कि आज से तीस साल पीछे चल रहे हैं वो लोग, आज भी वही सिस्टम है पूरा, ठीक है, बहुत कंजर्वेटिव सोसाइटीज होती है, सारी चीजें होती है। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको ये ध्यान रखना है कि ऐसा जो एरिया है, ठीक है, या फिर ऐसी जो जगह है वहां पे आज भी बहुत सारी ऐसी चीजें होती है, वुमेन को जैसे मान सकते हैं ऑनर किलिंग हो रही है, ठीक है, पंचायत के लोग किसी को फांसी की सजा सुना दे रहे हैं, तो ये सारी चीजें हो रही हैं आज भी, ठीक है। अब जब आज भी ये सारी चीजें हो रही हैं और वो लोगों तक पहुँच नहीं पा रही, मतलब हमें पता नहीं उस चीज के बारे में, तो वहाँ पे एनएचआरसी काम करती है। एनएचआरसी ऐसे इश्यूज को, ऐसे आ, सारे मुद्दों को क्या करती है, हाईलाइट करती है, लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करती है। अब कैसे पहुँचाने की कोशिश करेगी, तो वो NHRC works with media to highlight its objective, ठीक है। अप, उसका जो ऑब्जेक्टिव है मतलब ह्यूमन राइट्स और ह्यूमन डिग्निटी को प्रिजर्व करना, तो उस ऑब्जेक्टिव पे काम करती है मीडिया के साथ मिलके। इट क्रिटिसाइज गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को खुल के क्रिटिसाइज करती है। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है लेकिन गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करेगा, क्यों? क्योंकि इसी तरह से तो काम होगा। गवर्नमेंट अगर बेफिक्र हो जाए कि उन्हें कोई क्रिटिसाइज करने वाला नहीं है तो क्या गवर्नमेंट अपना काम सही से करेगी? नहीं करेगी। इसीलिए कहा जाता है कि एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन हमेशा होना चाहिए पार्लियामेंट में, ताकि गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बना रहे, ठीक है। अब देखो क्या होता है, तो it criticise government agencies and force them to work. Government को मजबूर करती है कि गवर्नमेंट काम करे, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट डर के रहेगी हमेशा कि अगर हम काम नहीं करेंगे तो क्या एनएचआरसी देख रही है कि हाँ लोगों के फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट हो रहे हैं, गवर्नमेंट के कारण अगर वॉयलेट हो रहे हैं और गवर्नमेंट कुछ काम नहीं कर रही है, तो इन सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है गवर्नमेंट को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, तो ये एनएचआरसी का मैंने आपको एक बेसिक आउटलाइन बताया कि क्या उसका मोटो है, ह्यूमन राइट्स, ह्यूमन डिग्निटी को प्रिजर्व करना है, मीडिया के साथ मिलकर काम करती है ताकि गवर्नमेंट सही तरह से अपना काम करे, ठीक है। फिर आगे और अगर देखते हैं तो दिस इज एन अगर हिस्ट्री समझे हम उसकी, तो this is an independent commission established in 1930, 1993 by a law, ठीक है। बाय अ लॉ मतलब क्या है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं आया था ये, एक कानून लाया गया, उस कानून के थ्रू एक बॉडी बनाई गई, एक कमीशन बनाया गया, उस कमीशन को कहा मतलब नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन कहा गया, और एक इंडिपेंडेंट कमीशन है। इंडिपेंडेंट का जैसे मैंने आपको जब जुडिशियरी समझाई थी तब और इंडिपेंडेंट को समझाया था बहुत अच्छी तरह से। देखो क्या रहता है, अगर एनएचआरसी किसी के अंडर में रहता है, जैसे मान लो एग्जीक्यूटिव के अंडर में रहता है, लेजिस्लेचर के अंडर में रहता है, तो वो अपना काम खुल के कर पाएगा क्या? नहीं, वो हमेशा अपने आप को क्या समझेगा कि मैं इनके अंडर में हूं तो मुझे इनके अगेंस्ट जाके काम नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर उसे इंडिपेंडेंट बना दिया जाएगा, सशक्त कर दिया जाएगा, सारी शक्तियाँ दे दी जाएगी, सारी पावर्स दे दी जाएगी, तो तब वो अपना काम इंडिपेंडेंट रूप से करेगा। और it is required that National Human Right Commission works independently. Why? तो उस वाई का सीधा सा आंसर है, अगर वो इंडिपेंडेंटली काम करेगा तभी तो वो सही मुद्दों को, सही इश्यूज को, सही सब्जेक्ट्स को हमारे सामने प्रेजेंट कर पाएगा ना। तो इस सेंस में बहुत ज्यादा जरूरी है कि एनएचआरसी क्या करे, अपना काम इंडिपेंडेंट तरीके से करे और उसकी इंडिपेंडेंस को इंश्योर भी किया जाना चाहिए। क्लियर? अब आगे अगर हम देखें तो कैसे अपॉइंटमेंट होते हैं एनएचआर, मतलब जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, तो ये बॉडी है, इसमें मेंबर्स होते हैं, ठीक है। तो इन मेंबर्स को कैसे अपॉइंट किया जाता है, ठीक है, तो they are being appointed by president. अब प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए करते हैं तो आप खुश हो गए होंगे, मैं भी बन सकता हूं, ठीक है। तो जी हाँ, आप भी बन सकते हैं, लेकिन उसके लिए क्या है, उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स है। देखें तो हु आर इन इट, तो जैसे जो रिटायर्ड जजेस होते हैं, ठीक है, इन लोगों ने कानून को पढ़ा है, समझाया है, सारी चीज़ों मतलब पूरा लाइफ अपना जुडिशरी में निकाल दिया है, तो अब रिटायर हो गए हैं। अब रिटायर हो गए हैं तो क्या इन्हें एक ऐसी बॉडी का हेड बना दिया जाता है, जैसे जो चेयरपर्सन की बात कर रहे हैं, chairperson is appointed by president, तो एक ऐसी बॉडी का अगर चेयरपर्सन बना देते हैं जो क्या कर रही है, जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करे तो सही होगा। तो जैसे रिटायर्ड जजेस होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, किसी ने बहुत अच्छा काम करा है वो रिटायर हो गए, या फिर एमिनेंट सिटीजन्स होते हैं। एमिनेंट सिटीजन्स मतलब जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं, जैसे आप कैलाश सत्यार्थी है, नाम सुना आप लोगों ने उनका, तो उन्होंने क्या करा है, हमारी कंट्री के लिए नोबेल पीस प्राइज लेके आए, ठीक है। अब उसी के साथ साथ में वो एक बहुत कह सकते हैं कि बहुत अच्छे इंसान है, क्यों? क्योंकि उनका काम बहुत अच्छा है, तो उन्हें बनाया जा सकता है, he is an eminent person, clear है। तो इस तरह से इन लोगों को बनाया जा सकता है, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जा सकता है चेयरपर्सन की तरह नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का, क्लियर है। फिर आगे अगर देखें हम तो NHRC works for securing all the rights granted to the citizen by the constitution. तो देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जितने भी राइट्स दिए हैं, ठीक है, हमें, हम बीइंग ए सिटीजन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या राइट्स दिए हैं हमें, अभी हमने फंडामेंटल राइट्स डिस्कस करें सारे, वो सारे राइट्स अगर हमारे वॉयलेट होते हैं तो उसके टुवर्ड्स काम करेगी, ठीक है। NHRC works for securing all those rights, वो सारे राइट्स अगर वॉयलेट होते हैं तो उन्हें सिक्योर करने के लिए काम करेगी एनएचआरसी। फिर उसी के साथ साथ में और क्या करती है, rights mentioned in the UN sponsored international treaties. UN sponsored international treaties मतलब क्या है कि यूनाइटेड नेशंस के सिग्नेटरी हैं हम, हम मतलब इंडिया। अब इंडिया जब यूनाइटेड नेशंस का पार्ट है, यूनाइटेड नेशंस की बात मानती है, तो जो यूनाइटेड नेशन के हिसाब से राइट्स दिए गए हैं इंडिविजुअल्स को, ठीक है, ह्यूमन डिग्निटी से रिलेटेड जो राइट्स दिए गए हैं, उन राइट्स का भी वॉयलेशन ना हो, उन राइट्स को भी सिक्योर किया जाए, इसके लिए काम करता है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन। कैसे, वो मैं आपको समझाता हूं। देखो सिंपल सी चीजें यहाँ पे बहुत, क्या होता है, एनएचआरसी है, काम कर रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब क्या हो रहा है कि हमारे फंडामेंटल राइट में मतलब हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हमें दिए गए हैं, उन फंडामेंटल राइट्स में किसी चीज पे बात नहीं की गई है मान लो, ठीक है। लेकिन बीइंग जैसे अगर हम देखें फंडामेंटल राइट्स में, अगर आपको ध्यान हो तो एलजीबीटी राइट्स के ऊपर अभी थोड़े समय पहले सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया, ठीक है। तो एक कह सकते हैं कि बाय लॉ हमने उस चीज को रिकॉग्नाइज नहीं करा था एलजीबीटी राइट्स को, ठीक है, लेस्बियन, गे, ट्रांसजेंडर, इनके जो राइट्स थे, इन राइट्स को हमने बाय लॉ रिकॉग्नाइज पहले नहीं करा था, लेकिन वो क्या है, वो ह्यूमन डिग्निटी से जुड़े हुए राइट्स थे। तो अगर उनका कहीं वायलेशन हो रहा है, मान लो कि किसी कम्युनिटी को, मान लो जैसे लेस्बियंस की कम्युनिटी या फिर गे की कम्युनिटी है, उन लोगों को क्या किया जा रहा है, कोई सोसाइटी में बहुत ज्यादा परेशान किया जा रहा है, मारा पीटा जा रहा है, तो वहां पे नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जा सकता है। लॉ नहीं है कोई, लेकिन national human right human rights commission जाएगा, बोलेगा कि यार ये ह्यूमन डिग्निटी के खिलाफ है, वो भी इंसान है, उनकी अपनी चॉइस होगी ना, उस सेंस में। अब तो लॉ बन गया है, तो अब तो वो गवर्नमेंट भी स्टेप कर सकती है, उसमें पुलिस जा सकती है, पुलिस बोल सकती है कि नहीं नहीं भैया ये लॉ है, आप इनके साथ में ऐसा नहीं कर सकते हो। तो एक क्या रहता है, एक सोसाइटी का माइंडसेट अलग रहता है और एक कॉन्स्टिट्यूशन का माइंडसेट अलग रहता है। फिर क्या होता है, धीरे धीरे जब सोसाइटी का माइंडसेट चेंज होते जाता है वही कॉन्स्टिट्यूशन बनता जाता है। लेकिन कभी-कभी कॉन्स्टिट्यूशन में हम ऐसी चीज़ों को भी ले आते हैं जो अभी सोसाइटी जिस चीज़ के लिए रेडी नहीं है, तो वो एक मिसमैच रहता है थोड़ा सा। अब क्या होता है, उस मिसमैच की जो गैप रहती है उस पर काम करने का काम भी कर सकता है national human rights commission. Clear है? तो ये हो गया। तो वो सारे laws rights mentioned in UN sponsored international treaties that India has signed. India ने जितनी भी ट्रीटीज को साइन किया है जिसमें जो जो राइट्स की बात की गई है उन सारे राइट्स के टुवर्ड्स काम करेगा, उन सारे राइट्स को सिक्योर करने के लिए काम करेगा कौन? NHRC. NHRC cannot by itself punish the guilty, no judicial power. ये चीज समझने वाली है क्या कि एनएचआरसी सिर्फ क्या कर सकता है, कोशिश कर सकता है। हमने बताया ना वो उस मुद्दे को हाईलाइट करेगा मीडिया के साथ मिलकर ये सारी चीजें, लेकिन वो जुडिशियल पावर नहीं है एनएचआरसी के पास में। ऐसा नहीं कि वो सजा सुना देगा किसी को कि इस इंसान ने ये गलत किया है तो इसको ये सजा मिलनी चाहिए। फिर आप बोलोगे ये तो बिना दांत वाला शेर हो गया एक तरह से, ठीक है, कि मतलब जो सिर्फ दहाड़ता रहेगा लेकिन काटने की पावर नहीं है उसके पास में। तो वो मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि क्या हो सकता है अगर आप किसी बॉडी को फिर इतना पावरफुल बना दोगे तो जुडिशियरी का क्या काम है, ये तो क्वाजी जुडिशियल बॉडी हो जाएगी फिर। तो इनका काम क्या होता है, ये हाईलाइट करें, फाइंड, मतलब काम क्या होता है वो बेसिकली मैं आपको समझा ही देता हूं। देखो पहले ये समझ लेते हैं, ये इस समय के आज वीडियो अपलोड हो रहा है तो ये आज के नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरपर्सन है। आप इनका नाम मुझे बताएंगे, ठीक है, ये आपका होमवर्क हो गया। आ, सब कुछ पका पकाया मिल जाता, बड़ा अच्छा लगता है, जरा गूगल करा करो, गूगल होमवर्क है आपका, ठीक है। ये इनका नाम पता करेंगे आप एट प्रेजेंट कौन है human right commission, national human right commission, ठीक है, ये स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन भी होते हैं, तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरपर्सन है ये, ठीक है। अब काम देखिए तो अलग अलग रूरल एरियाज में जाके काम करती है, इंश्योर करती है कि काम सभी तरीके से हो। तो एक, एक फोटोग्राफ है वर्किंग ऑफ एनएचआरसी का, और ये है लोगो, ठीक है, ये लोगो है राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, ठीक है। तो ये सारा हमने पढ़ा। अब हम समझते हैं कि काम कैसे करता है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन। तो देखो how does it work, तो काम करने का तरीका सिंपल सा है। एनएचआरसी जो है, NHRC makes independent and credible inquiry, ठीक है, एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी बनाता है, इंक्वायरी कंडक्ट करता है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, जो कि क्रेडिबल होती है। क्यों? क्योंकि बॉडी इंडिपेंडेंट, ये निष्पक्ष तरीके से करेगा ना काम। हम ये इंश्योर करते हैं कि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन अपना काम बहुत आ, कह सकते हैं कि ट्रांसपेरेंसी के साथ में बहुत इंडिपेंडेंटली करे और उसकी क्रेडिबिलिटी होती है। अब काम करेगा कहां, तो मान लो कहीं पे वायलेशन हो रहा है ह्यूमन राइट्स का, in case of human rights violation, negligence in controlling government work, government ने कहीं अपना काम करने में क्या कर दिया, लापरवाही दिखाई है, तो इन सारी चीजों पे ह्यूमन राइट्स कमीशन क्या करता है, एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि क्या होता है कि कहीं किसी डिस्ट्रिक्ट में एक जगह क्या होता है, किसी एक दलित कम्युनिटी के पूरे के पूरी कम्युनिटी को क्या किया जाता है, ऐसे इंसिडेंसेस हुए हैं कि पूरी की पूरी कम्युनिटी को एक साथ लार्ज स्केल पे लोगों को पीटा गया किसी मोहल्ले में किसी, या फिर आ, किसी एरिया में, लोकेलिटी में, तो वहाँ पे क्या होगा, अब ये मुद्दा उठा, कैसे मीडिया वगैरह ने सब उठा दिया। अब क्या होता है कि अब गवर्नमेंट का काम है कि गवर्नमेंट क्या करे, जो जिनने गलती की उन्हें पकड़े, ठीक है। तो एनएचआरसी क्या करेगी, अपनी इंक्वायरी कंडक्ट करेगी, इंडिपेंडेंट तरीके से करेगी। वो ये देखेगी कि क्या ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ था, हाँ हुआ था, क्या यहाँ पे गवर्नमेंट की लापरवाही थी, वो ये भी देखेगी। तो ये सारी चीजें करती है एनएचआरसी। आया समझ में? इस तरीके से इंक्वायरी कंडक्ट की जाती है। फिर उसके बाद में क्या होता है, commission presents its finding and recommendations to the government और कोर्ट्स। अब क्या होता है कि आपने इंक्वायरी कर ली है, इंक्वायरी करने के बाद में आपने जो भी सीखा, आपकी जो भी, अ, फाइंडिंग्स हैं, तो क्या करता है कमीशन उन फाइंडिंग्स को प्रेजेंट करता है किसके सामने, उन फाइंडिंग्स को प्रेजेंट करता है कोर्ट के सामने। कोर्ट के सामने फाइंडिंग्स को जब प्रेजेंट किया जाता है तो उन फाइंडिंग्स के बेसिस पे क्या होता है, accordingly, accordingly actions are taken by the responsible institution. And, uh, what is the responsible institution here, courts, ठीक है। आपने कोर्ट्स में प्रेजेंट कर दिया है, कमीशन ने रिपोर्ट कोर्ट में प्रेजेंट कर दी है, अब कोर्ट में जजेस हैं वो देखेंगे कि हाँ हाँ ये ये हुआ है, और उस मुद्दे को उस हिसाब से क्या होता है, उस मुद्दे पे उस हिसाब से accordingly actions are taken by responsible institution. Responsible institution मतलब कोर्ट्स। कोर्ट्स फिर क्या करेंगे, जजमेंट सुना देंगे कि हाँ भैया वायलेशन हुआ है, गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, इसको इतने साल की जेल कर दो, इन्हें हटा दो, इन पे फाइन लगा दो, वो जो भी करना है फिर वो, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है काम करने का एनएचआरसी का। Clear? NHRC has a wide range of power to do all this. अब एनएचआरसी के पास में बहुत सारी पावर होती है इन सारी चीजों को करने के लिए, वाइड रेंज ऑफ पावर। क्या होती है पावर्स? देखो, it can summon witnesses. Summon witnesses मतलब क्या है, समन यानी ऑफिशियली आप लेटर इशू करते हैं, किसी को बुलाते हैं जब, ठीक है। जैसे कोर्ट जो होते हैं, जुडिशरी जो होती है हमारी, वो समन इशू करती है। अब मान लो क्या है कि जुडिशरी ने, मान लो मेरे ऊपर कोई मुकदमा चल रहा है, तो मुझे क्या करेगी, एक समन इशू कर देगी, बोल देगी कि आपको, अ, फलाना तारीख को अदालत में पेश होना है, तो वो समन होते हैं। तो वैसे ही एनएचआरसी भी समन इशू कर सकती है, किसी को बुला सकती है इन्वेस्टिगेशन के लिए। इट कैन, uh, समन विटनेसेस, जो भी विटनेसेस थे जिन्होंने देखा उनसे पूछताछ के लिए समन इशू कर सकती है, ठीक। क्वेश्चन एनी गवर्नमेंट ऑफिशियल, किसी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल को अपने आप बुला सकती है, आओ जरा, ठीक है। फिर उनसे एक तरह से कह सकते हैं इन्वेस्टिगेशन होती है गवर्नमेंट ऑफिशियल की कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वहां पे कैसे मारपीट हो गई, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, आपके रहते कैसा हो गया। तो इस तरह से क्या कर सकती है, it can question any government official, demand any official paper, किसी भी तरह का कोई डॉक्यूमेंट अगर एनएचआरसी को ऐसा लगता है कि इसके थ्रू उनकी इंक्वायरी में और ज्यादा वजन बढ़ सकता है, तो वो ऑफिशियल पेपर डिमांड कर सकती है, नोबडी कैन रिजेक्ट दैट, ठीक है। उन्होंने डिमांड करी है कि हमें ये डॉक्यूमेंट चाहिए और आप ऐसा नहीं बोल सकते कि नहीं हम नहीं देंगे, देना पड़ेगा आपको। क्यों? क्योंकि वो पावरफुल इंडिपेंडेंट बॉडी एक जो ह्यूमन राइट्स के वायलेशन के अगेंस्ट में काम कर रही है, तो आपको कॉम्प्रोमाइज, उनके साथ क्या करना पड़ेगा, कॉम्प्रोमाइज करके चलना पड़ेगा। Visit, visit any prison for inspection और send its own team for on the spot inquiry. देखो अब यहाँ पे क्या है, अधिकतर क्या होता है कि हम प्रिजन में देखते हैं कैदियों को बंद कर दिया जाता है जेल में, ठीक है। अब कैदी तो बंद है जेल में, अब लेकिन उन कैदियों के फंडामेंटल राइट्स वॉलेट नहीं हो रही है, कैसे पता चलेगा आपको? जो, जो भी कैदी हैं उन कैदी के साथ में कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, कैसे पता चलेगा आपको? तो इन सारी चीजों को इंश्योर करने के लिए खुद एनएचआरसी की टीम जा सकती है, प्रिजन में विजिट कर सकती है। तो ये आपको मैं एक सेट ऑफ पावर्स बता रहा हूं आपको। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है थ्री मार्क्स में अगर क्वेश्चन आ गया what are the wide ranging powers which are being given to NHRC, तो आप ये लिख सकते हो किसी को समन कर सकती है, विटनेसेस को बुला सकती है, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को क्वेश्चन कर सकती है, ऑफिशियल पेपर डिमांड कर सकती है। फिर उसके बाद में एनएचआरसी या फिर team of NHRC can visit any prison for inspection, अपनी टीम को पहुंचा सकती है ऑन स्पॉट इंक्वायरी के लिए कि हाँ यहाँ पे ऐसा हुआ था तो खुद जा सकते हैं। तो ये सारी पावर्स होती हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के पास में, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया। आपको होमवर्क भी आपको पता है, अंकल का नाम पता करना है, ठीक है। ये चेयरपर्सन है अभी के समय एनएचआरसी के। फिर उसके बाद में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन, कैसे बना, क्या हुआ, कब बना, 1993, ठीक है, और कैसे काम करता है। तो इसी के साथ में अब हम लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, एक्सपेंडिंग स्कोप ऑफ राइट्स, ठीक है। ये हमारा टॉपिक होने वाला है, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस चीज को। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर class फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे expanding scope of rights. Expanding scope of rights क्या है, इस चीज को समझिएगा। हमने पूरा चैप्टर पढ़ चुके हैं, सारे फंडामेंटल राइट्स देखे हमने, कैसे अगर कोई वायलेशन होता है तो रिस्टोर किया जाएगा वो भी देखा हमने, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को पढ़ा हमने लास्ट वीडियो में। तो इन सारी चीजों को पढ़ने के बाद में हम जब कंक्लूजन करेंगे, हमारा लास्ट टॉपिक है थ्योरी पार्ट पे, अब अगर हम इस चीज को कंक्लूड करेंगे तो कंक्लूजन कुछ ऐसा होगा कि देखिए राइट्स जो है हमारे वो कंटिन्यूसली एक्सपैंड होते रहते हैं। कैसे एक्सपैंड होते रहते हैं मैं आपको बताता हूं कि आज से 200 साल पहले अगर कोई बात करे विमेन के इक्वलिटी की, ठीक है, कि विमेन को भी इक्वल राइट्स मिलना चाहिए, तो वो उस समय था ही नहीं, कोई बात करता था उसे पिटाई लग जाती थी, ठीक। तो इस तरह से पहले वो प्रोविजन नहीं था, लेकिन आज हम क्या देखते हैं कि राइट्स एक्सपैंड हुए हैं, राइट्स का जो हमारा स्कोप है वो एक्सपैंड हुआ है। अब इंसान क्या बोल रहा है, अब इंसान ये बोल रहा है कि विमेन को राइट क्यों नहीं होना चाहिए। पहले ये बोलते थे क्यों होना चाहिए और वो सही था, आज हम बोलते हैं क्यों नहीं होना चाहिए, ये सही है। आया समझ में? तो सेंस में क्या है कि हमारे राइट्स जो है वो कंटिन्यूसली क्या होते हैं, एक्सपैंड होते रहते हैं। राइट्स की जो स्कोप है वो लिमिटेड नहीं रहती है या फिर स्टैटिक नहीं है कि इतना है तो आपके पास यही अधिकार रहेंगे, समय के साथ इवॉल्व होते हैं ना। जैसे आप इंडियन कंटेक्स्ट में देखो, एलजीबीटी के जो राइट्स थे, लेस्बियन गे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी जो है, तो उनके जो राइट्स थे वो पहले रिकॉग्नाइज नहीं किए गए थे, अब क्या कर लिए हमने, रिकॉग्नाइज कर लिए, तो राइट्स एक्सपैंड हुए हैं ना, वही चीज बताई गई है। तो इस वीडियो में हम वही देखेंगे। तो मैंने आपको जैसे बताया राइट्स होते हैं, राइट्स में कुछ बेसिक राइट्स होते हैं, फंडामेंटल राइट्स। अब इन फंडामेंटल राइट्स का भी स्कोप जो है वो बढ़ता रहता है, ऐसा नहीं कि वो फिक्स्ड है, स्टैटिक है या फिर बहुत नैरो है। क्या होता है, wide range of rights, rights जो होते हैं फंडामेंटल्स, तो वो ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं तक सीमित है कि जितने छह दे दिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उतना ही है, वो समय के साथ में एक्सपैंड होते हैं। अब आप बोलोगे समय के साथ में कैसे एक्सपैंड हो जाते हैं, बलून है क्या वो? तो जी हाँ, बलून की तरह ही है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, हमने आपको क्या बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशन का भी गार्जियन कौन होता है, जुडिशरी, तो जुडिशरी देखती कि समय की पुकार क्या है। समय की पुकार क्या है, जैसे आपको जिंदा रहने के लिए ऐसा नहीं कि बस आपको कोई मारे ना तो आप जिंदा रह लोगे, जिंदा रहने के लिए आपके पास खाना भी तो होना चाहिए, ठीक है। Right to food is also a fundamental right कि आपके पास खाना हो। आया समझ में? राइट टू प्राइवेसी क्या है, आपका फंडामेंटल राइट है, पहले उस चीज को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया था, लेकिन तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको ध्यान रखना पड़ता है कि हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं जो एक बार दे दिए कॉन्स्टिट्यूशन में, सिर्फ वहीं तक सीमित नहीं है, वो कंटिन्यूअसली एक्सपैंड करते रहते हैं, वो कंटिन्यूअसली क्या करते रहते हैं, ग्रो करते रहते हैं। तो ऐसे ही कुछ लीगल राइट्स भी होते हैं हमारे। लीगल राइट्स मतलब क्या है कि जो कानून के थ्रू बना दिए जाते हैं, जैसे courts give judgement to expand the scope of rights. Example given freedom of press, जैसे फ्रीडम ऑफ प्रेस हमारा एक फंडामेंटल राइट बन गया एक तरह से कह लो, तो वो क्या हो गया, कोर्ट ने जजमेंट सुना है ना, कोर्ट ने उस चीज को क्लियर कर दिया कि नहीं भैया ये भी आपका एक अधिकार है, ठीक है। Right to information, right to information कब आया था? राइट टू इंफॉर्मेशन आया था 2005 में, जिसके थ्रू हमें एक अधिकार मिल गया, हमारा फंडामेंटल राइट बन गया ये क्या कि अगर आप एज ए सिटीजन गवर्नमेंट की किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन को जानना चाह रहे हैं तो ये आपका अधिकार है और ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि गवर्नमेंट आपको बताए। आरटीआई, ठीक है, वही आरटीआई एक्ट जो है, राइट टू इंफॉर्मेशन, तो ये आपका क्या बन गया, राइट बन गया। कब? Over the period of time. Constitution बना था तब ये था क्या? तब नहीं था, लेकिन समय के साथ में इसको आप, इस चीज को आपका अधिकार बना दिया गया, ठीक है। Right to education, right to education भी फंडामेंटल राइट है, तभी तो गवर्नमेंट free में प्रोवाइड करती है education गवर्नमेंट स्कूल्स में। क्यों? क्योंकि ये दिख रहा है कि मतलब इंसान को जीने के लिए सिर्फ ऐसा नहीं है रोटी कपड़ा मकान मिल जाए, शिक्षा भी जरूरी है ना, शिक्षा नहीं होगी तो आदमी आगे कैसे सस्टेन करेगा। तो उन सभी सेंस में राइट टू education भी एक इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है आपका, क्लियर। तो राइट टू education भी एक फंडामेंटल राइट हो गया। कंसीडर्ड एज लीगल राइट्स, तो ये सारे राइट्स जो हैं तो समय के साथ में लीगल राइट्स की तरह कंसीडर किए गए और इन्होंने अपने, अपना जो स्कोप है उसे क्या किया, एक्सपेंड करते चले गए, ठीक। अब देखते हैं this expansion take place in name of human rights, ठीक है। अब ह्यूमन राइट्स के नाम से इन, इन, इन सारी चीजों का एक्सपेंशन होता है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपने आप अपने हिसाब से चीजें बढ़ते चली जाती है। ह्यूमन राइट्स के नाम से भी आ, सारे राइट्स का एक्सपेंशन होता जाता है। जैसे क्या होता है कि आपको फंडामेंटल राइट्स दे दिए, लेकिन अगर उसमें मान लो कुछ ऐसी चीज है जो ह्यूमन राइट्स के नाम पे और बढ़ाई जा सकती है, ह्यूमन राइट्स के नाम पे कैसे बढ़ाई जा सकती है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, वही वाली बात जो हमने एलजीबीटी के राइट्स को भी डिस्कस किया था, तो क्योंकि उनका सेक्सुअल ओरिएंटेशन जो है वो अलग है, ठीक है, वो किसी और तरीके से चीजों को देखते हैं, समझते हैं, उनका सेक्सुअल अट्रैक्शन जो होता है वो किसी और चीज के टुवर्ड्स होता है, तो आप उनको सब ह्यूमन की तरह कंसीडर नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है क्या कि एक्सपेंशन जो है राइट्स का वो ह्यूमन राइट्स के नाम से भी होता है। जैसे universal moral claims that may or may not have been recognised by law, तो जैसे क्या है कि आ, हम अगर देखें क्या कि कुछ यूनिवर्सल मोरल क्लेम्स होते हैं। यूनिवर्सल मोरल क्लेम्स मतलब क्या होते हैं कि यूनिवर्स में उसे एक्सेप्ट किया जाता है कि हाँ यार ये तो ह्यूमन राइट्स होना चाहिए। ह्यूमन राइट्स होना चाहिए मतलब कि हर आदमी को अपनी इच्छा के हिसाब, मतलब आज़ादी होना चाहिए, कोई भी उसे बंद करके ना रखें, ठीक है, कि एक कमरे में बंद करके रखो।
राइट टू फ्रीडम आपका एक यूनिवर्सल राइट है, ठीक। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, मान लो जैसे कहीं कंट्री, किसी कंट्री में हम देख लेते हैं कि वहाँ पे सऊदी अरेबिया का जैसे हमने एग्जांपल देखा था कि विमेन को क्या किया जाता है, they are, they are subject to the authority of man, मतलब उनको हर चीज करने से पहले किससे पूछना पड़ता है, हस्बैंड से पूछना पड़ता है, और नहीं करती हैं तो वो एक तरह से लॉ का वायलेशन हो जाता है। तो यूनिवर्सल राइट क्या आ जाता है, यूनिवर्सल मोरल क्लेम तो ये बोलता है कि इक्वलिटी होना चाहिए, फ्रीडम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, it that may और may not have been recognised by law. तो सऊदी अरेबिया में लॉ के थ्रू उस चीज को रिकॉग्नाइज नहीं किया कि नहीं फ्रीडम नहीं देना है विमेन को, आया समझ में। लेकिन वो यूनिवर्सल मोरल क्लेम तो है ना, वो यूनिवर्सल मोरल क्लेम है एक तरीके से कि आप उस चीज को क्लेम कर सकते हो कि हाँ फ्रीडम होना चाहिए, यूनिवर्सली इस चीज को एक्सेप्ट किया गया है कि फ्रीडम इज द बेसिक और essential right of an human, ठीक है। तो एक ह्यूमन की अगर आप बात करते हैं तो उसके लिए आजादी एक बहुत जरूरी राइट है आपका, ठीक है। अब उस जरूरी राइट को आप कैसे छोड़ सकते हो मुझे बताइए, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में हमें देखना होगा कि मोरल राइट्स जो होते हैं, तो मोरल राइट्स कंटिन्यूसली एक्सपेंड होते रहते हैं। एक्सपेंड कैसे होते रहते हैं कि हो सकता है कि कहीं की गवर्नमेंट ने उसे बाय लॉ एक्सेप्ट किया हो या ना किया हो, लेकिन वो आपके लिए क्या है, वो आपके लिए बहुत जरूरी है। They are universally moral, universally accepted moral claims, ठीक है। तो उन चीज को आपको मानना होगा, समझना होगा, clear. But with the expansion of democracy there is greater pressure on government to accept this claims. और क्या होता है कि अब ये जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड मोरल क्लेम्स जो होते हैं, तो इन चीज को जैसे जैसे डेमोक्रेसी फैलते जा रही है, तो सऊदी अरेबिया में आज नहीं है लेकिन आज से पचास साल बाद हो सकता है कि सारी चीजें नॉर्मल हो जाएं, क्लियर है। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी जैसे जैसे अपनी रूट्स को फैलाते जा रही है तो यूनिवर्सली एक जैसा सिस्टम, एक जैसे राइट्स, इन सारी चीजों को लाने की कोशिश की जा सकती है। आया समझ में? तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है क्या कि आ, अगर एक्सपेंडिंग स्कोप देखें हम राइट्स का, तो राइट्स कंटिन्यूसली एक्सपेंड कर रहे हैं, लीगल राइट्स के नाम पे एक्सपेंड हो जाते हैं वो, ठीक है। Over the period of time judiciary, government by law क्या करती है, नए नए लॉज ले आती हैं, जिसके चलते आपके राइट्स का होराइजन, जो आपके राइट्स की स्फीयर जो है वो एक्सपेंड हो जाती है। Over the period of time human rights के नाम से भी चीजें क्या हो रही है, एक्सपेंड होती जा रही है। तो राइट्स जो है वो सीमित नहीं है, राइट्स स्टैटिक नहीं है, वो क्या है, कंटिन्यूसली इवॉल्व करते हैं, ग्रो करते हैं, क्लियर है। तो अब देखो क्या है कि कभी-कभी क्या होता है, country to country rights vary करते हैं, लेकिन यूनिफॉर्म लेवल पे पूरे यूनिवर्स में एक जैसे राइट्स लाने के लिए क्या होता है, some international conventions have also contributed to the expansion of rights. जैसे एग्जांपल में देखें आईसीसीपीआर, तो international covenant on civil and political rights, ये यूनाइटेड नेशंस के द्वारा एक, आ, एक कह सकते हैं कि एक राइट्स के लिए एक वो ट्रीटी बनाई गई है। इस ट्रीटी में सारे जितने भी सिग्नेटरी मेंबर्स हैं तो वो जो जो इस, आ, इस इंटरनेशनल कन्वेंट को साइन करेगा तो उसे इस इंटरनेशनल कन्वेंट के हिसाब से जिन जिन राइट्स की बात की गई है, जैसे इक्वालिटी की बात की गई है, ठीक है, इक्वालिटी की बात की गई है, फ्रीडम की बात की गई है, तो ये जो बेसिक राइट्स की बात की गई है, तो हो सकता है उनकी कंट्री में ना हो वो राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशन में ना हो उनकी कंट्री के, लेकिन वो अगर इस तरह के इंटरनेशनल कन्वेंट का पार्ट है जिस कन्वेंट में किसी राइट की बात की जा रही है और जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, तो आपको उस राइट को मानना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपने इंटरनेशनल कन्वेंट को साइन करके क्या कर दिया, एक तरह से अपने राइट्स के होराइजन को, अपने राइट्स के स्कोप को एक्सपेंड कर लिया है ना, तो वही सारी चीजें होती है। आया समझ में? तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा एक्सपेंडिंग स्कोप ऑफ राइट्स में कि राइट्स का स्कोप जो है वो किस तरह से बढ़ता जा रहा है। आपको क्वेश्चन ये आ सकता है कि how rights can be expanded with the help of legal rights और ह्यूमन राइट्स बनना चाहिए, बेसिक सी चीज है। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने। अब इसी के साथ मैं कहूं कि थ्योरी पार्ट पे, ठीक है, थ्योरी पार्ट पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो थ्योरी वीडियोज यहां तक कंप्लीट होते हैं। एक और वीडियो बनाएंगे इस पे। नेक्स्ट वीडियो हमारा कौन सा होगा, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस वाला, कि और कौन-कौन से, अ, किस तरह से क्या-क्या टॉपिक्स पे से कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से, तो वही सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। मतलब जो नेक्स्ट वीडियो होगा हमारा उसमें फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर आपको notes काफी आसानी से मिल जाएंगे। अभी अगली चीज, किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैप्टर कंप्लीट होता है थ्योरी पार्ट पे, question, uh, question answers next video में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने हमारा जो चैप्टर है वो थ्योरी पार्ट पर कंप्लीट कर चुके हैं। सारे राइट्स, जितने भी फंडामेंटल राइट्स थे, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन और उसी के साथ साथ में एक्सपेंडिंग स्कोप ऑफ राइट्स, ये हमारा लास्ट टॉपिक था। तो थ्योरी पार्ट पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, मैंने मेरा काम पूरा कर चुका हूं। अब आपकी बारी, ठीक है, आपकी बारी कैसे, तो हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। क्वेश्चंस कैसे डिस्कस करेंगे कि टॉपिक वाइज क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से, तो वो सारे, अ, क्वेश्चंस मैं यहां से आपको देने वाला हूं। आप आंसर रिकॉल करेंगे, चुपचाप बैठ के सिर्फ क्वेश्चन सुनना नहीं है, ठीक है, आंसर्स रिकॉल करना है। थ्योरी पार्ट हमने अगर पूरा देखा है, समझा है, तो आपसे आंसर्स बनना चाहिए, क्योंकि ये आपका टेस्ट है। अब क्लियर, स्टार्ट करते हैं। तो देखो, अ, ये जो क्वेश्चंस हैं, इट इज नॉट गारंटीड कि इसी तरह से आपको क्वेश्चन आने वाले हैं एग्जाम में, लेकिन हाँ, इस चीज की गारंटी मैं लेता हूं कि टॉपिक्स यही रहेंगे, इन्हीं टॉपिक्स में से ट्विस्ट होके, ठीक है, कंसेप्ट पता है, शब्द कैसे भी हो फिर क्वेश्चन के, किसी भी शब्द में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर आपको कंसेप्ट पता है तो आप आंसर लिख सकते हैं। क्लियर है? तो हम देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चंस बन के आ सकते हैं इस चैप्टर से, जो कि हमारा लास्ट चैप्टर है Civics का। आ, कौन सा चैप्टर? Democratic rights. स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने केस स्टडीज डिस्कस करी थी। कहां कहां की case studies? Guantanamo Bay, Saudi Arabia, Kosovo. तो अब क्या होगा, इन केस स्टडीज पे स्पेसिफिक स्टोरी के फॉर्म में क्वेश्चन आ सकते हैं। कैसे? Explain all what happened in Guantanamo Bay, ठीक है, तो ग्वांटानामो बे में जो भी हुआ उसकी पूरी कहानी को एक्सप्लेन करने को आ जाएगा, तो अब आपको वो लिखना होगा। उसी के बाद बाद में ऐसा पूछ सकते हैं कि how fundamental rights are being violated in Saudi Arabia. Saudi Arabia की स्टोरी पता है, लिख दो, पूरी स्टोरी लिख दो बिल्कुल बिना डरे, तो वो क्या हो गया, आपका आंसर कंप्लीट हो गया। ऐसा में तो जितनी भी केस स्टडीज हमने पढ़ी थी उन सभी केस स्टडीज पे स्पेसिफिक स्टोरी के फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कैसे वहाँ पे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे थे उसके फॉर्म में पूछा जा सकता है। अब आपको सारी चीजें पता है कि कोसोवो में क्या हुआ, अल्बेनियंस की जान ली गई, तो वो क्या है, फंडामेंटल राइट वायलेट हुए। अगर क्वेश्चन आता है कि how fundamental rights are being violated in Kosovo, तो आप उस पर आंसर लिख सकते हैं। आया समझ में? Is that clear? तो इस सेंस में आपको क्या करना है, आपको तीनों केस स्टडीज को अच्छे से समझना है। हमने स्पेसिफिक वीडियो बनाया है, सारे वीडियोस को स्पेसिफिकली देखिए, समझिए और आंसर लिखिए, एक सुंदर सा आंसर लिखिए। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये जो टॉपिक है व्हाट आर राइट्स, डेफिनेशन के फॉर्म में वन मार्क्स में क्वेश्चन आएगा तो वो आप लिख देंगे सीधे rights are the reasonable claims of, ठीक है, रिकॉल कीजिए फटाफट डेफिनेशन, मैंने आपको बताया ना रिकॉल करना है। तो राइट्स की डेफिनेशन वन मार्क्स में भी आ सकती है, what are rights explain five marks में भी आ सकता है। तो वही चीजें आपको करना है जो हमने वीडियो में डिस्कस की थी। क्या वन मार्क्स में आती है डेफिनेशन लिखो आगे बढ़ो, सीधे एक नंबर पक गया आपका। लेकिन यही चीज पाँच नंबर में आ जाती है तो क्या करेंगे फिर, फिर एक्सप्लेन करो कि व्हाट आर राइट्स, तो रीजनेबल क्लेम्स, रीजनेबल क्लेम्स कैसे होते हैं वो एक्सप्लेन करो, एग्जांपल दो, ठीक है। फिर उसमें बाद में क्या करना है, उसके बाद में रिकॉग्नाइज्ड बाय सोसाइटी जैसे अगर आता है तो रिकॉग्नाइज्ड बाय सोसाइटी मतलब क्या है उसे एक्सप्लेन करो, बताया ना, सारी चीजें रिकॉल कर पा रहे हो। और फिर सैंक्शन बाय लॉज, तो सैंक्शन बाय लॉज वाले क्लॉज को भी क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। तो अकॉर्डिंग टू द मार्क्स, जितने नंबर का क्वेश्चन है उतना उस हिसाब से आपको लिखना है, समझना है, एक्सप्लेन करना है। आया समझ में? स्मार्ट वर्क करना है यहाँ पे। तो व्हाट आर राइट्स एक्सप्लेन, इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है। उस टॉपिक पे एक ही क्वेश्चन बनेगा, व्हाट आर राइट्स एक्सप्लेन, या फिर सिर्फ वन मार्क्स में व्हाट आर राइट्स। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, और क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, तो why do we need rights in a democracy. अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पॉइंट्स डिस्कस किए थे हमने, स्पेसिफिक वीडियो था इस पे, इस पे जरा आंसर लिखेंगे आप सभी लोग। What why do we need rights in democracy, इस क्वेश्चन पे एक स्पेसिफिक आंसर लिखेंगे, अभी लिखेंगे, और मतलब इस वीडियो को कंप्लीट करने के बाद मैं देखता हूं कितने लोगों को वो याद है आंसर, ठीक है। तो why do we need rights in a democracy, एक ये पोटेंशियल क्वेश्चन है इस वीडियो, इस चैप्टर से। फिर आते हैं what are the various set of rights given in the Indian constitution. अब देखो क्या है, हमने सारे फंडामेंटल राइट को एक एक करके पढ़ा है। एक एक करके कैसे पढ़ा है, राइट टू इक्वालिटी को हमने अलग पढ़ा, ठीक है। उसके बाद में हमने क्या कहा, राइट टू फ्रीडम को अलग पढ़ा है, राइट टू फ्रीडम के अंदर भी जो राइट्स थे उन्हें भी हमने अलग पढ़ा है। तो इस सेंस में हमने क्या किया है, हमने हर राइट को डिस्कस किया है। अब अगर इन जनरल क्वेश्चन पूछ लिया, ये देखो इन जनरल क्वेश्चन है, मतलब स्पेसिफिक नहीं है, this question is in general question कि what are the various set of rights given in the Indian constitution. तो अब आपको वो उसमें लिखना है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसे राइट्स हैं which are essential for our survival, और उन राइट्स को फंडामेंटल राइट्स की तरह रिकॉग्नाइज किया है। Basically six fundamental rights are available to us in our constitution. सारे के सारे जो सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं, इक्वालिटी, फ्रीडम, ठीक है, रिलीजन वाला राइट, फ्रीडम ऑफ रिलीजन वाला जो राइट है हमारा, फिर उसके बाद में और क्या राइट देखे थे, cultural, educational, constitutional remedies, right against exploitation, तो ये सारे राइट्स लिख देना है।
एक्सप्लेन करने को नहीं आया ना, सिर्फ पूछा है तो लिख देना। अगर एक्सप्लेन करने को आया तो हर राइट को फिर वहीं पे शॉर्ट में एक्सप्लेन भी करना है। तो इन जनरल क्वेश्चन सारे के सारे राइट्स एक क्वेश्चन में भी पूछे जा सकते हैं। फिर क्या होता है, फिर अलग-अलग भी पूछा जा सकता है, जैसे राइट टू इक्वालिटी। अब राइट टू इक्वालिटी पे क्वेश्चन आ गया आपको, ठीक है, what do you understand by right to equality, explain. Right to equality पे आप लिखोगे। फिर इससे इशू, मतलब राइट टू इक्वालिटी से रिलेटेड इश्यूज भी हमने डिस्कस किए थे, जैसे are reservations the violation of right to equality, की जो रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जा रहा है आपको, क्या वो आपके राइट टू इक्वालिटी जो आपका फंडामेंटल राइट है उसका वायलेशन है, तो नहीं, वो वायलेशन नहीं है, कैसे, कैन यू एक्सप्लेन, तो वो भी आपको लिखना आना चाहिए, ठीक है। तो रिजर्वेशन, राइट टू इक्वालिटी, इन दोनों के बीच में रिलेशन करके क्वेश्चन पूछा जाएगा। कंसेप्ट पकड़ा है हमने, ठीक है, तो उस कंसेप्ट के बेसिस पे पूरा आंसर लिख देंगे आप। क्लियर है? I am confident about that कि आप लोग लिख सकते हैं और आपको भी उस चीज पे कॉन्फिडेंट रहना होगा कि हाँ आप लिख सकते हैं। फिर वही चीज आएगी राइट टू फ्रीडम में। Right to freedom in general पूछ लिया, what do understand by right to freedom, ठीक है, explain the various sets of rights provided to you under right to freedom. तो उसमें आप क्या करेंगे कि राइट टू फ्रीडम के नाम से आपको जो भी राइट्स मिले हैं, जैसे freedom of speech and expression, freedom of, uh, holding meetings, processions, rallies, demonstrations, uh, freedom to travel to any part of country, इन सारी चीजों को हमने स्पेसिफिक डिस्कस किया है ना। तो अगर इन जनरल पूछा है what do understand by right to freedom, ये सारा सब कुछ लिखो, कंप्लीट करो आंसर को। फिर क्या होता है, फिर अगर ऐसा पूछ लिया जाए कि ये जो राइट टू फ्रीडम के अंदर आप जिन जिन अधिकारों को क्या करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिन राइट्स को आप क्या करते हैं, एंजॉय करते हैं, उन पे क्वेश्चन आ जाता है freedom of speech and expression, explain what are its limitations. तो अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा क्या कि freedom of speech and expression क्या है और इसकी लिमिटेशन क्या है। लिमिटेशन नहीं, एक तरह से कह सकते हैं what are the reasonable restrictions on it, ठीक है। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस क्या है कि आप किसी को डिफेम नहीं कर सकते हो, किसी के बारे में कुछ गलत नहीं बोल सकते हो, कि, uh, you can not provoke people to rebel against the government. तो ये सारी चीजें आपको क्या करना होगी, right to freedom of speech and expression में लिखना होगी। आया समझ में? मैं कंसेप्ट क्या देना चाह रहा हूं आपको कि क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा। राइट टू फ्रीडम एक ब्रॉड राइट है आपका, ठीक है, मतलब एक कह सकते हैं बहुत खुला हुआ अधिकार है जिसमें बहुत सारी चीजें आती है। राइट टू फ्रीडम में, अ, सारी चीजें आ गई लगभग लगभग, ठीक है। अब सारी चीजें जो आ गई तो उसको अगर स्पेसिफिकली पूछा गया freedom of speech and expression के नाम से पूछा गया तो आपसे वो बनना चाहिए, ठीक है। Freedom of holding meetings, processions, rallies, demonstrations, तो इसमें क्या आपको किस चीज के बारे में, अ, मतलब किस चीज को ध्यान में रखना होगा कि ये जो, अ, मीटिंग्स हो रही हैं, जो प्रोसेशंस हो रहे हैं, डेमोन्स्ट्रेशंस हो रहे हैं, तो they should be in peaceful manner, ठीक है। तो राइट्स को एक्सरसाइज करते समय किन बातों का ध्यान रखना होगा, ठीक है, what are the factors which are required to be considered while exercising this rights, उस चीज को भी आपको ध्यान रखना होगा। क्लियर है? ये सारा सब कुछ हुआ। तो मैंने जैसे यहाँ पे मेंशन किया है meaning and the conditions to exercise them, in rights की मीनिंग पूछी जा सकती है और कंडीशंस पूछी जा सकती है कि किन कंडीशंस को ध्यान में रखना होगा वाइल एक्सरसाइजिंग दिस राइट्स, ठीक है। और क्वेश्चंस देखते हैं। तो अब क्या पूछा जा सकता है और इस चैप्टर में, Rights provided to citizens during the time of arrest और डिटेंशन, ठीक है, या फिर ऐसे पूछा जा सकता है what procedures are required to be followed by government और police officers while arresting, uh, while arresting और डिटेनिंग एनी पर्सन। तो इसमें हमने सारे राइट्स डिस्कस किए थे। कौन-कौन से राइट्स डिस्कस किए थे हमने? जैसे बिना लीगल जस्टिफिकेशन के अरेस्ट नहीं कर सकते हैं, अरेस्ट कर रहे हैं तो विद इन 24 आवर्स मजिस्ट्रेट के सामने क्या करना होता है, पेश करना होता है। तो वो सारी चीजें रिकॉल करो जरा, पूरे आंसर अब मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा आपको, क्वेश्चंस बता रहा हूं आपको, आंसर रिकॉल करना होगा। रिकॉल क्यों करना होगा? क्योंकि आपने पढ़ा है सब कुछ, नहीं पढ़ाया होता तो फिर भी समझ में आता था कि चलो बच्चों को बता दिया जाए, लेकिन यहाँ तो पढ़ा है ना हमने सारा सब कुछ, उस सेंस में ध्यान रखना है। फिर आते हैं what are rights, uh, what are rights provided under right against exploitation, ठीक है, एक आर ज्यादा आ गया। What are rights provided under rights, right against exploitation. तो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के अंदर हमें कौन-कौन से राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं? राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के अंदर हमें, अ, बेगार, ठीक है, प्रोविजन ऑफ बेगार, फोर्स्ड लेबर का राइट दिया गया है। फिर उसके बाद में क्या दिया गया है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट में हमें प्रोटेक्शन दिया गया है, चाइल्ड लेबर को बैन किया गया है। तो ये सारे राइट्स किसमें आ गए? ये सारे राइट्स आ गए राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में आ गया ना। तो सेंस में इन जनरल अगर पूछ लिया what are the, uh, what are the rights provided under right against exploitation, तो आप वो तीनों चीजें लिख देंगे। फिर क्या होता है यहाँ पे, ये जो सेगमेंट है, ये वाला जो राइट हमने डिस्कस किया था, तो ये वन मार्क्स के क्वेश्चन ले, अ, की पोटेंशियल लेके चलता है अपने साथ में। वन मार्क्स के क्वेश्चन की पोटेंशियल कैसे है कि डिफाइन में अगर आपसे सीधे पूछ लिया ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ठीक है, तो ये क्या है, वन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। ये किसके अंडर में आया था, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में हमने पढ़ा था। वहीं पे बेगार पूछ लिया, what do mean by beggar, तो फोर्स्ड लेबर जो होता है वो बेगार होता है, ठीक है, forced labour at free of cost और एट नॉमिनल रेम्यूनरेशन, ठीक है, तो नॉमिनल रेम्यूनरेशन पे या फिर बहुत, अ, free में ही काम करवा रहे हैं, फोर्स तरीके से करवा रहे हैं, वो बेगार हो जाएगा। चाइल्ड लेबर क्या होता है, तो, अ, चौदह साल से नीचे के बच्चों को अगर क्या करवा रहे हैं आप, काम करवा रहे हैं हजार्डियस इंडस्ट्रीज में या फिर कह सकते हैं माइंस में, फैक्ट्रीज में, तो वो क्या हो गया, चाइल्ड लेबर हो गया। तो इस सेंस में डिफाइन में वन मार्क्स में ये पूछा जा सकता है। उसी के साथ साथ क्या हो सकता है, उसी के साथ साथ इन जनरल क्वेश्चन पूछा जा सकता है, what are rights provided under right against exploitation, बनेगा, ठीक है। अब देखते हैं आगे और क्या है। What are the set of rights provided to minorities under cultural and educational rights, ठीक है, तीन पॉइंट डिस्कस किए थे, याद है आपको, ठीक है। क्या क्या राइट्स डिस्कस किए थे हमने कि माइनॉरिटीज को कौन-कौन से राइट्स मिले हैं कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स के अंदर, ठीक है। तो माइनॉरिटीज को एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वाला, ठीक है, उनको अपने कल्चर अपनी लैंग्वेज को प्रिजर्व करने का राइट है, ध्यान आया सारी चीजें। तो वो सारे पॉइंट्स जो हमने तीन पॉइंट डिस्कस किए थे स्पेसिफिक वीडियो में डिस्कस किए थे, और इसीलिए मैं क्या करता हूं आपको हर टॉपिक पे एक अलग वीडियो बनाते हैं हम, ताकि क्या हो, ताकि जब क्वेश्चन आए तो आपको उस टॉपिक से रिलेटेड सारी चीजें एक वीडियो में मिल जाए, ताकि क्वेश्चन किधर से भी आ जाए घूम के, ठीक है। शब्द बदल जाते हैं क्वेश्चन के, क्वेश्चन के शब्द ऐसे बदल जाएंगे कि आपने जो पढ़ा है, जैसे अब हो सकता है कि जैसे right to freedom of religion, right to freedom of religion को ऐसे पूछ लिया जाता है कि या तो ऐसे पूछ लिया एक्सप्लेन, सिंपल पूछेंगे explain right to freedom of religion, या फिर और इसको ट्विस्ट कैसे कर देंगे, which right allow you to exercise your own religion freely. तो शब्द बदल गए, कंटेंट तो वही जाना है ना, तो उस सेंस में चलो। तो what are the set of rights provided to minorities वाला किस राइट के अंदर आएगा ये? Under cultural and educational rights, तो वाला सेगमेंट आप कंप्लीट करेंगे। फिर आते हैं right to freedom of religion. Right to freedom of religion क्या है, एक्सप्लेन करो, ठीक है। सेक्युलर स्टेट क्या होता है, डिफाइन में पूछा जा सकता है। सेक्युलर स्टेट बताया हमने आपको, तो राइट टू फ्रीडम। और आ, फिर इसमें एक चीज वो, वो भी ध्यान रखना है कि किन कंडीशंस में एक्सरसाइज किया जाता है right to freedom of religion को, मतलब while exercising right to freedom of religion what precaution should be taken. अब इस अधिकार को अगर आप एंजॉय करो तो आप ऐसा नहीं कि धर्म के नाम पे कुछ भी करें, कुछ भी करें मतलब कि आ, आप लोगों को अगर क्या करें धर्म के नाम पे सेक्रीफाइसेस दे रहे हैं ह्यूमन बींग्स का, एनिमल्स का, तो वो गलत है। फिर उसके साथ साथ में क्या होता है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है आपको धर्म के नाम पे। जैसा हमने देखा कि अनटचेबिलिटी क्या था, धर्म के नाम पे एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन था, ठीक है, उसे राइट टू इक्वालिटी के चलते क्या कर दिया गया, बैन कर दिया गया। जैसे हमने विडोज का देखा कि widows should not be forced to shave their head, ठीक है, अपने मतलब सिर मुंडवाने के लिए उन्हें मजबूर नहीं किया जाए। तो ये सारी चीजें हमने क्या देखा था कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन को एक्सरसाइज करते समय इंसान को ध्यान रखना होती है। क्लियर है? तो right to freedom of religion पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सेक्युलर स्टेट पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर आते हैं what do you understand by constitutional remedies. अब इसमें डॉक्टर बी आर अंबेडकर को ध्यान रखना है आपको, उन्होंने स्टेटमेंट क्या दिया था, he considered right to constitutional remedy as heart and soul of the Indian constitution, कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उस कॉन्स्टिट्यूशन का हार्ट और सोल क्या है, तो ये वाला जो हमारा राइट है, ठीक है, जो हमारा आर्टिकल 32 है, कौन सा, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये हार्ट एंड सोल कंसीडर किया गया है किसके द्वारा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। दोनों चीजें, किसने बोला स्टेटमेंट और क्या स्टेटमेंट बोला, वन मार्क्स का क्वेश्चन तो ये लेके आता है। फिर अगर एक्सप्लेन करने को आता है तो एक्सप्लेन करने को आता मतलब फिर पूरी चीजें बताओ। फंडामेंटल राइट्स फंडामेंटल इसलिए होते हैं क्योंकि वो एनफोर्सिएबल होते हैं नेचर में, एनफोर्सिएबल होते हैं मतलब क्या है कि अगर उनका वायलेशन होता है तो court can direct the enforcement to restore those rights, ठीक है, उन राइट्स का वायलेशन हुआ उन्हें रिस्टोर करने के लिए कोर्ट डायरेक्शंस दे सकता है गवर्नमेंट को, पुलिस को, ठीक है। इस सेंस में क्या है, ये सारी चीजें हमें हमारे एक फंडामेंटल राइट के रूप में मिली है जो कि है right to constitutional remedies. Clear. अब आता है explain national human rights commission, पढ़ा है एक पूरे वीडियो में पढ़ा है, तो इस पे मतलब ज्यादा डिस्कशन की भी जरूरत नहीं है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को पूरा एक्सप्लेन करने को आ जाएगा, सिंपल सी चीजें, कैसे काम करता है वो, ठीक है, how does national human right commission rights commission works, तो वो भी आपको लिखना है, ठीक है, कैसे बना, कब बना, ईयर बताइएगा अभी कमेंट सेक्शन में, फटाफट कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि किस ईयर में human national human right commission को स्टैब्लिश किया गया था, बाय लॉ स्टैब्लिश किया गया था और ईयर कौन सा था। क्लियर है। अब देखते हैं expanding scope of rights. Expanding scope of rights में आपको क्या देखना है, तो हमने पढ़ा था कि किस तरह से जो हमारे राइट्स हैं वो राइट्स एक्सपैंड हो रहे हैं, तो लीगल राइट्स के थ्रू एक्सपैंड होता है, मतलब कोर्ट या फिर लेजिस्लेचर जो है वो क्या करती है, नए लॉज बना देती है और हमारे राइट्स बढ़ जाते हैं। फिर ह्यूमन राइट्स के ग्राउंड पे भी एक्सपैंड हो रहे हैं, तो लीगल राइट्स और ह्यूमन राइट्स के ग्राउंड पे किस तरह से हमारे राइट्स एक्सपैंड हो रहे हैं, ठीक है, how on the grounds of legal rights and human rights Are fundamental rights या फिर in general our rights are being expanding explain. तो अब आपको बताना है कि जैसे लीगल राइट लीगल राइट्स के अंतर्गत समय अनुसार क्या होता है कि गवर्नमेंट जो है, कोर्ट जो है, लेजिस्लेचर जो है वो लॉ बनाते जाती हैं। वहीं पे ह्यूमन राइट्स के साथ में क्या है कि सोसाइटी जैसे जैसे इवॉल्व हो रही है तो नए लॉज जिन्हें बाय लॉ शायद कंसिडर नहीं किया गया हो, लेकिन क्योंकि उस पर यूनिवर्सल मोरल क्लेम है तो उस यूनिवर्सल मोरल क्लेम के चलते क्या होता है कि उन्हें राइट्स में कन्वर्ट करना पड़ता है। क्लियर है? तो इस पे क्वेश्चन बन सकता है। ये सारा कंटेंट हमने डिस्कस किया है, एक बार पूरा चैप्टर रिवाइज हो गया आपका एक ही वीडियो में, सारे क्वेश्चन समझ में आ गए आपको कि क्या-क्या क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं। और इसी के साथ में अगर आप ये कहूं मैं कि Civics अल्टीमेटली हमने कंप्लीट कर लिया, क्योंकि लास्ट चैप्टर था ये हमारा, Civics भी कंप्लीट हो गया, तो 9th Civics कंप्लीट हो गया है, चैप्टर जो हमारा था Democratic Rights वो कंप्लीट हो गया है। तो अब क्या बनता है, अब सेलिब्रेशंस बनते हैं, ठीक है। तो with this we have completed our chapter. अब क्या करेंगे हम, अब हम नेक्स्ट वीडियो से नए चैप्टर, जैसे हमारा भी uh, दूसरे जो स्ट्रीम से जियोग्राफी है, ठीक है, हिस्ट्री में बचे चैप्टर्स, तो उन्हें स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर के notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains dot com. आपकी किसी भी प्रकार के कोई अगर क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you, thank you very much.